हलो फ्राइंड्स जय हिंद जय भारत भारत माता की जय जी पीएस्सी मेरोथोन लेक्चर्स मा आप सर्वे विद्यार्थियों नुँ जय साहिर हार्दिक स्वागत करूईशू आजनों आपणों जय लेक्चर्स कंटिन्योसली छती साथ कलाक चालना रो लेक्चर जी पीएस्सी वन्टू जी पीएस्सी सुपर क्लास थ्री लेवल्ली प्रिपरेशन करवावाणा विद्यार्थियों माते घणों आशिर्वाद रूप साबित थावानों सो आजना लेक्चर्स मां एकज साथे अपने अंदाजित सात थी आठ जेतला अगत्यना टॉपिक आए एवा टॉपिक है कि जेमा थी हर कोई जी पीएस्सी नी परिक्शानी अंदर फरज्यात टॉपिक वाईस क्वेशन पूछाता होई शें जो खासकरी ने विद्यार्थियों जाने जय वार्सा नो जे टॉपिक छें वार्सा ना टॉपिक मां ती 50 टका टॉपिक प्येस् आपड़े डिपमा पण जैशू, फेक्ट्यूल डेटा पण अईया थी आपड़े कवर करीशू, मतलब जेतला टोपिक आपड़े भणवाना चे ए टोपिक माथी अगर आगामी परिक्षा माँ तमने क्वेस्चन पूछाए शे तो अईया पूरे पूरी आपड़े एटली का आउसे आटलीक अमें खात्री आपीया शीये कारण कि अमें आटली काल जी राखे दीश लिए अजनों जे आपड़ो टोपिक शे इस संगीत ना साधनों सहीत बीजा साथ जेतला टोपिक शे आप रथम टोपिक शे आपड़े वखत धोलक माथी मृदंग माथी तबला माथ मंजीरा मा थी के पची वासली होई आवा बदा प्रश्णों आपणने पूछाता होई शे आपड़े बद्धाज साधनों जे चे ये जोएला चे संगीतना साधनों कितला प्रकार नाचे बद धीज आपड़े चर्चाओ करीशू ए पेला कितलीक बैजिक माहीती विध्यार थी होने हुँ पहुचाडवा मागूछू तो एना वीचे चर्चा करू मित्रों जीपीएससी एचीवर्स मेच जेना डेमो लेक्चर्स 25 तारिक थी या लेक्चर नी शरूआत थाई गई छे 31 मे सुधी डेमो लेक्चर्स आपड़े अईया थी विध्यार थी होने प्रोवा तमने तो सौथी अगत्य नी बाबत प्रिलीम प्लस मैन्स प्लस इन्टर्यू नी तईयारी साथे थहसे जी पीएसी यूपी तेनु जे आंसर राइटिंग छे एनी प्रेक्टिस नी तमने शरुवात करावी देवा मा आउशे weekly current affairs ना lectures with e magazine तमने मलवा पात्र छे न संपूर्ण पने GPSC UPSC लेवल नी तैयारी अन्य जोडे जोडे आपनु special materials faculty edition तमने free मां मलवा पात्र छे साहिब आ बेच अमारे लेवी होई तो आवो प्रश्ण तमारा माइंड मां होई तो आपनी पासे बे ओप्षन अवेलेबल छे नंबर एक एक वार्सिक बेच छे नंबर बे द्वी वार्सिक बेच छे अन्य बनने बेच मां तमने 50 टकानू डिसकाउंट मले छे एक वार्सिक बेच तमें लेशो तो 34,000 रूपया कूल फीश चे पन तमारे पे करवी पड़ से 70,000 अन्य द्वी वार्सिक बेच जैनी कूल फीश चे 50,000 बढ़ तमारे पे करवी पड़ से 25,000 रूपया फीश डेमो लेक्चर्स, डेईली बे लेक्चर्स रेसे एक सवारे आट थी दस अन्य बीजो साड़ा दस थी शाड़ा बार आवाच छे लाई बेच नी जे विद्यार्थी घरे बेच सी अन्य तैयारी करवा मागता होई अन्य हूं तो त्या सुधी नूं कऊचू के जो तमारे ग प सेंट माँ आपवा माटे तमारी करियर माँ आपवा माटे तमारी जीवन माँ आप आमाटे जो बेथी टरण वर्षण अधीकारी बनावा माटे सक्षम जो कोई विद्यार्थ यह विचारे के साइब आवी जबर्जस्त लेवल नी टीम नी पासी अमारे रुब्रू आवी अने अभ्यास करवो गांधी नगर माँ आववा माटे रहवा माटे अमें कैपेबल छिये तो आपनी ओफलाइन फूल डे बेच छे विद स्पेशल गाइडन्स सेशन डेमो तारिक छे मित्रों साथ आठ नव दस जून इतले के आवता चठा महिना नी साथ आठ नव दस तारिके डेमो लेक्चर छे जेनों समय रेसे सवारे आठ वाग्यानों अने बेचनी शरूआत कंटीनियोसली कि ऑके हाँ अवे फीस छे जे विद्यार्थी डेमो पहला फीस पर करेशें येने 3500 भर्वा परसे मूल फीस चें 4500 पन साथ तारिकी अग्यार तारिक मित्तार्थी जो तो तो आडेत्ति पर दस दिताध पान्सों पूरा पर से बेनीफिटु मले चे एक तो फेकलटी नी सा आथे साथे कोई डाउट होई तो ये त्यां त्यांज सॉल थाई शे अने प्लस तमने ओफलाइन बेच वाड़ा विद्यार थी ने लाइव बेच तो फ्री आपड़े आप येज छिए ओके यास एतले एक नू एक अभ्यास तमें बेथी त्रोण वखत करी शको चो डंच या तो आई आप एला छे ऑफ्लाइन एकेडेमी ना नमबर आई आप एलाचे लाइव एकेडेमीना नमबर संपर्क करी शको चालिप कि आगामी की डेमो जे अत्यारे शरू छे 25 तारिक टी डेमो नी शरूआ थाई गई छे तो एमां 30 तारिक हे जे डेमो लेक्चर छे एमां जिगर शर न्युट अर्थ शास्त्र छे पचिर सर नू सरू करंट अफेर्स छे मारों जे वार्षा नो डेमों डेमों एड्मिनिस्ट्रेशन नो डेमो लेक्चर आपने विद्यार्थियों ने फ्री आपेला चे विजाई रथ सिरीज मा अवे आपड़ो टॉपिक संगीत ना साधनों एमा जो ये साहिब आपड़ा जे लोक वाध्य शै ये लोक वाध्य ना टॉट्टल चार प्रकार पाड़वा मा आवे अवे अशे कणि बदीवकत क्वेश्चन तमें फेस करेला आशे के निचे नामा थी कईू तंतु वाध्य छै निचे नामा थी कईू सुशीर वाध्य चै जो फैक्ट प्रकार ना वाध्य शै तंतु वाध्य सुशीर वाध्य अवनाध्य वाध्य अन्य धन वाध्य अई या एक एक शब्द हुँ तमने लखू जू जे वाध्य ने तारना आधारीत आपने वगाड़ी शक्ता होई ए फोर एक्जांपल एक तारो याद करो बरोबर ने आवी केल इतना आगळे ती तिंगं टिंगं वागत आतो आजेश ए तारना आधारे वगतु वाध्या करता आनने तन्तु वाध्यकावाई सुशीर्वाध्या ये कले सुछ शाहई तो तम्हें फूंक मारी अन्हें फूंक नी हवाथी जे द्वनी उत्पन करो चोने एन शुशीर वाध्य क्यावाई फोर एक्जाम्पल वासली छे मदारी द्वारा बीन वगाडवा माँ तुवे सापने लोलावा माटे के पछी शंख चे आब बद्धा मां आपने फूंक मारिये चे समझाई छे यस तो एन श अवनाद्ध वाध्य क्यावाई जेना ऊपर चामडू मढवामां आवेलू होई और चामडा उपर तमेे प्रहार करो अने अवाज उत्पन करे और अवनाद्ध वाध्य क्यावाई फोर एक्जांपल डोल द्रिबांग's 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 तोाजेच्छा आविन इतना मार्ता ओए सचे ढोल छे तमला चे तो अवनाद वाद्य मा सिर्फ आवाध्य से आवा चार प्रकार trappedarse अमाद डीटेल मां जवानू छे आपने तो जो या तंतु वाध्य जे वाध्यमा तार वडे धून उत्पन्न करवामा आवे शे तेने कईू वाध्य कहवाई शे वई तंतू वाध्य कहवाई शे एकतार है रुबाब तानपुरो अने इसराज अगत्य ना तंतू वाध्य शे सोरंगी आवे शेए सुरंधों stap घना बदा जेचे दिलरूबो आवे में शेह आब बदा तंतू वाध्य आवे पुछाई अने तमने न आवडे एवु शक्य न थी बट आ लेक्चर ने पूरे पूरो निहाडवानों शे गणा बदा विद्यार्थियोना मगजमा जेचे सवाल चालतो होई के साइब तम्हें अमारी कॉमेंट ना आंसर न थी आपता हुँँ अत्यार्थिज क्लियर कई दो दोस्तों आपड़ो आ लेक्चर छथी साथ कल्ला के एना करता पन वधारे समय गाड़ा जोधी कंटिन्यूसली चाल से तो तो तमारा प्रश्ण जो लिगल प्रश्ण चे तो आंसर सोट का आपीस ओके पनुबीजी कोई पन रीते मारो टाइम याथी वेश्ट नहीं करूँ बिकोज छ साथ कल्ला कंटिन्यूसली बोलूँ गणू अगरूँ छे ओके छता पन एनरजी जाड़वी राखी अने अमे इन्याथी बोली शुँँ जो उँँ तमारी वातों मा ध्यान आपीश अने अन्याथी वातों चीतो करिश तमारा साथे तो एनरजी त्या मारी वेश च्क非कताव प्रथन एक तारों Oh एक तारों अपड़ा जे लोक संगीत चैनी लोक संगीत नी अंदर संधी प्राचीन को c visty ने जो मानवाँमा आउतू होई तो एक ताराने मानवाम माले श तह में क्या ही मिरा बाइनो फोटो जो यो होशे ओके तो मीरा बाए ना हाथ मा जे स्वाध्य शें एक तार ऊच्छेर शरुवात ना समये आमा एक तार हतो बड़ समयान तरे एमा बदलाव आउता doe त्यारे 23 जेतला तार शें शरुवातोमा केतला तार ता एक तार हतो तेन्allah हाथ निया päर्धक लाप म Cow追 Geral Cum आंगली जेनाथी ए तार जे छे एने रुभाबदार जे अतच करवा मा आवे इतले नकी कमपन उत्पन थता और mortalese कमपन जे छे С得el अवाज सुर!! बट सम्यान थरे तेमा बदला आवत आ और हल्मा केतला तारउत मात और अंपने जोरा मल्हेश talked 2 आने 3 आने 2 तारो अथ वा 3 तारा स्वरूपे पन हालमा उलखवा मा आवे शे आवातने यादराग जो क्लीर शे यस राम सागर तरिके उलखातु कच्छी वाद्य पुछाई गयेलो प्रश्न छे राम सागर तरीके ओडखातू वाध्य जे कया प्रदेश साथे गाढ रीते संकला एलू छे तो कच्छनी अंदर जे राम सागर नामनू जे वाध्य छे ए मुडत हरीते एक तारोज छे पड़ त्या एनू नाम अलग छे एज एक तारा तरीके ओडखाई छे सेमाथी बनावामा आवे छे तो वास माथी और भजन समये क्रश्न भक्त मिराबाई जे वाध्य नों उप्योग करता ता एक तारोव गारता ता शोव गारता वई एक तारोग अने आसी वाई बंगाल मा दिलरूबा अने दो तारा नामनू वाध्य जे छे एक खासू चाहां चसे आने आ वाध्य क्रशने अलग अलग वीषतार मा अलग अलग नाम समगर रिते एयनु मू2 नाम q2 एक तारी येज एक तारो जो कचमा होई तो एने एंट जे चेग राम शागर तरीके औलखवामावे एक तारो जो बंगालमा होई तो एन दिल्रुबा के 2 12 तार्रीके औलखवामावे के तलाई विस्तारों यहला शेकाiere 13 तार वालोई एक तारों यूस थाई छे तो एन त्रों तारा तरीके उडखवा मा आवे एक तारा मा समझ पड़ी गई छे दोस्तों कंप्लेट बस अई या थीज कोई पन सेंटेंस ने उपाड़ी अने तमने विधान वाड़ा प्रश्णों पूछता होई छे रावण हत्तो संस्कुरुत ग्रंथो नी अंदर आ रावण जह थो जय चै एन उलेख रावण हस्त विणा तरीके मड़े छै मतलब रावण पोताना हाथ मां जे विणा राखी अने वगाड तो तो जे सूर रेलाव तो तो हस्त एतले हाथ और विणा रामणना हाथमा रहेली विना एटले रामण हस्त विना आपड़े एनू जेचे अपब्रण्च थता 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 एनू नाम आविग्यू रामण हत्तो जे खासकरी ने कया बे प्रदेश साथे संकला एलू प्रमुक वाध्य चाये तो गुजरात राज्य औने राजस्थान रामण हत्तानो कितलिक कॉम्यूनिटी छे तुरी बारोट होई भरत्री कॉम्यूनिटी होई नाथबावा कॉम्यूनिटी छे आजे कॉम्यूनिटी हो छे ने ज्यारे गीतोग आई शे जे एम नाप भजनो हो एक्स वाई-जेड ये समय रामण हत्तानो उप्योग करे शे त SL2 आउसे भरत्री आकशे बारोटि इतले तुरी बारोट भरत्री आउसे नाथबाव आउसे समझाए ऑएक यास नालीयर नी जे काचली वह श्याने नालीयर नी काचली तो अंदाजित आवा आकार नी बनी शक्या अने अईया पर्षू मुकवा आजे चामडू मढवा माँ आवेशे चामडू ओके आवीरित्नी जे चे यानी आकार डिजाइन होई शे पड़ रावण हत्थो साइज मां बदा करता इब दा करता मित्रो क्लास 3 अने जी पी एसी बनने आपड़े जो पाट राकिये लास्टी जी पीसी तो बनने वचे डिफरंट सूचर वाट इस डडी फरंट बीट विन लास्ट्री एंजी पीसी डिपर्टमेंट कोई पर टॉपिक एने वन लाइनर स्वरूपे त आमें करो तो एक क्लास्ट्री माटे अचे बने एज टोपिक ना जी पीसी माँ कई नव न थी आओतु जो आने क्लास्ट्री लेवल मां तमें करता हो इन तो तमें एतलू याद राखी शको क्या तूरी बारोट छे नाथ बावा चे भरत्री कोमिनिटी जे छे ए रावन जातनु तंतु वाद्य चे कैंके तारना आधारेत वगाडवा मावे डेट मिस क्लास्ट्री नुगें कंटेंट पूरू थेग्यू बट हवे तमारे जी पीसी माँ जो आ रावन अथ्थाने लेने जाओ छे तो तमने एपन खबर होवी जो ये क्या आनो उल्लेक क्या थे ल विना तो आवाद्य शास्त्रिय संगीत मां उप्योग मां लेवा मां आवे शे अन्य आवाद्य नो उप्योग उल्लेक आपणा प्राचीन ग्रंथोनी अंदर घणी बधी जग्या पर मले शे खासकरी ने तमें माता सरस्वती नों कोई फोटो जोई येलो जोई कांके आप प्राथमीक लेवल थी भनियें शे ये प्राथमीक माध्यामीक उच्चत्र माध्यामीक तो जे सकुलों मां अपने भोईना त्यां माता सरस्वती नो एक फोटो तो अवेलेबल होवा नोच छे तो सरस्वती माताना हाथ माजे छे ए विना छे तो आपड़ा जे देवी देवता हो छे एने विना वगारता दर्शावा मा आईवा छे शरुआत मा जे सौरी मुख्य केतला तार छे वयामा चार आणा बे प्रकार पड़े छे एक रुद्र विना छे औने एक विचित्र विना छे एक रुद्र विना छे औने विचित्र विना छे आप बन्ने विशे आपड़े दिटेल मा जैए अईया थी प्रश्ण केवा पुछाया छे वाद करू तमने रुद्र विना जे मा मुख्य चार तार शया विना वगारता समया उपरनो भाग खभा पर अने नीचे नो जे भाग चै ए जमना गुटन पर मुखवा मारेश यह हवे तमे आ पोजने जुओ माता सरस्वती ना हाथ मा जे विणा चे विणा ने तमे जो जो तो माता सरस्वती बैसेला चे आविरितना हाथ मा विणा चे एक भाग खभा उपर चे उपर नो भाग अने विणा आईयां थी आम जै रही छे एक निचे नो जे भाग चे घुटन उपर चे आ फोटाने तमें जोशो एटले क्लीरली तमने खबर पड़ी जाशे कि यस आ रुद्र विणा छे कई विणा छे रुद्र विणा हवे जहिए विचित्र विणा मां तो हिंदुस्तानी संगीत ना मंच पर लावनार मतलब के आ विचित्र विणा ने संगीत सुधी प्रसिद्धी अपावनार कोई व्यक्ति होई तो उस्ताद अब्दूल अजीज खान एनो देखाव के वो छे साइब तो रुद्र विणा जेवोज छे पन एमा पड़दा होता नथी अन्ने डान्डी वधू मात्रामा पहणी होई छे जे रुद्र विणा छे एनी जे आई एकडम साकड़ी नाथी पर प्रमाण मा साकड़ी होई शे विचित्र विणाना प्रमाणमा जारे रुद्र विचित्र विणा जे छे एनी डांडी केवी होई शे पहड़ी अने अनों ब्रीज जे हाथी दात थी बनेल छे मुख्य छो जेतला तार छे अने अन्य बार जेतला तार छे ए मुख्य तार नी नीचे होई छे खास करीने GPSC सुपर क्लास 3 नी तैयारी वाड़ा विध्यारतियों होई एमने याद राखवा जेवा मुद्दावु विना जे छे एना बे प्रकार छे रुद्रविना विचित्रविना एनों जे तफावत छे ए तफावत ने तमें याद राकी लिओ अन्य एतलु खाले आवा माते हाथी दातनों उप्योग थाई शे बसक्वेश्चन अईया थी बार ना जाई शके अईया थी बार जाई शके नाई सारंगी आना मूल नामनों मतलब जो आपड़े जोवा जाई ये तो एनों मतलब छे सो जेतला रंग वाड़ो सो रंग वाड़ो सो रंगी बोलो समझो सारंगी अने प्राचीन समय मा कया नाम थी उड़कवा मा हुदू सारिंदा एवा नाम्थी ओढ़ खातु त्रण थी चार मुख्य तार शे मुख्य तार नी निचे पात्रीस जेतला पितर अने लोखंडा तार आवेला होई शे जे पितर अने लोखंड धातुना बने शे जो अलग अलग डिपार्टमेंट हवे पडवा लाई गा शे वीना ना एक सिंधी सारंगी आमा पन लीटेल मा जव उपड़ से के गुजराती सारंगी अने सिंधी सारंगी मा तफावत शू जो आमाले चाक एक तो फर करशे ने आमच तो नहीं तफा मानस माई फरक पड़े कश्मीर नो मानस ओई धोड़ बल गोटा जेवों होई एन अहा गुज होई मीडियम होई अमुकने लुए औछ उचू है तो वली धोड़ो होई बाकि तो ही समझेशे यस तो सारंगी ना बे प्रकार छे एक गुजराती सारंगी एक सिंधी सारंगी सिंधी सारंगी जेशयने ये प्रमान मा मोटी से સिंधી સારંગી કેવી છે ભઈ પ્રમાણમાં મોટી છે એટલેકે આકારમાં મોટી છે જારે निचे नो भाग जे छे इबकरा ना चामडा थी बनेलो होई छे मुट्टा वागे जेतला पन वाध्यों नी अंदर चामडा नो उप्योग करवा मा आवे छे जेतला पन वाध्यों नी अंदर चाहे धोल होई चाहे मृदंग होई चाहे तबलानी परी होई एक्सवाई Z वाद्ध्यों, हेमाँ लगभग जो चामड़ू यूस्थदों होई, तो ये बकरानू चामड़ू यूस्था या याद राकी ले जो स्यानु चामडू यूस थाई छे, बक्रानु चामडू यूस थाई छे, ओके, सितार, तो सितार ये विनानों ज एक प्रकार शे, उत्तर हिंदुस्तानी संगीत मा सितार सवथी वधु लोक प्रिय वाध्या छे मतलब उत्तर भारतनी अंदर संगीत मा जो शौथी वधारे कोई वाध्यनों उप्योग थतो होई वाध्या तो इस सितार शै और जहनी शोध कोणे करे ली शै अमीर खुश्रोई और भी रहां खोणे करे ली शै अमायud खुश्रोई अमरे खुश्रोई अमिर खुश्रोई जय चाहाने अणे बे बाबदगं कार सूथ करे ली शै एक सितार और एक तबला बनने मां अमिर खुश्रों ने याद राकी ले जो बनने मां याद राकी ले जो अमिर खुश्रों ने अने प्राची नाम सुचे अनू सहतार अमिर खुश्रों कौन अता तो जे दिल्ली सल्तनत चाए ये दिल्ली सल्तनत नो जे बीजो वन्स चाए जे नू नाम चाए खिलजी वन्स ए खिलजी वन्स नो सुल्तान अलाव दीन खिलजी कौन शै अलाव दीन खिलजी ए अलाव दीन खिलजी ना दरबार मा रहेला हता अमिर खुश्रों क्लियर वई यस नेक्स्ट सितार मां शलुआत मां त्रोण तार बट हाल मां सात थी आठ जेटला तार जोवा मलेश अन सितार वगाडवा नखली नो उप्योग थाई शे बस आ एक जो शब्द जे छे ए एक क्लियर ली तमने एक्जाम मां आपी देवा मां आवे नखली शूचे पूछाए गये ला छे वा शब्द आ शब्द एक्जाम मां पूछाए गये ला छे एक वकत क्लास्थ्री नी परिक्षा मां पूछानू तो चोगडिया सूचे विद्ध्यार्थी वो ये होंशे होंशे लेखू सैब चोगडिया एतले तो लाभ ने शूब ने चौल ने उद्वेग ने रोग ने आ बधा चोगडिया यानों सवाल नो तो ये चोगडिया ए संगीत साथे संकळा एलू वाध्या चे बुरा आपनने नथी खबर क्यांके आपने भईणाद नहीं कोई दिवस मारू बेटू तो नखली नो उपयोग थाई शे ये नखली चे ने एक प्रकारे लोखंड माथी बनावेली वीटी शे जे वीटी पहरी अने पची सीतार वगाडवा मावे मतलब जे अनो तार शे नेनी चे एक प्रकार नी लोखंड नी वीटी शे जो प्रसिद्ध भारतिय सीतार वादक कईये तो पंडीत रवी शंकर आपने बद्धाज जानिये ची या महानुभावने जयमने भारत सरकारे उग्णी सोने अठानुमा भारत रत्न पुरसकार थी नवाजेला शे नखली याद तो टैने देवी वाद्य गनवाद मावे अवे कोई पन वाद्य ने देवी वाद्य त्यारे गनवाद मावे तो ज्यारे एनो उद्भव जेचे एकोई देव माथी थायेलो होई अथवा तो इनो विकास अथवा तो नो वप्रास जेचे एद देवो साथे संक्लाएलो होई फॉर एक्जाम्पल जे विणा चैना आपने देवी वाध्य कई शक्ये कारण के हिंदु धर्मना मोट्टा भागना देवी देवताओ जे छे ये विणा वगाडता हता अथ्वा तो एने विणा साथे दर्शावेल चैनो उल्लेख आपड़ा ग्रंथो माथी मलाया चैना और आशूलनदहन पाटि शय्माथी थ थेया सारंगी माथी से माथी दर्शाश्वार्णी माथी अन्सक्राणी तनी ओटिस्ता रंगी माथी थैश्ये यbagत अपने क्याथी मढ़े शेम भगवत गोव मंड़ माते अब भगवत गोव मंड़ जा सर ने कि यहने गुजराती भाषा नो प्रत्थम शब्द कोश कई शकाई कोना द्वारा तैयार थे लोल चाह तो गॉंडल राजवी भगवत सिंजी द्वारा गॉंडल राजवी नरेश चेचे गॉंडल नरेश भगवत सिंजी एमना द्वारा तैयार थे ला गुजराती भाषा नो फो प्रत्थम शब्द कोश्ट भगवत गोवमंदर ओके यह स्नौ जेतला भागो शे एमा आपनने माहीती मड़े शुरंदो यह सारंगी माथी उत्पन थायल शेव पुर्व भारत निजे शन्थाल जनजाती शेव यह संथाल जन जाती आनों उपयोग करेशेव असन्थाल जन जाती छें एनुमूण जो आज ये तो जार्खंड नी अंदर आ जन जाती नू प्रभूत्व खासु वधार्य शे जार्खंड मा पन अतियारे आपड़ा भारत ना जे पंदर्मा नंबर ना राष्ट्र पती शे है कौन शे तो मेडम द्रोपदी मुर्मू मेडम द्रोपदी मुर्मू एपोते पन संथाल जाती ना चे बट M नो जन मो औरिसा राज्य ना मयूर भंज जिल्ला मा थायलो चे या जिल्ला मा थहलो छे बई ओरिस्सा राज्यना मयुर्भंज मा तो सुरंदानो वप्राश पूर्व भारतनी संथाल जाती अने ए सिवाई आसाम अने त्रिपूराना आलीवासी ओपन करे छे अन गुजरात मा जे सुरंदो छे एक कच्छ क्षेत्रना लोक नुरुतियों मा उप्योक मा लेवामा आवेरस है का तुल् साथे संक्ञृ ए ला वाद्यों ना सवालो गणी बदी वकत एक जैकमा पूफचाए सा कुल्यूर तुम्भी त स्रवज सायबна द्रेसे ल नो के का समय चपूस पूच्छा आरिए जे काई पण सूर उत्पन करवा मां टे जे संगीतना वाद्धियर्न उप योग करवा मां आवियश। एक क्युंक वाद्ध्य से वई तुम् ूखै तुम् ीू इसे क्लियरली, बहुन नोर्मल क्वेश्ट्चन भांगडा दर्मियान निचे नामाथी कया संगीत वाध्यानों उप्योग थाई शे तो तुम्बी तुम्बी एक केवु वाध्या छे तंतू वाध्या छे सुशीर वाध्या छे आवा सवालों एकजाम में खबर पड़ वी जो ये के तुम्बी तार ना आधारीत ज चालतू अधिया चेतो कई वोई शक्या वाई ये तंतू वाध्या तो शंतूर आप एलोग संतूर सामुनी वात बिल्कुल नथी करे ली बैए बिल्कुल संतूर सामुनी वात नथी छोक्रिया वे नानी दोड़ती-दोड़ती ममी तो पेला जे बेत्रन एक्तर हो या चब भी थग ओ ममी ता आप इतनी यंग दिख रहे हो उसका रिजन क्या है तो वली ममी पाची जोर थी के छंतूर ने किया कमाल यह काई न थी आ छंतूर वाद्य चाहे ओके आ एक मात्र सो तारवाड़ू वाद्य चाहे भारत नी अंदर जेतला पन तन्तू वाद्य संगीत साथे संकला एल चाहे एमां सो तारवाड़ू जो कोई संगीत वाद्य होई तो यह संतूर शे एनो विकास एनो उद्भव के एनी अत्यार नी जे प्रचलितता चे जमू कश्मीर प्रदेश साथे संकला एली शे एनी बनावट जे अखरोट आपने सुका मेवा आवे शने यस तो सुका मेव गवाणों एक मेव हो एतले अखरोट आखरोट ना लाकडानी नानी लाकडियो बनावा मावे शे और इना आधारे आसंतूर ने वगाड़ वा मावे शे जो यह परमपरिक विस्तार एनो पयो शे जमू कश्मीर कश्मीर मा, जे अखरोट थाई शे यह अखरोट ना लाकड माथी बनावेली लाकडी वड़े आ संतूर ने वगाडवामा आवे शे आपड़ी कल्पना सकती नी बार पण वार्षो जई शके भई यस श्राइब बनावट होई शके अख्रोटना लाकडा नी अईयां तो अख्रोटना लाकड़ा माथी लोकडिन लोकडी थी पछे आन पास वगाडवामा आवे एक व्यक्ति शे जनु मुझ नाम शे पंडित शीव कुमार श्रमा ऐह पंडित शिव कुमार शर्मा ना प्रयत नो थी आज संतुर नामनु जे वाध्य स्हें इन भार्तियर्ट संगीत मा स्थान जेटला जेटला वाध्यो नुँ जे लिस्ट छे है यह लिस्ट नें अधर आ संतुर्ने शमाव माते शाव थी वधार प्रेयास जो कोई कैरों होई तो ये जम्मुकस्मीर नाज एक पंडित व्यक्ति शे जेनू नाम छे शिवकुमार शर्मा क्लियर कि सुशीर वाद्ध्य तंतु वाद्ध्य पुरा था या हवे कोई पंड परिक्षानी अंदर आपनने उपू छे के नीचे नामाथी तंतु वाद्ध्य कई उछे भुरा आपणों जवाब खोटो नो पड़वर ये भुरा के भुरी काई के आपनने एतलीच खबर पड़ वी जोई ये त्यारे के साइब तार आवे हाँ तो इतन तु वोई साइब फूंक मारवानी शे हाँ तो ये सुशीर वोई साइब कि ठपकारवानूं छे हाँ कि संग्याई गिवाई ओके फूंक मारी ने वगाडवामा आवे तैने सुशीर वाध्य कहवाई शे फॉर एक्जाम्पल शंक ने आपने फूंक जमारता होई आवी रितना आम वाक्त होए खबर शेने आवी रितना आकाव थी हाँ वासली चे पावरी ताडपू नागफणी अने शरणाई एमा शंक वासली रणशिंगू शरणाई आबदा साधनों जे छे ए साधनों क्याक ने क्याक तमें जोए लास पावरी मुट्टा भागे महाराष्टियन विस्तार जे खरोडे ए विस्तार मा आने आदिवासी समुदाईनू आजे चे यह वाध्य तमें जो कियारे सापूतारा ग्या होई और सापूतारा मा तमें संसेट पोईंट पर ग्या होई उपर नी तरफ तो त्यां बैत्रण व्यक्तिवों जे छे पावरी वगाडता जोवा मले शे एमां खास करीनेक व्रुद्ध दादा जे छे ए पावरी वगाडी अने लोकों मनोरंजन पूरू पाड़े शे अनि एना आधारे एमनी रोजी रोटी चाले शे तमें त्यां उभारे सो टोड़ा मा तो एवडील व्यक्ति आऊ से पावरी थी तमारू मनोरंजन कर शें बहुत मज़ा आवे पावरी वागतियों इने लथोडी वार माते तमने नाची वासली ते वासमाथी बनावामा आवे छे अने आपड़ा शास्त्रीय संगीत नी अंदर जे वासली न उप्योग थाई शे जनरली गम्मेतिया मलती वासली निवात नथी करतो पन जे प्रोपर वासली छे ए वासली मां गणी अने आठ ज छिद्रू आवे केटला आवे यस आपण याद राखवाजी विवस्तू छे अने वासली वादगन साथे जे संक्लाएला प्रसिद्ध व्यक्ति एमा पन हरी प्रसाद चौरसिया बवज अगत्य ना प्रव्यक्ति शे अपणी एग्जाम माटे पन अने भारत मां पन हरी प्रसाद चौरसिया जे छे ए वासली क्षेत्रेबू फेमस्ट चारेग यूट्यूबू पर सर्ष कर जो हरी प्रसाद चौरसीया फ्लिवन्ट ओके यास फ्लिवन्ट केटला सिद्रो ओईश शास्त्रिय संगीत साथे संक्लायली वादलीमा वासलीमा आठ पन्नालाल गोश नामना व्यक्ति ये वासलीमा परिवर्त अनलावी शास्त्रिय संगीत मां तेने महत्वनु स्थान पायू एक पंडीत रगुनाथ शेत पंडीत हरी प्रशाद चौरसीया अने पंडीत रोनू मजूमदार आ आबोव फेमस्ट अपड़ा वासली वाद्द कोश एमा पन्न हरी प्रशाद चौरसीया एतले आहाहाहाहा सांबल जो क्यारेक वासली शरनाई खासकरी ने गुजरात नी मीर कॉम्वीनीटी शरनाई साथे संकलाए लीशा ते शास्त्रिय संगीत अने लोक संगीत एम बनने मां शरनाई नो उप्योग थाई शे लगन प्रसंगे पन शरनायों ना उप्योग थाई शू होई छे शरनायमा एक पोली नळीमा चिद्र होई शे छेनो एक चेड़ो पहळ और बिजो चेड़ो जे चे शाकल होई और लाकडानी भूंगली मा थी यहां बनें शेमाथी बने बई लाकडानी भूंगली माथी अमुक विद्यार्थी वजे चेने शरणाई औने वासली मा कोई फरक नई लागतो होई खया शरणाई आवि रित स्रें अवि वासली आविरी का ने बनने बलुक व आव कदाच जो तमने याद आवी जाए तो अने एतले की धूक शरणाई मा एक बाजुनों छेडों जेछे ए नानों होई छे एक बाजुनों छेडों जाडों होई शे बुख्यत्व्यान उप्यों क्या थाई तो मंदीरों नी अंदर अने लगन प्रसंग मा अने खास करीने लगन प्रसंग मा डोल अने शरणाई जेछे जुगल बंधी मा वगाडवा मा आवे भारत ना प्रसिद्ध व्यक्ति कोई होई तो बिस्मिल्ला खान शरणाई वादक जैने भारत रत्न पुरस्कार मने लो छे ए सिवाई पंडीत अनंत कुमार ने पंडीत राजेंद्र प् सन्ना आबो प्रसिद्ध शरणाई वादक छे हाँ तमें जो एलूशन यस हार्मोनियम ते पंड सुशिर्वाध्यनी जो श्रैणी माँ छे पंडानी उत्पती भारत नी नती मूल एलेक्जांडर डेबीन नाम नो एक संगीत कार छे जे फ्रांस देश साथे संकलाएलो छे अलेक्जांडर डेबीन अन्ने एम आजे हार्मोनियम छे ए हार्मोनियम नूँ शोध कर करेली छे मतलब केनी बनावत एमने करेली छे एनो विकास पने एमनेच करेलो छे अन्य आप फ्रांस नाम नो देश ये भारत नी पच्छीम दिशाई आवेलो छे एला आपड़े एने पच्छीम ना देशोनु वाध्य कईये छिए कणीब दिवकत में हिस्ट्री भनताओं तो यह पूर्वना देशों पच्छीम ना देशों साहिब सूचे या बतू कई न थी प्रुथवी ना नक्षाने स्लेट माँ खोली ना खोजों यहां पर देखाड़ू तमने आप प्रुथवी चे साहिब आवी प्रुथवी हाँ गोड चे पन मैं सिधी कर नाएक ही ओके अईयां पर आपड़ो भारत देश चे अने अईयां पर यूरोपियान कंट्रीज चे ओके आ उत्तर दिशा चे आ दक्षिन दिशा चे आ पूर्व दिशा चे अने आपच्छीम दिशा चे अवे मने के जो यूरोपियान कंट्रीज नी सामे आपड़े कई दिशा माँ छिए तो साहिब आपड़े पूर्व दिशा माँ एतले ए लोको भारत ने पूर्वन देश केता रोयल चार्टर एक्ट अनूसार जयारे ब्रिटिश इस्ट इंडिया कंपनी ने व्य धिकार प्राप्त करो पड़ आपड़ी सापेक्षे जेचे यूरोपियन कंट्री कई दिशाना देशो थाई तो साहिब पच्छीम दिशाना एतले आपड़े ने पच्छीम दिशों कई एशी है क्लियर थेग्यू यस अन्य शुशीर वाद्ध्यों नी वाद करिए तो एक तो बीन छे जे खास करी ने मदारी द्वारा आवाध्यनों उप्योग करवा मावतों होई शे अके मदारी द्वारा जे वगाडवा मावे ने एक तरप ती जेचे फूले लो भाग होई एक बन्ने सैट थी जेचे पतल नड़ियो होई अने फुफु दादा जेचे साप दादा सर्प एने डूलावा मावे तो मदारी जे वगाड़े चे बीन छे पने यहमां उप्योग्तों फूख्थी ने करवा मावे चे ने यस तो ए सुशीर वाध्या चे तंग मूरी तो मेघाले ना खासी पर्वतियक शे संगीत वाध्या चे कासट करिने मेघालेनी अंदर गारो खासी अने जैंतिया पहाळी-गारो खासी अने जैंतिया ओके अपहाड़ी विश्तार पन से अने आ विश्तार नी अंदर आ आदी जाती पन आपड़ा आजनाज लेक्चर नी अंदर भारत नी आधी जाती ओनों टॉपिक पन सामेल छे ओके तो आ लोको नूँँ अ लोक संगीत वाद्ध्य छे इस सिवाई गोगा ना जे आसाम मां जे बिहूनों जे तेहवार छे आसाम नूँँ आम तो लोक नुट्य पन छे बिहू जें गुजरात नू गरबा चे राजस्थाननू घुमर शे माहाराष्ट नूँ लावणी छे तमीलनाडू नूँभरत नातियम कई शक्या अपड़े आंधर परदेशंनुँ कुचिपूरी कई के रर नू कथकली कई शक्ये उत्तरपरदेशंनु कथक कई शक्ये करनाटक तो यक्षगान कई शक्ये खेने आसामनों विहू छेव तो यह आजिया वद्धियन उपयोग करवा माँआवे चाहि एक गोगाना अन्य श्यमाथी बने शेये वासमाथी श्यमाथी बने शेये वासमाथी चाहलों बहुत मस्तरी ते लेक्चर चाली रही हो से भई पौणों कल्लाग तो पूरो थे गयो है मित्रों सेशन मां तमारे येंद़ येंदि घरवानूंश हो जैत ललाइव हों नहीं लाइक नना करता आ तो सेशन लाइक में करता लौफ volontर मोझग येदा लुद कर्वानूश हो फोए बैव no विद्यार्थ ये वाँ चाने का साइब लडी जलेवुषे आगामी समय नियंदर साली जोब मलतीद नथी मलतीद नथी येला मलती केम नथी मलती केम नथी क्याक तारी मेहनत मां कचास छे साइ पूरे-पूरी मेहनत करीज लेवी शेकर घटवा नती देव। ये तो अमें आठकलाक बनाई सुन तो ये आठकलाक निया रहा से बेतरन जी बीजे काई पन घटतु वई कराई लेवानू 20-25-30 रूपयानू रिचाथ थसे ये मां कई फरक नहीं पड़े बाकी तो बदू फ्रीज मड़े शेने अने एडमिशन लेशो तो येना थी डबल डबल नहीं तो दच गणों फाई दोथा चेंके आपड़े ज्यान लाइव जी पीएस्टी मां एडमिशन लेनार विध्यार थीने आपड़े एकज गोलती भ अफीसर होवी जोई अमें आज गोलती विद्ध्यातिन भणाविये शेवें आवक्ते ठीक चे तो आउते वक्ते थाई जर से नहीं एवू नथी क्याता मैं और के आवक्ते जी था इन्सु काम नो थाई बस क्लिए रशा नेक्स्ट जे ये अवनध्य वाध्य नी आपने वाद करिये तो जे वाध्य चामड़ा वड़े मढवामा आवे त्याने अवनध्य वाध्य तरीके ओड़कवामा आवे चामड़ा वड़े मढवामा आवतू है जैंके ढोल नगारू अम्रुदंग अने तबला आप परने के उलाग्या नाम साबली ने हैसाहिब हमेंंटोल जोयों आमें नगार्वी जोयों तबलाई जोया आपने खाली जोयाँ आणा विश्य जानता नथी नगारा केतला है प्रकार नावे उन्हों तम ने को तबला तमें जो यहाँ से तबला जैशे तबला जनरली जो तबला आवाँ के आविज इतना जैशे टबला तमें जो यहाँ से आप बनने ने तबला हमेशा जोड़ माझ होए तबला हमेशा जोड़ माझ होए वर घूला बने जोड़ माझ होई तम डाशे प्रस के बैख तब लनोल मेख ये टमल लू खे वाई एकने बायू के वाई शुक्यावाई यह बद्धूज आपड़े जोईशू नगारा नाना होई तो एने नगारू न क्यावाई नगारू मोटू होई तो एन नगारू न क्यावाई इखाली जहात छे नगारू जेम आपड़ी जहात छे मानस पन मानसमा हुँ जयेश छू आमा कोईक सुरेस असे आ अमार स्टूडियो अपरेटर भाई जे छे ए रूपेश छे समझाई छे जो यह आपने डमरू ए पड़ेने चामड़ू जमढवामा आवे ले यस डमरू तो डमरू ए बे बाजू धरावतू एक नानू अवनध्यवाद्य छे खासकरी ने भारतनों हिंदू समुद आई अज तिबेट ना जे बाउध्ध धर्मना लोको ये बाउध्ध धर्मना लोको अगामरानों उपयोग करेश करे ऑनए डमरू एवू मघज मावे तल शरुलात जापड़े जह इँ भगवान शीवति आवे डिम डिम डिमाक डिम डिमाक डमरू नाना दे भडोना थने आचवा मं आनो उल्ले क्या थी मड़े शे तो डक्षिन भारत नूँ जे चौला साम्राज्य चौला डाइनेस्टी एमाजे नटराज नी जे भगवान सीवनी काश्य प्रति मां मड़ी आवेली शे चारे बाजू जे प्रभामंडल शे भगवान सीवनी जटाओ लहराई शे ओके आथ मां दमरू शे एक पग उचानू पर लिधेलो चे अन्य भगवान जेचे टांडवनी मुद्रा मां चे तो हरेक बाबत कईकने कईक प्रतिक आपए शे जेंके भगवान सीवनी जे जटाओ लहराई शे गंगान दीनू प्रतिक शे जे हाथ मां डमरू छे ये संसार ना सर्जन न प्रतिक शे तो डमरू जे चे ये से नू प्रतिक शे संसार ना सर्जन नू प्रतिक शे जो आयून चोगडिया आण सवाल परिक्षा मा पूछानों तो के चोगडिया इतले शू आने ओप्शन नंबर एक जापे लो हतो के चार घडिनो शमू प्रतिक शे तो नगारा नो एक प्रकार विद्यारती के वाप्शन ओप्शन मूं के के चोगडिया थो नगारा ना प्रकार मां उता हुई यस ए नगारानों एक प्रकार शे अने गुजरात मा एने नौबत अने टकोर खाना नाम्ती उडखवा मां आवे शे मुट्टा आकार ना जो नगारा होई ने भई तो एने आडंबर क्यावाई शू क्यावाई आडंबर अने जे शूभ प्रसंगे आपने जेकाई पण नग नगारा वगाडिये शूभ प्रसंगे अटले समझे मंदीर मारती समय नगारा वाकता होई शूब तो आजे नगारा आजे आपने वगाडिये शीए एन नौबत क्यावाई खास याद राग जो नगारू तो बद्धा विद्यार्तियोंने खबर जोईशन बैं नगारू के उओ आई शेई सताधार नी आरती से सताधार आपड़ों गीर विस्तार अके अमरेली सताधार नी आरती से अवे धम्धमे नगारारे होजीरे पीर गीगेवना धाम मा ओके आ नगारू शे जे सुभ प्रसंगे वगाडवां मावे एन नौबत क्यावाई होने जैन देरा सरोनी अंदर जे नगारा वगाड़ती जाती भूजक अने मकबर आमा जे नगारा वगाड़ें शे ये लंगा जाती ना लोको शे लंगा अने आ लोको जे नगारा वगाड़ें शे प्रसिद्ध नगारा वादक कोई होई तो सुलेमान जुमा सुलेमान जुमा अवे फोड़ूक पॉनी पीलो भी रुपेज भाई ओके चालो मित्रो जी पी एस सी एचिवर्स बेच वीशे जो आपड़े चर्चा करी है तो प्रिलीम प्लस मैंस प्लस इंटर्यू नी जवर्जस्त लेवल नी तैयारी जे कंटेंट में अत्यारे भणी रही आशो एना करता पर अपडेट लेवल पर ओके यस डेमो लेक्चर शे 25 तारिक थी 31 तारिक मतलब डेमो नी शरुआत थाई गई शे ओके 31 तारिक सुधी डेमो चालवाना चे आपड़े टोटल चौद जेतला डेमो विद्यार्थियों ने फ्री आपपाना चे बै चौद डेमो रेगुलर डेमो चाले चे सवारे आट थी दस बपर पची साड़ा दस थी साड़ा बार नो समय गाड़ो अने पैली जुन्ती आ बेच नी शरुआत थाई शे बेच आपड़ी पासे अवेलेबल चे वार्षिक पण चे और द्वी वार्षिक पण चे आब बन्ने मां तमने 50 तकानों डिसकाउंट मले जे वार्षिक बेच छे ये तमने 70,000 मां पड़ से कूल फिस तो 34,000 अन द्वी वार्षिक जे बेच छे ये तमने 25,000 मां पड़ से कूल फिस आनी 50,000 शे साथे जुओ प्री प्लस मेंस प्लस इंटर्यू नी तैयारी जी पी एसी यूपी एसी पास फैकल्टी डेली टेस्ट टोपिक वाइस टेस्ट, मोक टेस्ट, मेंस आंसर राइटिंग नी प्रैक्टिस प्रथम दिवस थी ज शरू करावी देवा मां आउसे, रेग्यूलर करन्ट अफेर्स प्लस जे छे ये मेगेजिन तमने यहां थी पूरू पाड़वा मां आउसे, अने स्पेशल मट्रियल्स फैकल्टी एडिशन तमने आपवा मां उसे, आलाई बेच जो आ बेच मां एडिमिशन लेवा मांगो, तो आ पेला नंबर पर संपर्क करी अने माहीती मेरवी शको, कोई विध्यार थी यहू के, के साहिब अमारे ओफलाइन मां जीपीएसी वनटू नो क्लास करवो शे, गा अफलाइन बेच छे, फूल्डे बेच, विथ स्पेशल गाइडन्स सेशन छे, डेमो तारिक छे मित्रो, साथ आठ नौ दस जून, मतलम आवता महीनानी साथ तारिक, आठ तारिक, नौ तारिक, अनौ तारिक, समय रेशे सवारे, आठ वाग्यानो, और बार तारिक थी बेच नी शरुवात करिये शिये आपड़े, जे विध्यार थी, ओफलाइन बेच माँ एडमीशन लेसे, यहने बेनिफीट कितला मढवा पात्रा छे, एक वखत ओफलाइन माँ भणवानो, फेकल्टी नी सामे बेची ने भणो, एटले कोई पॉन डाउट हो यानू सॉलियूशन तमने त्यां त्यां रूबरू माँ मड़ी जशे, सेकंड टाइम घरे पोचो तमने विचार आवे चाल रिवीजन मारी लओ, तो एज फैकल्टी नो वीडियो लाइव बेच माँ आवेलेबल असे, एपड तमने जोई शक्षो, यहसा भाचू क्यों चो, यास, कारण के जे विद्यार थी ओफलाइन माँ एडमिशन लेशे, यहने ओनलाइन लाइबेच तो फ्री मडवा पात्रा छे, टोटल फीज केतली छे, तो टोटल फीज चे 4500, पन जो सात जून एटले के डेमो ना सुधी मां तमें भरो छो, तो 3500, सात तारिक थी अग्यार तारिक सुधी मा फीज भर्षो तमें, तो 38500, और अग्यार पची 4500 रूपया फीज रहाच, आ अपड़ी ओफलाइन एकेडमी नी ब्याच चे, क्लियर शे, यास, हवे धोलक जो ये, तो धोलक संपूर न पोलू होई शे, और लाकडा मा थी बनावा मा आवे शे, ढोल तो तमें बद्धा य जोएलो जोशे, क्यांके अईया जे विद्ध्याथी लेक्चर जोई रहिया चे, इपोतेपन परेणेला आशे, अथवा नहीं होई, आपड़े कोई दुखती न, सुपरपग नहीं मुखता, कोईक परेणेलू ना होई, तो परिवार मा तो कोईक पेणू जोई, तो भाई जेवुज होई शे, एनो एक छेडो, खुबज मोटो, अने एक छेडो, केवो होई शे, खुब नानो, अने बन्ने बाजू, बक्रीना चामडा थी मढवा मा आवे शे, मैं तमने आगल पन कीदू, ज्यां ज्यां चामडानो उप्योग थाई चे वाध्यमा, ए मोट्टा भा चे एक करना टकी संगीतनू एक खासू जानीतु वाध्या शे, मित्रो जे संगीत, नो उदभव, और विकास, दक्षिन भारतना विस्तार मा आत्वा करना टकना विस्तार मा थे लो शे, एन्ने करना टकी संगीत तरीके वडखवा मा आवे शे, अब मैं पानी पी लेता हू, नहीं तरमें शहीद हो जाओंगा कि युकाइनों थाई पंपी ले उहारू पाणी कर दो चालो धान कि या सम्रुदंग जोई काया नामती वही घजरा अने तबला नी परी आ तबला नी परी पापानी परी नाथी हो अजनाज लेक्चर मां घराना पण आऊ से जमना तबला ने तबलू के हवाई इसे जमनु तरफ जे होई ने तबलू के हवाई और डाबी तरफ मुझे तबलू छे एने बायू तरीके ओड़क्वा मां आवे अबनेश्बदोने पकड़ी ले जो ने पकड़ी ले जो तबलू बायु बाया आत्र वली जावें के यहने बायाँ वाली निशान डंका जे अवाब ढ़त वाध्य अचे पुर्वी राजानी सवारी मां वगार्वा मां आवता जे पुर्वन होजे विस्तारश राजानी सवारी एमा आजे छे निशान डंका एनो उप्योग करवा मा आउतों के वामा आउतों राजा आउता हो एतों महराज दिराज श्रम्राट भूपती नरेश पधार रहे हे त्यारे आ निशान डंका वागाडवा मा आउता पखवाज जयनिस्थापना भगवान स्रीगणेश द्वाराकरवा मावेली शे पंडीत नाना पांसे अंपंडीत भवानी शंकर ये प्रसिध्ध पखवाज वादको शे औक आबधा जे संगीतना जे वाद्यों शे ये वाद्यों होवे ओछा प्रसिध्ध शे जे अतियार नी जे मोटी-मोटी संस्था में अत्यार वाध्यों ने फोटानी पास है और ऊपर संस्था नो प्राचीन वाद्ध्यों से बता डीजे फीजे नी तो बदू हमना आयू अवे धन वाद्ध्यानी वाद करिये तो मंजीरा जनों उप्योग खास करी ने गुजरात मां थाई शे मंजीरा तो तम बदा जानता जैसों घांबडा विस्तार नी अंदर रहेलो व्यक्ती होई ये मन्जीरा ने जान तो जोई बनने आथ नी अंदर जैसे ए मन्जीरा पचिए पेली करताल आवे भजमन रादे र आदे आ करताल मंजीराने करताल ने आब दिवस्तु जेशन जयाने हाथ मालाइन कोई बीरी ते वगाडवानी होई ए बधा धन्वाद्ध्यों शें गड़ें ने मन्जीराने शुन कासी जाड़ा और गुजरात मात प्रसित्य मंजीरावाल लेल दे विर्दास ठा को नता विर्दास पचि करताल ते मंजीरानों झे एक प्रकारश औरने नर्सी मेहता करताल वगाड़ता नर्सी मेहता नूँ क्या रहे गीथां बल जो जो नूँ मूवी नर्सी मेहता हाँ हे मारी हुंडी स्विकारो महराजरे शामला गीरदारी अहां बल जो क्या रहे आकर्ताल जे आपड़े जोई आपड़े गामडानी अंदर भजन मनली ने होई तो आपड़ा जे वरुद्धुम्बर ना जे माड़ी होई दादा होई अब देव गारता होई शे कर्तालो ओके अवे हिंदुस्तानी संगीत साथे संक्ला एला घराना व से यह साजे लो वाध्यो जे चे आपना एल वाध्यों ौट्विक पुर्वो थे दुटन ये कल्लाक प्रण आतजी पुरी थाईगे एक लगने वाध्य एक कल्लाक ना वाध्यों जे विध्यार्थी ए त्यान पुर्वक पुरा काई राश कॉमेंट करो ने केटला केटला विध्यार्थियों सरुवा थी अत्यार सुधी एमनियम कंटीनियू जुए जिर्याशे आवा विध्यार्थी ने हवे जहारे पन वाध्याने लगत इस प्रश्न पूछा से तमारों माक्स नहीं जाए फैव यारैंटी को दिल्ली घराना अहां में एक तरीने एनि खयाल गायकी मातेया जानीतू घराना चा अनना स्थापकॉन छे तो गुरुमिया गुलाम हुशेन गुलाम हुशेन आमाथी आग घरानाओ चे न मित्रो एमा यहुँ बनी शके के कोई एक घराना माथी अनेक अलग अलग घरानाओनों पन उद्भव थयो होई अत বੀલ्store नव시 dragons cuarto 16위 कोखले घ्राना जे महाराष्ट मांझे कि आजे झींद त्यों मांटे प्रसिद्ध लूए বए यंत मेरो थिए खयाल गाहСпtsåस्ट मांचे आगे पांगे उपशाखाँ गोखले घराना जे महारास्ट मा चयां चयां महारास्ट मा पची आजे घराना होई शर्मिय। संकड़ा एलू होई छें के दिल्ली घराना जेछे तो एमां मोट्टी मात्रामा सारंगी नो उत्पद जेछे उप्योग थाई अवे हुँ तमने सवाल पूछू के सारंगी जेछे इकेवु वाध्य शे तंतु वाध्य शे आपनु जे सुशीर वाध्य शे अवनाध्य वाध तो तमारों जवबावि शारंगी एकले सौरंगी अन्य स्वारंगी एत तन्तु ह्यां जे हैं अ हाँ तो दिल्ली घराना मां विषेश प्रमान मा सारंगी तंतु वाध्य नु उप्योग था surveys अने प्रसीद्य कलाकार कौन दिल्ली घराना तो तान रस खान अने सिताब खान कौन्छे बई तान रस खान और सिताब खान आगल जहिए तो अजराडा लेके अजरारा घराना तो एना स्थापक छे उस्ताद कल्लू खान अने मिरू खान अने विस्तार कयो तो मैरत उत्तर परदेश उस्ताद कुल्लू खान अने मिरू खान जहिए बन्ने तो एना स्थापक छे एना मुख्य कलाकार पन चे अजराडा घरानाना साथे साथे उस्ताद महमद्दी बक्ष छे उस्ताद शम्मू खान अने आपड़ा माटे शौथी वधारे अगत्यना जो कोई होई तो पंडीत सु सुधिरकुमार सक्से ना यणूसू काम चे तो आ अजराडाग घराना जेम्सर твор上 दो गुजरात नी अंदर काश valeur तो गुजरात मा आगले रहेये मनें दिली घराना छए लखनो घराना छे जैपुर घराना छे महराष्टर माद साखा चया दिली घराना नी अजराड अजराड़ा चे तो ए आपनो एक माक्स आइजे खाली त्यान रैख हुआ इंसर्वकी तो ओके लखनो घराना तो उस्ताद मोदू खान अने बक्षु खान ए लखनो घराना ना स्थापक छे लखनो ना नवाब द्वारा अईया समझ्जू नुरुत्य नी साथे साथे संगीत नुँ आयोजन करवा संयोजन करवा आ घराना नी रचना के लिए नुरुत्य करवा मावेने तक फें यहां थें यहां यहां थें यहां थें यहां ञारो माटे लखनो न नहीं नवाब अगत्यना जो होई तो लच्छू महराज कौन चाहे लच्छू महराज इसी वाई वाजीद हुसेन खाच अफाक हुसेन खाचे सपन चोद्री आउसे हीरेंद्र गांगूली आउसे जहांगीर खान आउसे आब दापन लखनोल घराना साथेज संक्ला आई लाच तो जो शौथ ही वधार महत्वनी बाबत अलखनों घराना नंके रूप फरुखाबाद घरान आये और पोते परिवर्तन करी और जेकाइं अपडेट शैली जाहर थाई अपडेट शैली आई वी यह अपडेट शैली ने प्रतिष्ठाप आई मतलब एस एली नो विकास के रो एनी लईकार युक्त बोलोनी रचना आघराना नी विशेष्टा चैने आघराना घना तंबलावादनक्षेत्रे योगदान आपेलू चैनका भारत ना प्रसिद्ध तबलावाद को याद करो गई प्रसिद्ध तबलावादक याद करो सब जाकीर हुशेन यस अजुएक व्यक्तिया उस याद करो ओके जो हाजी विलायत खान हुसेन अली सबीर खान गुलाम हुसेन नयन घोष अने निखिल गोष पन फ्यामस चैने आपड़े सोधिये शिये पंडीत किशन महराज जे भारत ना प्रसिद्ध तबलावादक अता ये कया घराना ना चैने बनारस कराना पंडीत रा सथापना कई री बनारस कराना नी विशेश्ता सुचै तबलावादन यास एतले कवचू हवे फरूखा बाद घराना तमार तबलामा याद राखवानू छै उचाए शके नीचे नामा थी तबलावादन साथे संक्ला एला जे घराना ओछे एक या कया चै तेमां फरूखा शक्षाबाद घराना भी आवी शके जैसे आपड़े आगल वात कहीदी अन्ये अ बनारस कराना भी आव शके ओप्षहरं न संहां ओपशन धिल्ली घराना फरूखा बात घराना बनार्स घराना लखन घराना नीचे आपटेलों हुई इक अनुन्यक्रe ये डुन ये अने त नहीं तो स्पेशल तबला माते जटू स्पेशल पेला मातो थोड़ू गणू मिक्स अतू बदू बदू अतू लच्छू महाराद लखनो गराना साथ है भाई ओके योगदान शास्त्रिय संगीत मां बनारस्त घरानानू खासू योगदान शे पंडीत शर्दा सहाई पंडीत किशन महाराज पंडीत संता प्रसाद अने गिर्जा देवी गिर्जा देवी जयपूर घराना तो मुहमत अली खाना ना स्थापक्ट है दुरूपद गाई ना कठीन ताल अने जे दूरलब रागो शें ये दूरलब रागो या जयपूर घराना नी विशेस्ताच है भाई जयपूर घराना नी विशेस्ताच है रागपर टंक सुहा सिंदूरा वगेर जयपूर घराना नी धरोहर एं आमा थी कया कया घराना छुटा पड़ेला शे तो एक साइब पटियाला गराना अन्य जैपूर गराना जे आपड़े दिल्ली घराना बनता तां तो दिल्ली घराना माती पण अवद घराना चुटू पड़ेलो ओतु अवद घराना आपड़े भईना दिल्ली घराना माती कईू घराना चुटू भिंडेैं न राम्पूर सहस्वान गराना तो उस्ताध इनायत हुसेन खान जे कई शयली मांटे प्रक्ष्याद छे वही तप्पा अने तराना तपपा तराना आनौ सबंद गाराना साथे चें माँ उत्तर भारत माँ ये संगीतender रामपूर प्रमुख व्यक्ति उस्ताद इनायत हुसेन खान जे पोते स्थापक छे उस्ताद हैदर खान हैदर खान मित्रोग जीपीएस सी एचीवर्स बैच आएचीवर्स बैच नी शरुवात पहली जूनती थाई रही शे पच्चीस तारिक थी 31 स्थी डेमो लेक्चर शे डेमो स्टा आखीती बैदिवस ग्याते डेमोना जो वार्शीक एक वर्ष्नी व्यलेटी वाली बयेच लेशो बंदे मां तमने 50 धकान ंड भिशे एक वरश वाली स्थ सतर अज्यार मां बेवर्स वाली बेच 25,000 मा तमने प्राप्त थाई शे जो लाई बेच मा एडमीशन लेवा मागो तो आपेला नंबर पर तमें संपर्क करी शको शो जो ओफलाइन मा एडमीशन लेवा मागो तो आगामी महिना मा एतले के छठा महिना नी 7 तारीक, 8 तारीक, 9 तारीक, 10 तारीक डेवो लेक्चर्ष सवारेटेवाग गगे ओके एमां फीश चे पिसतालीस अजार रीके पंडेमो पहला फीश पेकर सो तो पार्तरीस अजार सह में सटार्ठ थाई साथ ता रिखे साथी अग्यार मां फीश बर्सो तो 38 500 अग्यार पचिश पर्सो तो पिस्तालिविश पान्चों फिसरेश एनी बेच स्टार्ट थाई चे बार तारीग थी याद रग जो बार तारीक थी ऑई यां पर ओफ़लाइन ना नमबर आपेला चे ओफ्लाइन ग्याएन के नमी गांधीनगर अजिए अई यां पर लाइव ना नमबर आ पेला चे हवे त्यार आपने बे टोपिक तो खत्म कर नहीं खा, हवे थर्ड टोपिक तरब जहिए। चाल, तो हवे एचीवर्स मेच विशे नी अपने बात केरी प्राचीन मूर्ती कड़ा विशे आगणवधी आपने सिंदु सब्यता होई, के पची एना पहलानी वैदिक सब्यता होई, सिंदु सब्यता पचीना आपना जे राजाओनी वन्शावली वाड़ाजे का समय गाड़ा वावे शे, मोर्य वन्सावे चे, अनु मोर्य युगावे शे, आ समय गाड़ानी मूर्ती कड़ा होई, तो एमन विशे आपड़े बेजिक थी लई अने डिटेल मा आजे चर्चा करवानी छे जो ये सव प्रत्थम आवे छे सिंधु कालीन मुर्ती कड़ा हाहा सिंधु सब्यताना लोको आ कला थी परी चित हता मतलब कैक चित तावाइ जे मूर्ती बनाववा नी कड़ाँ शे आ कला थी सिंधु सब्यताना लोको परी चित हता पत्थर, धातू, पकवेली, माटी, अने सील नी बनेली जो आ मणे चे, सिंधु सब्व्यता माथी आपने जे मुर्तियों मले चे, एक्जाम मा तमने पूछाए के बैसेर माँ श्यामा थी आ मुर्तियों जे चे बनेली चे, तो खबर होवी जो ये, साइ पत्थर माथी पन बन पकवेली माटी धरमीन्सके तराकोटा एमाथी पण मुर्थी बनेली छे औरनी सील माथी पण मुर्थी बनेली छे। પોરોરે પૂથી આગત્ય ની મૂર્થી કઈ શે તો એક ડાધી વાળા પુરૂશની મૂર્તી आजे डाधी वाला पुरूष्णी मूर्ती जेशे ने यहने पूरो हितनु पुतलु एक नर्तकी नी मूर्ती अने मात्रु देवी नी मूर्ती जेशे मित्रो जीपीएसी वन्टू नी अंदर जेको एकाई पण कल्चर ना क्वेश्चन पूछाए शे एक क्वेश्चन विश्चे तमारा मगजनी अंदर जो एक मान्यता होए तो ए मान्यता ने हुँ तोड़ी नाखवा मागोशू केवी मान्यता खसाइब केवा केवा विधान प नात्रामा मतलब क्लास वन्टू नी एक्जाम मां पचास माक्स ना प्रश्ण फरज्यात होई शे चारसो माथी पचास माक्स जे छे ए वार्षा ना प्रश्ण होई शे अईया थी 40 जेतला क्वेश्चन जे छे ए डाइरेक्ट ज ओप्टीकल पुछाई शे डाइरेक्ट पा वाड़ा क्वेस्च्यनों बहु ओछा होई शे अन फैक्ट्यूल डेता ज मोटी मात्रा मा पुछाए शे यादराग जो जी पी एसी नी प्रिलीम पास करवा माटे सौथी अगत्यनों अन सौथी इजी पन जी पी एसी नी तैयारी करता विद्यार थी ओने सौथी बोरिंग मा बोरिंग सब्यक्जक्जो कोई लाखतो होई तो ये सांस्क्रूतिक वार्षा बुका कढ नाक वाना सांस्क्रूतिक वार्षा ना अपणे एक हिस्टरी अन्ने एक व्यर्ष आब बधने सब्जेक्ट तो माक्सना सम्झोँ तमने प्री पास करता कोई ना पपा न कोई ना पपाई न रोकी शके तम ने करन के बे सब्जेक्ट मा तमारेफ 80 सब्जेक्ट मा तम खाली पंचाशी या तो सो यहाँ голод यमा पंच्यासी आवे तो 6 मा तो 100 आवेन भई एतला कवर करीन मुख्य दियो बर्सो ये पचाड़ी दियो वार्ता पुरी थाई गए ओके यास मुख्य केंद्र कईू छे सिंधू सभ्यता ना जे मुर्ती कड़ा छे ए मुर्ती कड़ानू मुख्य केंद्र एटले चान हूँ दड़ो कईू छे चान हूँ दड़ो नेक्स्ट अन्य चर्चाओ करिए तो जो पत्थर माथी बनेली मुर्ती ओहय तो ए़ पुजारीनी मुर्ती छे पुरुष नर्तक छे मानव धड मंडी आवेलू छे फक्त धड़थ छे धातु माथी बनेली मुर्ती छे से यस तो एक कास्य नर्त की मली आवेलि छे, आवीर इतना जे छे एक कास्य नर्त की उभेली छे, कासा माथी बने ली छे, फृषब एतलेके बलदर रमकडू मलेलू छे, कासा नो रहोथ मलेलो छे, तेरा कोटा पकावेली माटी माथी बनेली मूर्ती या समात्रु देवीनी मूर्ती अने डोक हलावतु पशु अने शेल खड़ी तो एक जातना पत्थर माथी एक स्रूंगी पशु अने पशुपती नाथ पावेली फशुपती नाथ आतली मूर्तीओ आपडने अलग-अलग तत्वं माथी बनेली मुलि आवेली शेवी पत्थरनी मूर्तिओ मां जोये तो कलानी द्रस्टी ये साउथी उत्कुरुष्ट जोहॉय शिंधू सब्यता नी अंदर तो ए पत्थर नी मूर्ती शेहमा शेन जरूरी नथी अईया थी question पुछाई जरूरी छे कि अई याथी डाइरेक्टर्ज क्वेस्चन पुछाई सिंधू सभ्यतानी मूर्ती कडानो बेन मून नमूनो डाधी वाड़ा पुरुष्णी एटले कि जेने पुरोहितनी पुतला तरीके ओडखवा मावे शे ये मूर्ती नीचे ना माथी कयास थड़े थी प्राप्त थये ली छे क्लियरली आंसरा वेसाइब मोहें जो दड़ो माती वारता पुरी थेगे शुँ जरूर छे या आनि डिटेल माजे ये तो मान्यता ये वी छे कि पुरोहितनी मूर्ती असे अड़ार सेम्टी मीटर उन्चाईश देल खड़ी इतले के सफेद पत्थर माथी या मूर्ती ती बने ली याद राग जो सील खड़ी इतले के सफेद पत्थर क्ये वह आविक हवार शे आपड़े चूनोँत अमे जो पलालेलों चुनों नहीं चुनानों खांगडों चुनानों पत्थर तमें जो जो एक दम वाइट कलर नों हसे अने काचो होशे के वह होशे काचो बस तो आवाज एक सफेद पत्थर माथी आ मुर्ती बनेली शे एनना दाबा खभापर तोण पांदड़ाना आकारनी भात जो वामले शे विशेश्ता मुटा होट शे ओठ मोटा शे डाधी धारी शे मुच वगर्नु शे ने माथा पर पट्टी बांधेली शे अने एनी स्थीती के वी शे ध्यान मुद्रानी स्थीती शे के वी स्थीती शे भई ध्यान मुद्रानी अने इतिहास कारो जे शे या मुर्त नो सबंध देवताओ साथे रहे लोह शे यू माने शे अईया जेतलू में अलग-अलग कलर्थी दर्शावानी कोसिस कहीरी शे एनों मतलब एवो शे के आवस्तु एक्जाम मां पड़ी शके अंजारे पड़े त्यारे महत्वनी साबीत थाई शके क्लियर शे यस नेक्स्ट पुरुष नर्तकनी मूर्ती तो ते हड़पा नामना शहर माथी खंडीत अवस्थामा मली आवे ली शे काला पत्थर माती बने ली शे मस्तक अने हाथ पग वगर्नी आ मूर्ती शे जेमा कमर्थी उपर नो भाग डाबी तरफ नमेलो जणाई आवे शे पहली वस्तु तो खास त्यान दाग जो क्या थी मले ली शे ओके हाँ मस्तक अने हाथ पग वगर्नी मूर्ती शे हाथ अने पग नथी मस्तक नथी जोन मार्शल सु कहे शे तो आ मूर्ती युवा शीव नट्राज नू स्वरूप दर्शावे शे जोन मार्शल आ जोन मार्शल कौन हतो शाइब तो वर्ष उग्णी सो एकविसना वर्ष ए आर्कियोलोजीकल सर्वे ओफ इंडियानों अध्यक्षतों कौन तो यास हडबपानू उत्खनन कारिय जे दयाराम शहानी नामना व्यक्तिय करेलू छे ए दयाराम शहानी हडबपानू खुदकाम करवा वड़ा व्यक्तिय चे पन वास्तविक्तामा आजे संस्थाना अंदर गत एमने खुदकाम करेलू छे ए संस्थाना वड़ा कौन अता तो जॉन मार्शल सर जॉन मार्शल प्लियर शहां यस मनुष्यना धड़नी मूर्थी हड़पा माथी लाल रेताल पत्थर माथी बनेली स्थरने खास पकड़ेन याद राक जो बई मनुष्यना धड़नी मूर्थी पन हड़पा माथी जमलेली शे पुरुष नर्तकनी मूर्थी पन हड़पा माथी जमलेली शे हजु पण एना थी आगण जईये तो डाधी धारी जे पुरोहीत छे एनी मुर्ती क्या थी मलेज सेवी ए मोहें जो दड़ों माथी गळा अने खभाना भाग मा छिद्रो जोवा मलेजहे जेनों उप्योग माथू अने धर साथे जोडवा धतो हतो माथू अने धड़ जे छे एने एक साथे जोडवा माटे उप्योग धतो होतो मनुष्यना धड़नी मूर्ती एसीवाई धातुनी मूर्ती ओजोईये तो हडप्पा काल मा मुख्यत्वे मूर्ती बनाववा माटे कासू अने तामभानो उप्योग करवा माँ तो केम साइब एनू कारण छे मित्रो के लोखंड जे छे ये लोखंड नी शोध थाई नोती सिंधू सभ्यताना लोको लोखंड नामनी धातु थी अजान हता तो लोखंड नी शोध क्यारे थाई साइब तो इश्वीशन पूर्वे पाँच मी सदीना समय गाना आ समय माँ लोखंड हतु हतु खरू पट खबर नोती खबर हती ने अने इतले ज आ समय गाळाने ताम्र यूग अथवा कास्य यूग पन कहवा मा आवे शे द्रवी मीन विधी द्वारा एतले के थातु ने गालान प्रक्रिया द्वारा आ मुर्तियों बंती लिबंगन जे राजस्थान माा आवेलू छे गगर नदीनों की नारोशां एक मिनीट चोटी ऊचा चोटी तो काई नानु यू बगलू आई उसे सौरी बगलू आई तो नानु यू आई काली बंगन जाथी पक्षी बढद ससलू अने कुत्रानी मूर्टी मली आवे लीशे अना काली बंगन क्या उच्छाइब तो राजस्थान मा गगर नदीना किनारा न अविस्थाल चो सिंधू सब्यतानी कुषिक क्रांतीना क्यंद्र साथ्य संक्राएलु कोई स्थड होई तो इस्थड कईू छै काली बंगन ने सिवाई थातुना गाडाना एतलेके बलत गाडाना रमकडा हडप्पा अन्य चान्हु दड़ो माथी पन मलेला चान्हु दड़ो जे सिंधू नदीनो विस्तार पाकिस्ताननों सिंग प्रदेश अन्य लार्खाना जिल मा आवेल छे नर्तकीनी मुर्ती तो ते मोहें जो दड़ो माथी मली आवेली शे मोहें जो दड़ो माथी बे मुर्ती थे याद राग जो एक डाधी वाडा पुरुष्णी मुर्ती एक आ नर्तकीनी मुर्ती जे विश्वनी सौथी जूनी मुर्ती शे आ सवाल पन एक्जाम मां पड़ी शके विश्वनी सवथी जुनी मूर्ती जे पण द्रवी मीन विधी द्वाराज बनावाई शे एनो जमनों हाथ जे चे एक कमर पर शे अन डाबो हाथ ये नीचे लटक तो होई जमनों हाथ कमर पर शे डाबो हाथ नीचे लटक तो होई आन त्रिभंग मुद्रा कहवाई शे कई मुद्रा कहवाई शे त्रिभंग मुद्रा कहवाई शे जो ये जमनों हाथ कमर पर अन डाबो हाथ नीचे लटक तो होई जे त्रिभंग नुरुत्यानी मुद्रा माँ शे महिलानी मुर्ती माँ डाबो हाथ जे नीचे लटकी रहियो शे ए बंगडियों थी घेराये लो शे मतलब बंगडियों पहरेली शे गड़ा मा कोडियों थी वनेलो हार पहरेलो शे अने माथू पाच्छलनी बाजुखें चायेलू अने आखो निचे नी तरफ नमेली शे एने एकजेट आवीरितनी मुद्रा शे पाच्छलन बाच्छलनी त्रिभंग मुद्रा शे मोहें जो दड़ो मांती मली आवेली विश्वनी सवी जुनी मुर्ति मानुमार मावेशे इह नरतकिनी मुर्ती कई मुद्रा दर्शावे छे त्रिभंग मुद्रा दर्शावे छे साइब आत्मा बंगडी शे गड़ामा हार पेरेडों छे माथ वाहे वह जुशे एकना लोडा हेठे छे क्लियरली याद रही जाई डॉक्तर जें बिमारी गणालतावी नक पगमा शाला पड़ेला शे आएक हुँ एंदर गुंशी गई शे नव नव नंबर शे डाबला जेवा शेसमा पेर शे माथाना वाल वया जाचे व्रुषबनी मुर्ती व्रुषबनी मुर्ती व्रुषबनी मुर्ती व्रुषबनी बड़त बड़त मोहें जो दड़ों माथी मले आवी जे कासानी बने ली शे आपन क्या थी मले आवे ली छे मोहें जो दड़ों माथी जो कोई विध्यार थी चोपड लेन बेठा होई ले देखन कारियर शरू होई तो लखतु जावानू मोहें जो दडो माथी आतली आतली वस्तु मड़ी आवेल छे फॉल्डर ज बनाई देवानू छो अपड़ाम फॉल्डर बने उजरूरी कॉम्पीटर माज बने मोहें जो दडो नीचे एरा मारी मारें लखी नाकवाना डाधी पुरुषणी मूर्ती, नर्तकीनी मूर्ती, बलदनी मूर्ती ओके यस गुस्थामा माथू जंबनी तरफ वडेलू जे बलद नी गुसो अवेने अन गरदर नी चारे बाजुशु बांधेलू छे भई, दोरडी बांधेली से औरुडरू गरदनी चारे बाहुशुश आवेल छे मोहें जोदड़ो कासानों रत तो दाइमाबाद माथी चार वस्तु मली आवेल छे जैने दाइमाबाद संग्रह तरीके ओडखवा माँ आवेच्छे तो सिंधु सभ्यताना चार छेडाओ सौथी उत्तरनी जग्या कोई जो होई तो ये जमू कश्मिर मां आवेली मांडा पची सौथी दक्षिन मां जो कोई होई तो ये महाराष्ट्र मां आवेलू डाइमा बाद पुर्व मां जो आवेलू कोई होई तो ये उत्तर प्रदेश मां आवेलू आलम गीर पूर आलम गीर पूर अने पच्छिम मा जो कोई आवेलू होई तो पाकिस्तान ना बलुचिस्तान प्रदेश मा आवेलू सुक्ता जेंडोर प्रदेश ओके यस आजे छे ए चार छेडा ओशे एमा आ डाइमा बाद निया आपड़े वाद करी रिया छिये सुमेलू हाथी पालो गेंडो अने मानश द्वारा चलावातो बे बलद साथे जोडेलो रथ मलिया वेलो शे रथ मलिया अत्यार जे आपड़े एटले एव बनी शक्ये के व ऐड़्यों जोडेला हो इंपाचल ये इत मेचल आवेलू सुआ बढ़ गाड़ू तो फॉर्वील कलता हारी फिलिंगा अवे बलद गाड़ू तो अन्स एखवानू बधू अन्सोक बधा पुरा कर वाना पन्नो आवडतू हूए तो सुद्ट शडईनी भेवानू बागे बलद आथवेगा नहीं रहें किया रेक गामडा विस्तार नी अंदर जाओ कोई खेडूत होई सगा सबन दिनी अंदर तो के वानू बहिए कोखत बलद गाड़ु हो करवा दे आपन बाके आउसे मजा इहो टकानी बात चे आप बधु करवानू लाइफ मा यार अधिकारी बन अने मुरतिव विजेवात करीया अपने तो मुट्डा भञ्सा नी मुरतिव गुजरात अन्य काली बंगन एकले राजयस्थान माति मली आवे शेडूत अई यां थी क्वेशन पुछाइड hopes शब् velसक हि के सुध्ण सभ्यतानी टेरा कोटाने मुर्तियो मां, मुर्टा भाग नी मुर्तियो निचे ना माती कया स्थले ती मली आवेली छे, ओप्षन नमबर एव होई गुजरात, ओप्षन नमबर बी महेंजोदड़ो, ओप्षन नमबर सी कालि बंगान, अप्षन नंबर डी हडपा एम आपील वह एक अने त्रोण बनने एक अने बे एक अने चार बे अने चार आपेला माथी एक पन नहीं मारा विद्यार्थियोन खबर होवी जोई है साइब टेरा कोटा आयू साइब आमां गुजरात ने काली बंगन जावे बीज़े क्यां जवाई नए साइब धातू आईवी हाँ पुरुषनू जेचे डाठी दारी पुरुषनू आयू नर्त कीनू काई आयू चे अने मोहें जो दड़ो आवे साइब बढ़द आयो हाँ मोहें जो दड़ो आवे पुरुष करता स्त्रिवो नी माटी नी मुर्ती हो वधारे प्रमाण मा मली आवे ली छे अने पक्वेली माटी माथी घडेली आकरूती इस जीप्तना ममी ने मलती आवे छे इस जीप्तनी अंदर जे ममी ओ मली आवे छे ने ममी एकले जे काई पन जेते समये राजाना जे श चनाओ बांधेली शे रेडी चैने ओके अ मात्रु देवी नी मुर्ती मात्रु देवी नी मुर्ती साहिप केम जवाब नथी आपता भईव ना आपी शकू जवाब के ब्ये कल्लाक आपने पूरी थवाएवी और हजू कंटिन्यूसली मारे पांच कल्लाक तमने भणावानू छे केतली कल्लाक पांच कल्लाक अवे हुझ जो येवी बधी वातोमान कि इवी रितना ध्याना पू तो तमारी एपनर्जी वेड भाई मारी एंटर्जी वेड भाई जे विद्ध्यार्थि आई या र्यलीटी महा भणवा मा के बैठै ये विध्यार्थिन्यूसली यह पांच करलाग छो करलाग साथ करलाग जे तलो मेरो थोन थाए यह तलो समय गालो उन कंटीन्यूस्ली भणायवाच करो वी जुक्या यादू अहां जरूरी लागे चे त्यां कोमेडी करा हिद दौश हो जेति करिं तम ने थोड़ी कहांसी आवी जय मने थोड़ी कहांसी आ आपड़ों बाक्यों कॉमेंटों नी अंदर ध्याना पियान वातु करवा उन नथी मागतों ओके एटले मेरबानी करिंद कोई एवा कारण वगरना प्रश्णों यहां पर आजे पूछुवा नै आउती काल्थी पूछे लेवा आउती काल्थी मात्रु देवी नी मूर्ती तो टेरा कोटा माथी बनेली मात्रु देवी नी उपासना साथे संक्लाएली मूर्ती शे अन्य मूर्ती मां स्त्रिवो ने कमर पट्टा मां वागना चामडानू कापड याद राग जो कमर पर जे पटो बांदेलो छे एमा वागना चामडानू कापड अन्य गळा मा हार छे अमुक मूर्ती मा खला मा बाळक दर्शावा मा विईु शे क्यλλीक मूर्ती वो एवी मलेली शे कि जे मुर्तियों मा खोडानी अंदर बाड़क सुतेलू छे मात्रुदेवीनी मुर्तिनी बाद चाही छे एक मुर्ति मा महिलाना गर्भ माथी छोड उगतो हो होई तेवु दर्शावियु छे हवे जनरली तमें जोवा जसो ने तो छोड छे ने ए पुर्थवी माथी उगे काड़ोट चे एवु विचारे शे के कि आजे मुर्ति शेने ये धर्थी मातानी मुर्ति हई शके कौनी मुर्थी हई शके धर्ति मातानी एकले जे मुर्थी गर्ब माथी छोड उगे शे ये धर्ती मातानू प्रतिक होवानू मानवामा आवे शे सिंधु सब्यताना लोको सम्रुद्धी औने फळद्रुपता माटे मात्रु देवी नी पुझा करता हता आविधान पड़ी शके खास याद राग जो सिंधु सब्यताना लोको मात्रु देवी नी पुझा शा माते करता तो सम्रुद्धी औने फळद्रुपता माटे क्लियर यास विधान वालो प्रश्ण पूछो ओए तो आमाथी केम पूझे खबर शे निचे आपेला विधानोंने चकासी अन सत्य विधान जनावो विधान नंबर ए मुकेलु होई सिंधू सब्यता माथी मलेली 13 कोटानी मुर्ती मा सौथी वधारे मात्रा मा मुर्ती गुझरात अन काली बंगन माथी मलेली छे विधान नंबर बे डाइमा बाद माथी मल्यावेली मुर्तियों ना संग्रहने डाइमा बाद संग्रह तरीके ओलखवामा आवे शे विधान नंबर त्रण सिंधू सब्यताना लोको सम्रुद्धी औन फर्द्रूपता माटे मात्रू देवीनी पुजा करता हता अन विधान नंबर चार आपेला तमाम सत्य छे तमने खबर पडवी जो यहामा थी कईू सत्य छे कईू सत्य छे हूं जे बुईलो ए त्रण ए त्रण सत्य छे धेट मिंस आपेला तमाम सत्य छे क्लियर डोक हलावता पसुनी मूर्ती डोक हलावता पसुनी मूर्ती मोहें जो दडो माथी आ पसुनी रमकडानी मूर्ती मली आवेली छे अने श्यमा थी बनेली छे भाई तेरा कोटा मा थी मोहें जो दडो नी अंदर वली पाची आ एक मूर्ती ने एड करी दे जो डाधी धारी पूरुषनी मूर्ती तो मोहें जो दडो मा थी हतीज फुरुषब नी मूर्ती तो हतीज कासा नी नर्तकी नी मूर्ती तो हतीज चो जार्थी वधू जेतली मुद्राव मली आवेल छे साइब सेल खड़ी एतले सु तो सफेद पत्थर शेल खड़ी एतले सफेद पत्थर वधू मुद्राव मली आवेल जे सामान्य दिते चौरस छे अने ते स्यमाथी बनेल छे शेल खड़ी माथी महोर बनावा नदीना तलिये थी मली आवेल मुलायम पत्थर नो सौथी वधु मात्रामा उप्योग थतो अन्य जे महरो शे एमा तामबू, सोनू, अकीक, श्रीष्ट वगेरे द्वारा पन महरो बनेली शे जो मुट्टा भागे जे महरो बना मलेली शे ने, ये श्यानी बनेली शे बई, पत्थर नी, अवे तमने ये उपूछे के सिंधू, सब्यतानी महरो बनावा माते कया पत्थर नो उप्योग थतो, तो नदीना तड़ियाना विस्तार मा थी, जे मुलायम पत्थरों मले शे ए पत्थरों, पन जरूरी नथी के पत्थरों नीज महर बने, तामबा नी पन बने, सोना नी पन बने, अकीक नी पन महर बनेली शे अने सिंधू सभ्यतानी जे लिपी शे ए चित्राक्षर शे अने आ लिपी हजू उकेली शकाई न थी ते बन्ने तरफ लखवा मावी शे आ समय गालों कई ओछे कबर शे आध्य आईती हासी की यूग करों समय गालों चे भई आध्य आईती हासी की यूग जे चे ने एनी लिपी मले चे यह सेब लिपी मले चे पना आनी लिपी ने उकेली शकाई चे ना साइब आ लिपी ने उकेली शकाई क्लियर साइग्य वई नेक्स्ट जैए तो आकरूती मां भारतिय पाडों बलद गैंडों वाग भेंस बकरी आथी जणाई चे एक वस्तु याद राग जो जेटली पन आपणने महर मलेली शे ये महर मां कोई पन जग्या पर गाई नी छाप जोवा मलती नथी गाई के जेने आपणे पवित्र पशु मानिये शे एनी छाप क्याई जोवा नथी मलती मानव आकरूती धरावती महर मां पशु पती अने एक शिंगी पशुनी महर उलेखनिय शे लोथल अने मैसो पटे मिया मां थी महर मलता त्यां सुधी व्यापारी उप्योग थतोर से आजे बनने जग्या शे ने लोथल अने मैसो पटे मिया हुँ या टुक मा लखुचू मैसो पटे मिया बनने जग्या ये थी छे ने एक समान महर मलेली शे अवे आनो मतलब सुथा एक बर छे छो भई अत्यारे जे लंडन चे ये लंडन नूँ चलणी नानू तो पाउन्ड चे भारत नूँ चलणी नानू रूपियो शे लंडन मां थी रूपियों नो मले कांके त्यां पाउंड चाले भारत मां थी पाउंड नो मले कांके अईया रूपियों चाले पन जो लंडन मा पन तम्य जावने तमने रूप्यो मली जाए भारत मा तम्य आवन तमने पाउंड मली जाए तो एनो मतलब एवो ख्लियर थाए कि बनने देशों वच्चे व्यापारिक सबंधो छे मली फो कमे लोल शालता होई यक विजा देशंने अविर अवल्फार्ण व् मलेली शे ये वीज महोर क्या थी मलेली शे मोसे मेसोपोटेमिया माथी तो बन्ने देशों वच्चे व्यापारना सबंधो अशे आवात उपर आपड़े खात्री आपिये शिये इतिहास कारों आपिये शे एक स्रिंगी पशू जे छे एक पशू नी महोर तो क्या थी मली आवेल छे साइब हडपा अने मोहें जो दड़ो बन्ने जग्या पर थी आ एक शूंगी पशू नी महोर मली आवेल छे अने आ एक शूंगी प्रशू जे छे ने इए आपड़ी सिंधू संस्कृती नू तो हतूज पण जोडे जोडे ग्रीक अने रॉम्मन स्त्रोत मा पण आ प्राणी नू वर्णन जोवा मले चे विचार जो तमे नॉर्मल वस्तू छे अपड़ू आ सिंधू सभ्यतानू पशू तमें जो रूतिक रोशन नू पेलू मुवी जोई तो मोहें जो दड़ो तो मोहें जो दड़ो नियंदर रूतिक रोशन जारे जारे सपनू के विचारावे ने त्यारे ने आ आ एक शूंगी प्रशू पशू देखाए क्या यानो वर्णन जे छे अन्य देशो माथी पन क्या थी तो ग्रीक अने रोमन्स त्रोत माथी पना प्राणी नू वर्णन मले छे उपर ना भाग मा आठ जेतली संगना ओचे महर उपर छे पशू उपर संगना ना होई लांबी डोग गुच्छादार पूछडी अने गाई ज जे पगमा होई पगनी जे खरी आवे ओके यस आर इतना आर इतना पगनो अंतिम जे भाग वई ने यस आने खरी क्या आवाई आने शुक्या वाई खरी क्या वाई ग्रीक रोमन याद राग जो पशू पतीनी महर महर तो आम तो नी महरे गणाय आपने महें जो दडो माथी माथे शिंगडा वाडो मुकुट ध्यान मुद्रा मा बेठेला होई तेवा पुरूष देवतानी शेल खडी माथी बनेली एक मुर्ती मलेल छे जे चारे तरफ पश अने आ जी, निशे तरफ पण बेहरन छे अने आ महर मा पशू वाने काताई आपने अलुद्र लुस्हा सरे जो पशूपती नी महर केहवाई चे भयाने पशूपती नी महर केहवामा आवे चे डन्छे दोस्तो अवे मोर्य कालीन मुर्ती कड़ा विशे वात करिये मोर्य कालीन मुर्ती बेकल्लाक उपर थाई गियुँशे ओके आपने आ चोथा टोपिक नी शरुवात करिये चोथो टोपिक अने शरुवात मा पण किधुथू अतिया रेपन कवचू जे पन विद्यार थी कल्चर नी अंदर माक्स कवर करवा मागे शे संगीत ना भाद्यो मा थी संगीत घराना मा थी सिंधु सब्यतानी मुर्ती कड़ा मा थी मोर्य कालीन मुर्ती कड़ा मा थी पची भारत नी आदी जन्जातियो मा थी भारत नी प्रादेशिक चित्र कड़ाओ मा थी माक्स ने कवर करवा मागे शे ए आजना लेक्चर ने पूरे पुरो ध्यान पुर्वक निहाल जो संगीत ना वाध्यो पूरा थाई गया चे आपड़ा शरू आतमाच तंतु वाध्य हतू शुशीर वाध्य हतू अवनध्य वाध्य हतू धन वाध्य हतू संगीत साथे संकलाएला घराना ओपन आपने भनीली ता दिल्ली घराना जोया चे अजराडा घराना जोयो लखनो घराना जोयो आपने जैपूर घराना जोयो आवा बदा घराना ओशंगा बाद कराना फरुखा बाद आ घराना जोया पची आपने सिंधू सब्यता साथे संकल प्रादेशिक चित्रकडाओ आउशे वारली चित्रकडा होई पिछवाई चित्रकला होई चित्रकला होई होयी फाड चित्र सैली होयी होई कालि घात चित्र शैली होय , पट्टू चित्र सैली होयी , अवि बति , समझाहिएं से वे अमिए उतमने डौशू कि आतल舌 भणवानुदखे आजे , जेटला भणवावडां दांगें आई जन जाती नो टोपिक आउश है ओके यस हाँ एना पछी बीजा चार पांच टोपिक आउश है मुखवान ने था तू जुकेगा तो नई अज साला याद राग जो मोरियकालीन मुर्ति मा जो ये तो आ समयगाणा मा जहे कोई पण मुर्तिवो मली आवेली छे ये पोलिश करेली छे मतलब एकदम चमकदार मुर्ती हो शे एकदम तो नो क्यवाई पण सिंधु सब्यतानी सापेक्षे सारी ये भी मुर्ती हो शे चमकदार गांधार तेम अज मतुरा अने अम्रावती जेवी विद्या भवनो आ शिल्पकृती माटे महत्वना आता मित्रो आ गांधार जेचे ने जों तमने समझाओ गांधार मतुरा अने अम्रावती आ त्रणे त्रण सुचे खबर शे आ त्रणे त्रणे त्रण उंकई दो तमने मुर्ती कलानी भारतनी अगत्य नी त्रण शेयली वो शे आ त्रणे त्रण सुचे यास त्रण शेयली वो श यह माथी जया गांधार कला आने मथूरा कला जे छाने ये कनिश्कना समय गाला दर्मियाना नो विकास थे येलो छे कनिश्कना राज्यास्रई हेठल विकास तो सहेबा अमरावती कला जे छे ये सुछे तो आंध्र प्रदेस नो जे विस्तार छे ए आंध्र प्रदेस ना विस्तार माँ खास करीने 7 वाहक वंसना राजाना समय गाला दर्मियान एतले के 7 वाहकोना समय गालामा अमरावती शेलीनो विकास थे येलो छे आमाथी येजु गणू दीप माँ पन जवानू आवे पन आपने मुर्ती कला साथे संकला एली शेली वो विशे जारे अभ्यास करीशूने त्यारे 22 लिप मा जई शू आचने आ गांधार ए मिक्सर चे केवी शे मिसर शैली चे एमा भारतिय इफेक्ट पण चे औने प्लस ग्रिक नी इफेक्ट पण चे तमने यह उपुछे के निचे नामा थी मूर्ती कला साथे संक्रा एली संपूर्ण स्वदेशी शैली कई चे त् फ्रदेशना भारतिय नी पण ऐफेक्ट लागे इराक इरांनी ग्रिक विश्तार नो पण मानवा मां आवे छे खास करेने गांधार मां माटी चुना अने लाल पत्थरों नो उप्योग ठतो मथुरा माथी शनी शनी मुर्ती मलेली छे तो यक्षनी मुर्ती ए मोर्य कार्नी होवानू मनाई छे ए सिवाई पटनानी दिगंबर प्रती मां छे पटना जे बिहार मां आवेलू छे जेने जेते सम्मय ये पाटली पुत्रना नामे उळखवा मावतु अने एनी स्थापना हर्यक वंसना राजा 22 सार ना दिकरा कोन ता 22 सार ना दिकरा अजात शत्रू येने केई रिती, नोती केई रि, भले अमुक अमुक बुको मा लखेरू जे, क्लास थ्री नी बुको मा यह उलखेलू होई के अजात चत्रू ये केरी, पण वास्त विक्तामा आपट पातली पुत्रनी स्थापना हर्यक वंचना स्थापक बिंबी सारना दिकरा अजात लिष, कौने करे लिछे, उदाई ने, पची राजगाट नी त्रीमुक यक्षमी मूर्ति, पदमावती नी मूर्ति ग्वालियर मा, पार ख 가까ंनी यक्षमी मूर्ति, धली ओडिस्तानी हाथी नी मूर्ति, दिदार गंज, अने ब्यैस नगर नी यक्षनी नी जे मूर्ति ओ ये मूर्ति ओ कया समय गाडा नी गणवा मा आवे चे वै तो मोर्य समय गाडा नी अगत्य नी मूर्ति ओ गणवा मा आवे चे अने शव प्रथम यक्षेणी ओनो उलेक ज्वापन ने क्यां इंती पण मलतो हो ओई तो शिल्पद्दी कारम नामना तामील ग्रंथ माथी मला चे शिल्पद्दी कारम अमें क्यांक ने क्यांक साम्भडेलू छे सूचे या शिल्पद्दी कारम या स्वार इगट आने धक्षिन भारत नी रामायान मानवामा आवेश शिल्पद्दी कारम याद राग जो मनी मेखलाई ने धक्षिन भारत नूं महाभारत मानवामा आवेश तमने एकजाम मां पूछे सव प्रथम यक्षिनी ओनी यक्षिनी ओजे छे एनो उल्लेक क्या थी आपन ने मलेशे तो शिल्पद्दी कारम नामना ग्रंथ मा थी जे तमील भाषा मां लखाये लोश है ओके यस नेक्स्ट जाहिए मित्रों जीपी एससी एचीवर्स मेच वीशे आपने चर्चा करिये ओके आम तो 25 स्तारिक थी डेमो लेक्चर नी शरुवात थाई गई शे आउती 31 स्तारिक सुधी डेमो लेक्चर चालवाना छे टोटल चवूद डेमो लेक्चर मलेशे तम कितला डेमो भई चवूद रेग्यूलर सवारे आपड़ी आ यूट्यूब चैनल ग्यान लाईव ज तुदि बे डेमो कायम आउसे 31 स्तारिक चार डेमो आउसे आर्थी 10 साड़ादस्ती साड़ाबार बेथी चार अन चार थी छो आरीते डेमो आउसे ओके आपड़ी आ जवर्जस्त लेवल नी टीम छे रनवीजै राव साहेब ना मार्क दर्शन हेठाड प्रकुषी दाहेमा चलीं चनी खाहाइब चाहेब चेह सागर चोर यसमुधी सर छे विसाल सर छे आकाष ब्रम बत च הא मी मेढम चै वाईसाली बाव अधरा मेडम चै ओके वीजै मेहता सोर चै मारोइढ नथी उपन चूंशू अर आपने ठोटा नी जरूर नहीं जरूर। नथी नथी जरूर क् एक वर्षनी बेच लेवी छे यस तो कूल फीश छे मित्र मारा 34,000 पन 50 टकाना डिसकाउंट साथे तने मले छे 70,000 मां साइब नाना बे वर्षनी लेवी छे कोई वांतों नहीं कूल फीश चे 50,000 रूपया अने तने मले छे 25,000 रूपया मां मारू सजेशन लेवा मागे अने लाई बेच चोच लेवी हूं तो सजेशन ओफलाइन नूज करीश ऑफलाइन नूज करीश पन चालो कदाच साइब कैपेबल न होई हमें के साइब गांधी नगर मा आवी आने एक वरस माटे न रही शकीए कईकने कई प्रोब्लेम होई फिनांचियल प्रोब्लेम होई लाई बेच चोच लेवी छे तो बेवर्षनी बेच लेवाई एनू रिजन छे बेवर्षनी बेसमा तारा सिलेबस नू कितली वखत रिविज लेवी पड़ से ना किता बेवर्षनी बेच होई तो आप बेवर्षनी बेच मा तू आराम थी सक्षेस थाइस आराम थी सक्षेस थाइस आलाई बेच नो नमबर शे ओके बट हुँ सजेशन करूचू जे विध्यार्थी नी पांसे समय शे एमनू फेमेली सपोटेर शे के भजू बेत्रण वरस्तू आराम थी तारी करियर माटे हापी शक्षे गांधी नगर जही ने तु तयारी कर अमे तने सपोट करवा माटे तयार छिए तो आवा विध्यार्थी ने सपोट करवा माटे आवा विध्यार्थी ने अधिकारी नी लाइप सुधी पहुचाडवा माटे अमे पन तैयार छिए आओ गांधी नगर अईयां पर ग्यान लाइव ओफलाइन नी फुल्डे बेचनी अंदर जोईन थाओ डेमो लेक्चर क्या रे छे? साइब साथ तारिक, आठ तारिक, नव तारिक अने दस तारिक आउता छठा मैना माँ सवारे आठ वाग्ये डेमो लेक्चर छे साइब अईयां पर फीस केतली छे? फीस तो छे 25,500 पन डेमो पहला जो तमे कंफरम करावो छो तो 35,500 रूपया फीस रह छे साथ तारिक थी 11 तारिक नी वच्चे फीस आपो छो तो 38,500 अने 11,500 फीस आपो छो तो 25,500 रूपया फीस रह छे सेम फैकल्टी छे, बेनीफिट केतलो थशे एक आओ, ओफलाइन बेच नी अंदर जे विद्यार्थी एडमीशन लेशे यहने लाइव बेच फ्री ओप चार्ज मां आपा मां आऊ छे, मतलब विद्यार्थी एक वार ओफलाइन मां बणी शक्या छे कोई पॉण कनफ्यूजन नों सॉल्यूशन त्यां त्यां त्यांज उभा उभा क्लासरूम मां फैकल्टी आपी शक्या छे, फैकल्टी ने प्रशनों तरी करी शको छो तमें बीजी वस्तु, घरे आवी ने तमें विचायरो, रातरे बेठा होई त्यारे, कि आजे जैस्तर वार्सा नमना टोपिक मां जाओ, जे टोपिक भनों चे, टोपिक पर क्लिक करो, जए सरज वार्सों भनाओ शे तमने, रिवीजन थाई यू, ओके, यास, आज बेनिफीट नहीं याँ पर मले शे, आ ओफ्लाइन बेच नो नमबर शे, आ ओफ्लाइन बेच नो नमबर शे, क्लियर शे, नेक्स्ट जाइए, अवे भारत नी पादेशिक चित्रकळाना टोपिक मां जाइए भै, मौस्ट इंपोर्टन्ट, गुजरात सरकार नी कोई पण परिक्षानी अंदर पूछा नारा, चित्रकळाना, प्रादेशिक चित्रकळाना सवालो, आपड़ी PPTT बार ज यह क्यों आए, एतोर शक्य नती भई, शक्यों नती जोई आजी आपने पोस्ट मोटं कर यह प्रादेशिक चित्रकळाना टोपिक नूँँँँँँँँँँशू आजी kita怕 मेली मारी फ्ली चित्रकळा आवे सै अने यह नू नाम से, मधूबनी चित्रकळा कई श्यवाई हाई य Lori मदूबणे चित्रकला या जिस्या ने मदूबणे चित्रकला आइ मिद्रे चित्रकला आंग भासकर देला तोल भगवान रामा साथे संकला बाटाये लीlen सेना साथे संकला है यू छन मे लिप लगण नो समय गालों छें एसमै ये समय गाड़ा थी आ चित्रकणानों उद्भव था ये लोर से साइब क्लास त्री नी परिक्षा मां सवाल पुछाई असंख्यों वक्षत जोड का वो पुछाई शें या थी असंख्यों अन्हवे तो पुछासे अवे तो पेपर इजी आ हुआनाद नथी ये बदो वेम व बनी आ मिथिला चित्रकणा तैयार कोनाद्वारा थाई खबर छे तो जे हुआ शे चयार पर एक धू बनी शज है उतलितली आम्धिला चित्रकणा द्यार स पूछे ऑणसिए तमने एगजाम नी अंदर पुछुा मावे कि मधूबनी चित्रकडा जे छे ये कया शहर ना विस्तार नी महिलाओ द्वारा तैयार थाए पची विज्यार चो लखी ना मिथीला नी महिला द्वारा नई मधूबनी पोतेज शहर छे वई जन्म लगन अने तहवार जेवा सुब प्रसंगों ने चित्रित करेचे चित्र मां क्या ये पन जग्या छोडवा मां आवोती नथी आखे आखू चित्र के वो आई शे भर्चक वैं जोह लियो अन्यां क्या तमने आ चित्रों नी यंदर जग्या नहीं देखाई यस आ मधुबनी चित्रकला नोज फोटो शे आको आपड़े गम्मे तियां थी उठावीन फोटो नथी मुकी दितो अई यां क्या ही तमने जग्याने जो अमले आखु भर्चक चित्र शे आ मधुबनी चित्रकला नी लाक्षन इकताओ शे याद राग जो विस्तार कयो तो सा बिहार मधुबनी पोते शहेर शे एनी आसपास नी महिलाववा चित्र तैयार करेने एतले आने मधुबनी चित्रकला क्यावाई वास्तविक्तामानु नाम चे मिथिला चित्रकला कै चित्रकला मिथिला चित्रकला शुब प्रसंगो ये आ चित्रित करवामा आवे शे मधु बनी चित्रकळाना मूर जेछे ए रामायन कालीन छे शिता अने रामना लग्न प्रसंगे राजा जनके लोकोने चित्रो दोर्वानु कहेलू अने त्यार थी आ चित्र दोर्वामा आवेशे महाराजा जनके आदेशापेलो प्गवान रामनी जारे अयोध्याथी जानावती थी शिता माताने परणवान माटे त्यार जनक राजा या आदेशा पेलो के मारा विस्तार ना तमाम लोको जेछेए इसारी शारी रंगोड़ियों शारा सारा चित्रो दोरो अने विस्तार ना लोको ये चित्रो दुईरा त्यार थी या चित्रो फ्यमस थया सु आव्यामा तो सुर्य, चंद्र, तुलशी ना चित्रो जोवा मले बेवडी पंक्ती ना किनारा, घहरा रंगो नो प्रियोग, पुष्पभात अने मुख मुद्रा या चित्र कळानी विशेश्ता हती गाई नू छान अने माती ना लेप करी, तेना पर चोखानी लुगदी अने वनस्पती ना रंगो नो पन उप्योग करवा मा आउतो जरूरी न थी क्या चित्र कापड उपर थतु भई, आ चित्र जमीन उपर पण, यह सईयां पर खास यादराग जो मधू बनी चित्र जे छे, यह जमीन उपर पण दोरवा मा आवे, यह कापड उपर पण दोरवा मा, कापड ने यो, कापड ओके प्रकृतिक रंग माटे पीला रंग माटे हल्दर अपड़े जने हल्दर कहिए न सब जीमा साक माना खिये लाल रंग माटे कुसुम ना फूल लिला रंग माटे व्रुक्ष ना पांदडा सफेद रंग माटे चोखा ना लोट नो उप्योग करवा मावतो बहु मस्त्री एक्जाम नियंदर पुछाई मधू बनी चित्रकला मा प्राकृतिक रंग माटे नीचे ना माथी कया कया द्रव्यों नो उप्योग करवा मावे वाइट रंग पुरुवो छे तो चोखा नो रंग लेलियो ग्रीन कलर पुरुवो छे तो व्रुक्ष ना पांदडावो लेल तो यलो कलर पुरुवो छे तो हड़ा लेलियो अन लाल रंग पुरुवो छे तो कुसुम ना पुलडाव लेलियो बहुवी जी छे विस्तार याद राखो एनु मूल याद राखो एनिकाएक अगत्य नी बाबतो हयावी तो याद राखो जमीन उपर चोखानी लुग्दी अने वनस्पती रंगो नो उप्योग थातो गाई ना चान थी लेप करवा मा आउतो रामायन साथे संक्लायेल छे मूल बिहार नो मिथीला विस्तार जे मधु बनी शहर नी आसपास निस्त्री वो आउ याद राखो पूरी थाइगे मधु बनी यार पूरी थाइगे ये त्रोन स्वरूपे जो आमना वाद केरी एक भीत चित्र भूमी चित्र अने पट चित्र धार्मिक प्रसंगे भीत चित्रों नो उप्योग थाई अने घर ना आगणामा जे दोरवा मा आवे येन भूमी चित्र क्यावाई साइब अईया कई समझाणू नहीं तमने समझाओ दिवाली ना दिवसे तमे जे रंगोली दोरो छो ने घर ना आंगणानी अंदर ए रंगोली सुछे तो साइब ए भूमी चित्र छे कई चित्र छे ये भूमी चित्र छे यस वेरी गुड हवे बिजी वस्तु समझाओ तमारा घर नी अंदर लगन प्रसंग होई तो तमे दिवाल उपर गणेश जीनी स्थापना करो छो गणेश चिनू चित्र दूरो छो तो आगणेश जी जे चे ई कई चित्र थयू तो साइब ये भीत चित्र थयू कई थयू भई भीत चित्र थयू अवे समझाए गिए शूभ प्रसंग दरम्यान जे चित्र दोर्वा मा आवे ये भीत चित्र होई कया होई भीत चित्र यास अने तहवार दरम्यान जे चित्र दोर्वा मा आवे ए मोटा भागे कया चित्र होई भूमी चीत्र होएय कि अपँपर दोर्वा मार्या दुब हुय को ब्रोमी ओपर क्यारे दुब घ्रम ए ठीसाफार तेगों दिवाली के तेःवार धर स्टा ना के वाई कंटा सेंग्या लगन दरवर हैं नो आवे लगन दरवर हैं तो बापा वहां पांगी नाखे अन्य जुनू बईरू मारे या लग थी अम बदी छिस्टमा वे हमजवानी बदू दया दाळ में कुछ काडा है दया के बापू दाळ में काडा नहीं है दाळ पूरी काडी है चालो डं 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 ओके प्रट्टू चित्रों जेचे एए वस्त्र पर वासनी सली द्वारा दोर्वा माने होट प्रटू चित्र कर्टू अधर होपर या द्रहं चित्रकार तो बुवाघ्मी भाती दयाल गंगा द्री सितादिवी और आजये मधु बनी हुर्ब्राप्त थोचे वरी ग्राफेकल इंडिकेशन जी आई टेग प्राप्त थोचे बिहार नी कई चित्रकला ने हम्छि आई टेग प्राप्त था यह लोच तो सब्सक्राइ नयुकला नियुक्त छित्रकला अम्हार आद राखवा माट बिभार नि महिलाव नाम नी पाचळ मोड़े भागे देवी लागे पाती दयाल देवी झे में गंगा देवी छे ता देवी छे नाम याद नहीं राखवा खाली देवी याद राखले तो इतारो माक्स आउसा है क्लियर नेक्स्ट जहिए भई पट्टू चित्र तो ए उडिस्सा नी परम परागत चित्रकारी शा पट्टू चित्र पट्टू चित्र शाना उपर दोर्वा मावे भई कापड उपर याद राखो नारियल नी बलेली काचली ना रंगो अने काजल जेवा पदार्थोनों अईया पर उपयोग थाई चे जो आपट्टू चित्र शा है अपट्टू चित्र शे पट्ट चित्र में अमना जापड़े वाद केरी ने भई अमना जापड़े वाद केरी ओके भीत चित्रोनी वाद केरी दिवाल चित्रोनी वाद केरी पट्ट चित्रो त्रोन प्रकारना चित्रो तो पट्ट चित्र कापड उपर होई दिवाल चित् चीतर चीतर नी प्रुष्ठ भूमी पांदड़ा पुस्पो थी अलंकृत थाई छॉ एनि विशाई वस्तूसु छे तो ओडिस्साने याद करो तो जगन्नाथ भगवान होई वेश्नव संप्रदाई होई शक्ती और शीव पर आधारित छे और एनू अगत्यनू जानितू केंद्र हो होई तो रगुराम पूर छे कई उछे रगुराम ताड पत्र पर तैयार करेल चित्र ने ताला पत्र चित्र तरीके ओडखवामा आवे शे आ नव येक याद राखीले जो ताला पत्र चित्र सहब अमें क्लास्थ्री नी तैयारी करिये तो अमने आ पूछाए हा पूछाए पूछाए मधू बनी चित्रकला पत्टू चित्रकला फाड चित्र शयली अने कालिघाट चित्र शयली अईया तमने आपी दिदा छे राजस्थान पच्छीम बंगाल ओडिश्या बिहार सब्सक्राइब responsors क्लास ट्रिनों भीर जो शवाले इन्या थियावे क्यों कम समंटमें सम्क्राइविचलक टेंबेस आखेट व सबस्केमें आखेटें। वगढ nosटब खिर्णक आर खलर्एकलें इसे सब्सक्राइब दोबनाहिं। खबर होवी जो यह बिहार नी वह तो मधुबनी होई पन ओडिश्या नी होई तो पटू होई कई होई पटू होई आनी जी आई तेक प्राप्त थियो पटूवा ए बबुवा तो पच्छीम बंगाड बबुवा बोली गयो एटले वार्ता पूरी थाई गये कई होई पच्छीम बंगाड ना मिदनापूर खाते लगभग एक हजार वर्ष पुरानी आचित्र कडा छे मंगल काविय औने देव देवतानी वार्ताओनू तेमा वर्णंग छे तेने कापड और कागड बन्ने उपर दोरी शकाई बन्ने उपर दोरी शकाई शरुआतना समय माजे छे ये राजनेतिक और सामाजिक मुद्धानी तीका करवा माटे उप्योग एनो थतो तो समझीले जो हावस्तु ने तमें न्यूस्पेपर जो वाजता होई ने तो न्यूस्पेपर नी अंदर घणा बधा काटून आवे राजनेतिक बाबतों के सामाजिक बाबतों नी तीका करता काटून काटून ने जोईयत खबर पड़ी जै काटून कौनी तीका करे शे ओके आवा काटून आवे बस सामाजिक और राजनेतिक बाबतों नी टिका करवा माटे निचेना माथी कई प्रादेशिक चित्रकला उपयोग थतो तो बबुआ नै पटुआ कई पटुआ चित्रकला जे पच्छीम मंगाल नीचे सौथी वदार्य अगत्यानी बाबती आद राखीले जो बै पटुआ चित्रकला तो कालीघाट पच्छीम मंगाल नीचे कोलकातानो जे कालीघाट विस्तार शेक जे कालीघाट विस्तार थीयोग कोलकाता काया रज्य áमा अवेलू छे तो पच्छीम मंगाल माँ वाचरडाना अने खिसकोली ना वाड माथी बनेला ब्रश्न उप्योग करी जल चित्रों बनावा मावेचे खिसकोली ना वाड खिसकोली ना वाड नॉर्मल विचार करो तमें अगत्यनी बाबत थाया अपड़ा माटे काली घात चित्रकला जेचे मा वाचरडाना अने खिसकोली ना वाड ना ब्रश्न उप्योग करी जल चित्रों बनावा मावे देवी दिवताना चित्रों बनावा मावता काली घात नी चित्रशैली ने ते समय नी बंगाली तीनु दरपण क्या हवाई शे हाँ निचे नामा थी कई चित्रशैली ने बंगाली चित्रशैली नु दरपण एवा नाम थी ओडखवा मा आवे तो काली घाट अईया याद शू राखवानू छे साइब एक तो आनू राज्य याद राखीलियो एक तो वाचरणू याद रा चित्रशैली चमनाा मा आवे आट लू याद राखव़ीलियो आटलू कलम कारीने आपने बंगीए यज पैम पॉरी पीलियों मन्तरस लएगी छें कर्णके घन्टीन्यूसली एक कल लाक था हिन त्यार में पानी पीद्थू लास्ट एक कल लाक था हिने त्यार में पानी पीद्थू अभी महां पाछवू पाणी पीवरू तो यह दोड़ कर लागती कंटीनिव भनावरू से यहां खुटी जू है राम एक मिनिटो दोस्तों खली कई दव पानी भरवानू रुपेज भाई ओके अब दीदो बंभो बाटलो अवी परिनाम से लापने पीशु ओके कलम कारी चित्रकला नाम थीनच खबर पड़ी जाए शेना द्वारा तैयार करवा मावेशे वै कलम द्वारा अने खास करीने कया राज्य साथे संकलाएली छे तो आंध्र प्रदेश राज्य साथे संकलाएली आचित्रकला शे अंध्र प्रदेश राज्य साथे संकलाएली छे सुत्राव वस्त्रपर बनावा मां आवे वास्थी रेखादोरी तेमा वनस्पती जन्य रंगों जे छे इवनस्पती जन्य रंगों ने पुर्वा मां आवे छे अउँ पाचो थोड़ो एक डूर्ज मार लोगा विद्ध्यार्थी साथे वातत नती करतों चालों एक ओकत जेटला विद्ध्यार्थीं यांचे बद्धा कॉमेट करें जन्य आओ समझ पड़ेशन भै मज़ा आवे छेन कंटीन्यू भणवानी जीपी एसी मां उज रहे से बैए जीपी एसी मां कंटीन्यू भणवानू जरहे से त्यांके अधीकारी भणवानू जबाई मुकवान थड़ू ओया मां चालो एक और कॉमेट करीन जनाई दियो मज़ा आवे से बद्धाने आएकोखत शेयर करी दियो शेशनने चालो जबर जस्त्रीते शेयर करी दियो व्यू मने ओचा पड़े से बैए तबने जे लागतु होई पर मने ओचा पड़े से आपड़ी चै कि एतो आधनवी शे काल थोड़ी असे डंको वगाडवानों जाखा गुज्रात माँ आपड़ो गोल को शेको क्लियर लिको गुज्रात ना विद्ध्यार्थी ने UPSC नी तैयारी करवा माटे दिल्ली न जवु पड़े दिल्ली नी एकाड़मी नी अंदर न जवु पड़े ख्याली ज्यान लाइव मा आवी जाए ये विद्ध्यार्थी ने UPSC लेवलनु टॉटली गाइडनस तॉटली अभ्यास एया थी प्राप्त थाई जाए आ आपड़ो गोल छे अन ए विद्ध्यार्थी UPSC पास्ट पन करे आ आपड़ो गोल छे अन आ लेवल सुधिया आप कि अंध्र आंध्र प्रद्यश ना स्रीकला हस्ती अनियर मचली पत्त्र नम चे न आंध्र प्रदेश मा आँ चित्रकळा ने वर्था पाणी ओवा नाम्ति ओलखवा माले शया कि आलग्नां वह पट्टा थी शनगारवा मा आवे छे मतलब आ जे कलमकारी चित्रकला आजे छे एक पड़ी चित्रकला जे कापड उपर थे येली होई एक आपड़ ना पट्टा थी मंदिरो ना गर्भगरूह ने शनगारवा मा आवे पेली पिछवाई कड़ा नू तम्हें नाम साइं बढ़ूँव से बस तो पिछवाई कड़ा माँ पन आवूज छे आवूज छे वारली चित्रकड़ा क्या नी छे तो खबर शाने गुजरात अने महाराष्ट्र नो जे विस्ता मा रहता सई जाती ना लोको दोरे शेया कई जाती ना लोको साई आ वारली चित्रकड़ाने लगता चित्रो आपनने भीम बेटकानी गुफा मा थी पन मलेला छे मा पहुमीतिक आकारोनो उप्योग करी अने चित्र दोरुआ मा वेचे पहुमीतिक आकारो एटले जो राइया परा आ वारली चित्रकड़ा छे देखाईशे देखाईशे वारली गुजरात नी अंदर खास करीने डांग जिल्लाना आदिवासियो जे छे या चित्रने दोरे छे एक मिनिटों आउँ छो मित्र एक कज मिनिट मुँँ बार्ग्योतों जिगर्षर नो लेक्चर सरूछे जिगर्षर एकदम आवेशमा आवी गया एक क्यावा माते थोड़ाक तादा पड़ो विद्यार्थियों ने यक्चूली भणावी रहियो ओके यूट्यूब मां लेक्चर हो एक को गावी गया ओए न मुग नंगो आई जे यूट्यूब आपड़े एं यहां चांती है निया आई गया आई शेकोई हरियाली देवी, पंचसीर देवी औने मार्ग दर्शक तरीके क्षेत्र पाल देवतानो समावेश करवामा आवेश्यूब क्षेत्र पाल, यादराग जो, आ बधा देवी देवताओ छे, आ दिवासी जे समूदाई शे जे समूदाई आ देवी देवताओने मानी अने आचित्र ने दोरे शे तो कंसारी देवी हरियाली डेवी, पंचसीर देवी औने यहना मार्ग दर्शक तरीके ಈવાર્રલી શવાલ પુછી શકે વારલી ચિત્રશયલીની અંદર માર્ક દરશક કરીકે કયા દેવતા હોય શે तो क्षेत्रपाळ देवता कजा होई छे क्षेत्रपाळ देवता दक्षीन गुजरात ना कुंकना लोको पच्वी ना चित्रो ये वारली चित्रकणाना नामे प्रख्यात करिया छे બજ્વી ચિત્રો છે શે અને કહય નામ્થી પ્રખ્યાત કહે રાજે क्लियर थाइग्यू वारली नेक्स्ट महाराष्ट मां माशे कॉम जो गुजरात मां जोईए लखी दवईए शोट मां गुजरात मां जोईए तो कॉन आउशे सै जाती ना लोको खास करी ने डांग नो विश्तार कुंकना जाती ना लोको जे पचवी चित्रकडा दूरता ता एम ने एने वारली तरीके फ्यमस केई रा अने जो महाराष्ट्र मां जेए महाराष्ट्र मां जेए तो महाराष्ट्र नी अंदर आ माशे कॉम्यूनिटी जे छे ए फ्यमस छे जिव्या शोमा माशे जिव्या शौमा माशे याद राग जो दोस्तों याद राक जो एक लिया पछी पिछवाई चित्र शे कडानी वात करिये हकीकते पिछवाई सुछे खबर शे जे स्रिनात जी जे चने श्रिनाज जी श्रिनाज जी भगवान नी पाचल जो तमने आज पड़ो देखाई शन यस ये पड़ो ये पिछवाई चित्रकडानों बनेलो पड़ो शन अन्स्पेशल त्याज आनों उप्योग थाई शन त्याथी ज आज चे इस समग्र विश्वमा नामना पन धरावे शन जो ये वैश्नव संप्रदाई साथे कोई संप्रदाई कोई धार्मिक संप्रदाई साथे संक्लाएली चित्रशैली होई तो आपड़े भणवामा आजे पेल्ली आ चित्रशैली आई भी के साइब जे वैश्नव संप्रदाई साथे संक्लाएली शे भगवान स्रीकृष्ण नी मुर्ती नी पाछल प्रुष्थ भूमी तरीके त्यानों उप्योग करवा मावेच जो पाछल ना पड़दानी मेतमने वाद कई दी च्यात पाछल जहारे y नो अर्थ ठाई चे लटकवु मतलब 5 पाछलनी तरफ जे लटकी रही शे येप पिछवाय केवायचे शुक आवायचे पिछवाय आऊ तम खोई दी विचायरूना होई पण आवु होई विचायरूना होई पण आवु होई वेश्णव संप्रदाईनी तोटल कितली बेठाको चे भारतमावी 64 जेतली बेठाको चे कुरुष्णनी गायो गोपी साथेनी राज्तिला नागदमन जन्माष्टमी दिवाली वगेरे पिछवाई कडामा निरुपवामा आवे चे अन मुख्य केंद्र राजस्थाननु स्र नाथ द्वारा जे छे एन गणवामा आवे चै अमधावाद केलिको म्यूज्यम iences खाते पन पिछवाई चित्रकळा मुखवामा आवेली शे याद राखवा जी भढवत छ्य से गुजरात नी अंदर पिछवाई सित्रकणा जी से बी राज मांग करेम तोब केले से आवेल केल्ट पिछवाई सित्रकणा राख है लीली मूले नू केंद्र कई उशाय तो राजस्थान नू स्रीनाथ द्वारा न्याज स्रीनाथ जी बिराज मांचे ने एनी पाचल पीछ एटले पाचल ने वाई एटले लटकावू ओके नेक्स्ट जेए रोगन एक दिलनी वाद कऊ आना जेवी चित्रकडा में क्याई नजोई आजे चित्रकडाश आनी दोर्वानी जे पद्धती शे आनी अंदर जे एकाग्रता होवे जोई ये के तमारा थी जो एक नानी येवी मिश्टेक पड़े तो आखे आखु चित्र तमारू फैल थाई जाए काईके आमा काईदे सर रिते जेचे नी प्रवाही रंबर जेवी प्रवाही नो उप्योग थाए कदाच कोई कलर्ण उप्योग थाटो होई कदाच चौक न उप्योग थाटो होई कदाच वनसपती जन्य रंगोन उप्योग थाटो होई तमारा थी कलर मिष्टेक मां आम तेम थाई जाई ब्रस थोड़ू हलन चलन थाई जाई तो त्याँ थी तमें जेछेई कोई भी रिते एने सारू करी शको पण अईया जो मिष्टेक था आई तो आज सक्य बने नहीं कि आ चित्रने सुधारी शकाई कच्छनू फेमस छे रोगनाट क्यानू छे आप बने कई रितना ए जो ये वार्निश के तैली इवो आनो अर्थ थाई शे वार्निश के तैली पाकिस्तान थी आवेली जे मुस्लिम प्रजा छे जे खास करी ने आपड़ा कच्छ विस्तार नी अंदर रोकाया जेडी भारत पा पाकिस्तान आजाद थियूने भारत अने पाकिस्तान अलग पेडा ओके यस तो पाकिस्तान मा थी जे मुस्लिम कमिनिटी ना लोको भारत मा आई ग्या गमर पाकिस्तान मा ने रिवो मरत भारत मा रेवुशे ओके ये लोको आ कडाने अईया पर लेने आवेला अने गुजरा ना कछ मास थाई थ्या एरंडिया ना तेल मा बे दिवस उकाल या बाद तेमा वनस पतिक कलर उमेरवामा आवे शे तातु ब्लोक सीवाई तेने फ्री हैंड शेयली पण कहवामा आवे शे भारतमा खास करीने कच विस्तार मा जोवा मले अने खत्री मुस्लिम परिवार जे छे इरोगन चित्रकळा माटे जानी तो शे अने सवथी महत्वनी वात आ जे खत्री परिवार रोगन चित्रकळा साथे संकळा एलो शे ओके यस एमा थी एक कोईक बेन छे जे बेन आपणा विध्यार थी पण शे अनि ए बेने आपनने युँ किदेलू शे के साइब आपगा म जी पी एसी नी क्लास्त्री सुपर क्लास्त्री नी जे परिक्षा आवे छे डिवा यसो एस्टी आई डेप्यूटी मां ब्लादार सेब ए परिक्षा मां उपास थाईस एतले ज्यान एकेडमी ने हुँ रोगन आट नुँ चित्र भेत आपवा माटे आवानी छु ओके और एबेन बहु मेहनत सारी एवी करेश है एबेन पास पन स्वय शोट का थवाना चे बहु सारी एवी वाद छे पाटन नी अंदर स्वरी आपड़ा जे पाटन नी अंदर पटोडा बनावता जे सालवी परिवार जे छे यह मां जी आपड़ो कोई कोंटेक ने थ्यो कोई बराक ओबा माने रोगन आटनी भेट नरेंद्र मोधी साइबे आपेली नरेंद्र मोधी साइबे आपेली त्यार्थी रोगनाट फ्यामस्तियू त्यार्थी रोगनाट फ्यामस्तियू कामणगारी चित्रकला तो कामणगारी ये भीत चित्रों मां रामायन अने कृष्ण लिलाना द्रश्यों साथे दिवाल उपर पन चितरवामा आवता कच मा नवा घर मा ज्या सुधी चित्रों दोरवामा न आवे त्या सुधी गुरुह प्रवेश न करी शकाई याद राग जो मतलबा कामण गारी चित्रकळा जे छे एपन क्या नीशे भई कच्छ नीशे एपन क्या नीशे कच्छ नीशे है के जुम्मा इब्राहिम द्वारा आईना महलना कोडिडोर ने नाग पंच मी स्क्रॉल दोरवामा आएवो कच जिल्ला मा भीत चित्रों अने पोथी चित्रों ने कामांगर शैली तरीके ओड़कवामा आवे तेरा जे छे आ तेरा सू छे कबर शे एक जागीर शे बहुं मोटी जेते समयन तमे सूर सीजी तखत सीजी गोहिल ने वड़को छो ने यास तो ये सूर सीजी तखत सीजी गोहिल जे छे एनू सासर यूँचे तेरा एना दर्बार गढमा रामायाना धरित चित्रों अंजार मां MC मुनुरों महल लाला मनुभाई रामयानु घर कालुभाई वागेलाना घरनी अंदर आजे चित्रकला छे ए चित्रकला जोवा मले चे कामणगारी चित्रकला पिथोरा पिथोरा जे चे याम तो एक भगवान छे राठवा आदिवासियो एने भगवान तरीके माने चे छोटा उदेपूर जिल्लामा खास चोवा मले राठवा आदिवासियो द्वारा चित्र बनावा मां आवे अने पिथोरा ए मुख्यत वे धार्मिक बाबतोनु सुचन करे चे मैं तमने अमना कीदूने राठवा आदिवासियो पताना भगवान माने चे अने आदिवासियो द्वासियो एने पताना सिलेक्टेड विश्तार मा तमने उपुछे राठवा क्या तो वडोद्रानी बाजु माझ तमने जो आमाडे वडोद्रा छोटा उदे पूरे पत्ता माँ ओके अने वासनी दिवाल पर धोल करीने तेने दुरवामा आवेचे धोल एतले वासनी दिवाल जे छेने रंगवामा आवे सफेद कलर्ती अने निया चित्र दोराई सावरा चित्रकडा तो ओडिस्सामा जोवा मलती आ चित्रकडा ए सावरा जनजाती द्वारा बनावा मा आवे तेमा भवमितिक आकार नो उप्योग मोट्टा पाये करवा मा आवे इया जो इलियो भवमितिक आकार बहुमितिक आकार अमने जोवा न थी मलतो अईया जुओ जे पन चित्रों दोरेला छा ने ये चित्रों मा चोरस, त्रिकोन, गोड एवी बाबतनों उप्योग थे फोर एकजामपल मानस दोरो होई न आ चित्रों नी अंदर तो क्याम दोरा एव उटम नेकव उटम नेकव उटम नेकव आ चित्रों नी अंदर जो आर इतना मानस दोरेलो शा तो आकार के वो थियो भोमीतिक आकार थियो गोडा कार छे त्रिकोन छे समझाई शे ने सौरा ना प्रथम देवता इडिटल ने समर्पित होवानू के हवाई चे आजे चित्रकडा चे सौरा चित्रकडा एक या देवता ने समर्पित चे तो इडिटल अने ते वारली चित्रकडा ने मलती आवे चे कई आधारित मलती आवे चे साहिब तो वारली चित्रकला आजे छे ने एपण भवमितिक भात अच्छे वारली मा पण भवमितिक भात नोज पुषकण मात्रामा उपयोग थाई छे मंजूर्शा बिहार ना भागलपूर शहेर साथे से बिहार नी बीजी चित्रकला आई वी एक तो आपने आगल जे छे ये मधूबनी जोई ग्या मिति लानी ओके हां साप नी आक्रूती होवा थी तेने नाग के सर्प चित्रकला तरीके पन लुडखवा मा आवे छे आँग महाजन पद साथे संकलायीली होवा थी तेने अंगी का कला तरीके पण उडखवा मावेचे आपड़ा भारतनी अंदर जे छे ए इस्वीशन पुर्वे लग दसमी सदी आजु बाजु शोल जेतला महाजन पदो अता उत्तर वैदिक कालमा केतला हाता सोल जेतला महाजन पदो अनि एमानू एक महाजन पद एतले अंग तो अंग महाजन पद साथे संक्लाएली होवा थी एने कई कड़ा केहवा मावेचे अंगी कपुछी ले हाँ निचे नामा थी जेछे एक कई प्रादेशिक चित्रकडा ने अंगी का कड़ा तरीके पण उडखवा मावे तो मन्जु शाकें कान के मन्जु बेन जेछे इए अंग महाजन पद ना हता आ कागड अने शननी थेली पर चित्रो दुरुआ मा आवेचे पची चैरियाल चित्रकडा ए तेलंगाना राज्यनी चित्रकडा चे हिंदू महाकाव्य अने पवराणिक कथा पराधारित 2007 मा जी आई टेग तरीके मान्यता पपन ज्यारे मान्यता अपाणी ने त्यारे तो आ तेलंगाना नहीं वही ने अंध्रप्रदेशा से कारण के तेलंगाना राज्य तो 2004 मा अलग पेड़ू क्यारे अलग पेड़ू सब जी आई टेग कोने आपकाब कोई एक इवी बाबत के जे ते विस्तार पूर्ती सिमीत छे औने विस्तार नी अंदर ज एनो खासो योवो विकास थयो शे और टकावी राखवा माटे यहने जी आई टेग आपका मावे दस वरस माटे जी आई टेग मळे ओके यह स्चेरियाल चित्रकडा तेलंगाना फड़ फाड़ पन कई शको तोमे फाड़ पन कई शको तो राजस्थान मा जोवा मळे छे फड़ नामना कापड़ ना टुकड़ा पर दोर्वा मावे देव नारा नायन नी फड़ पाबु जी नी फड़ रामदेव जी नी फड़ वगेरे प्रक्यात फड़ कड़ा आवो शे मतलब फड नामनू कापड़ शे अने एना उपर चित्रदोर वा मावे for example फड नामना कापड उपर रामदेव जी नू चित्रदोर आई तो एने रामदेव जी फड़ क्या भॉड नामना कापड ऊपर नारायन भगवाननों चित्रदोर आईतो नारायन नी फड़ क्या बाबुजी नी फड़ क्या वाई समझाई छण तो फाड चित्रकड चेली जे छे इक्यानी प्रादेशिक छे राजस्थान नी छे नेक्स्ट पैटकर चित्रकड पैटकर तो ये पूर्व भारत ना शेत्रो मा जोवा मले छे आपड़ा अपड़े जेने सेवन सिस्टर प्रदेश कईये छिए अरुनाचल प्रदेश, नागालेंड, मनिपूर, मिजोरम, त्रिपूरा, मेघाले, आसाम, आटलू सेवन सिस्टर मा आवे सिक्कीम ना आवे आजे सेवन सिस्टर नो विस्तार शे ए सिवाई पन बहार ना विस्तार मा मृत्यू पछी जीवन जेचे मानवनू एनू शू थाई शे ते मुख्य विशाई वस्तु तरीके अईया पर प्रदर्शीत करवा मा आवे शे बहु समझ्यो होबे सारीरीते आ एक मात्र येवी चित्र शैली शे के जे मानस ना मृत्यू पछी जेचे आत्मानू शू थाई शे ने एना विश्या चित्रोना भाव थी दर्शावा मा आवे शे इया समझावा मा आवे शे एक्जाम मा पुछाई शके मृत्यू पछी मानव जीवन नू शू थाई शे तेवो भाव दर्शावतू चित्र निचेना मा थी कई प्रादेशिक चित्रकळा मा जोवा मले शे तो खबर होवी जोई ये साई पैटकर चित्रकळा जारखंड पच्छी मंगाल अने ओडी साना विस्तार मा पण जोवा मले शे मित्रो जीपी एससी एचीवर्स बेच विशे आपने वाद करिये वाद करिये तो प्रिलीम प्लस मेंस प्लस इंटर्यू नी तई हरी आम तो 25 तारिक थी डेमो लेक्चर नी शरुवात थाई गई पर रेग्यूलर सवारे आर्थी 10 अने साड़ा दस थी साड़ा बार वाग्या सुधी डेमो लेक्चर होई छे चाओद डेमो आपडे फ्री आपपाना छी ए केतला डेमो भई चाओद डेमो फ्री आपपाना छी ए लगभग आट दस डेमो तो पती ग्या छे ओके 31 स्तारिके एक साथे चार डेमो छे पेली जुन्ति या बेच नी शरुवात थाई छे कोई विध्यार्थी या बेच लेवा मागे तो एनी पास बे ओप्शन छे आम तो त्रोण ओप्श एक वर्षनी वेलेडिती वाली बेच लेवी शे हाँ तो कूल 34,000 फीस मां 50 टका डिसकाउंट साथे बेच भुरा भुरी तमने मल से 70,000 मां बे वर्षनी वेलेडिती वाली बेच लेवी शे यस तो कूल 50,000 ना डिसकाउंट फीस नी अंदर 50 टका नू डिसकाउंट साथे त तमने मल से 25,000 रूप्या मां तमाम प्रकार नूँ मतरीयल तमाम प्रकार नी टेस्टों तमाम प्रकार नूँ गाईडनस टॉटली लैक्चर लाइव अहिया पर तमने मडवा पात्र रेसे चो लाइ बेच मां एडमिशन लेवां मागो तो आपेला नंबर पर संपर्क करी शको जो कोई विद्ध्यार्थी विचारे के साइब अमारे तो ओफलाइन मा एडमिशन लेवुँशे आवी जबर्जस्त लेवल नी तीम पासे अमारे रुब्रु आवी ने भणवुँशे यास तो ओफलाइन मा फूल डेचनू आपने आयोजन करेलुशे आव ता छठा मैनानी 7, 8, 9, 10 तारीखे सवारे आठ वाग्ये डेमो छे चार डेमो मल से जो 7 तारीख पेला फीस पे करो छो पन 7 तारीख पेला फीस पे करो छो तो 10,000 नू डिसकाउंट आपिये छिए 35,500 रुपिया मा तमने आबेच मले छे जो तमे 7 तारीख मा फीस पे करो छो तो 38,500 अन अग्यार तारीख पछी फीस पे करो छो तो पुरी फीस 45,500 मलवा पात्र छे ओके यस बार तारीख थी बेच नी शरूवा थाई शे फ्री ओन्लाइन बेच मतलब जे विद्यार थी ओफलाइन बेच मा एडमीशन लेशे एवा विद्यार थीने लाई बेच तदन फ्री मलवा पात्र छे तदन फ्री मलवा पात्रां छे, क्लियर शे बाई, क्लियर शे, यास, अईया पर ओफलाइन एकेडमी ना नंबर आपेला छे, हवे आपड़े चो ये भारत नी प्रमूख जन जाती हो, भारत नी प्रमूख जन जाती हो, बो जवर्जस्त लेवल ना टॉपिक छे, अन्य मजा पनाव से आपने भणवामा हो बै, अरे यार, अन्य मजा पनाव से आपने भणवामा, जो ये, प्रत्थम आवे से भील जन जाती, कई जन जाती आवे से भील, मुडतों छे, ने मित्रों आ जाती द्रवीड कूरनी जाती शे, अन्य आशब्द क्या थी आवे लो शे, तो बिल्लू एवा शब्द उपर थी भील शब्द आवे लो शे, पन आनो अर्थ आपने एकजाम मा पूछाए गये लो शे, भील नो अर्थ थाई चे, बान अथवा तीर, अन्य भारत नी अंदर जेटली पन आलीवासी जन जाती वस्वाट करे शे, ओके, यस, अपने उकई ये के भारत नी जे आलीवासी जन जाती छे, ये आलीवासी जन जाती 100 टका चे, कितला तका छे, 100 टका, तो एमां 100 टका मां थी 100 थी वधारे जो कोई नी वस्ती तो ये कई जन जाती शे भील जन जाती शे भावरतनी अंदर जोवा मलती अदि वासी जन जाती मा सोथी वदू भील शे। सोथी वदू भील छे। 36 गड मध्यप्रदेस पुर्वा गुजरात, राजँसथान अने महाराष्ट राज्य हो आ राज्य मा आ जन जाती नू प्रभूत्व जोवा मड़े छे नेक्स्ट जाईए परिवार के वो छे तो पित्रू सतात्मक छे मतलब के जे पुरुष जाती छे ये पुरुष जाती नू वर्चस्व सारू ये वो छे एमनी पोता नी अलग थी बोली छे जे भीली बोली तरीके ओडखाई छे अने कुरुषी अने वन्य पैदाश पर पोता नू जे घर संसार छे जे आजी विका छे ये आजी विका चाले छे गौड जन जाती गौड भारतनी अंदर जेटली पन आदिवासी जाती वस्वाट करे शे एमा सेकंड नंबर पर एटले के बिजो शौथी मोटो जन जाती समूह जो कोई होई तो ए गौड जन जाती शे मतलब साई फर्ष्ट नंबर उपर आपने कौने जोया तो भील समाज जने जोयो ओके सेकंड नंबर उपर कोण आउसे गौड आउसे गौड आउसे गौड ते पित्रू सतात्मक परिवार शे सतीस गड़ना बस्तर अने संभाग प्रदेश मां तेनों निवास छे अने एनी भाषा कई शे गौंडी कई भाषा छे गौंडी तम्हें मांसो नहीं मित्रों जेते समय गाला दर्म्यान इतले कर मध्यकालीन भारत ना इतिहास नी अंदर आजन जातीना भारत मां रजवाड आवो हता शुवता रजवाड आवो हता ओके यस त्यानों वस्वाट चतिसगड जार्खंड पच्छी मंगाल करनाटक आंध्रपरदेश महाराष्ट अने ओडिस्टा जो एक सवाल तमने कऊ भारत ना मोट्टा विस्तार मां विस्तार मां फैला एली आदी जन जाती तो एपन कई आवसे गौड आवसे याद राग जो कैंके आलोकोनों वस्वाट जेटला विस्तार मां जोवा मले शने येटलों लगबग अन्य कोई आदिवासी जन जातीनों विस्तार नथी फैलाएलो दुलहा दिव औने बारा दिव तेना मुख्य देव ताँ छे पशुपालन कुरुशी औने वन्य पैदास पर पोतानु जीवन निर्भाह करे शे संथाल संथाल आपड़ा आजे अत्यार ना पंदर मां नंबर ना राष्ट्र पती शे आपड़े आ लेक्चर नी अंदर बीजी के त्रीजी वखता चर्चा करिये शीए कौन छे तो मेडम द्रोपदी मुर्मूझी है कई जाती साते संक्ला बेला चाई संथाल जाती है यह भारत नी त्रीजा नंबर नी सवत जन जाती है मतलब पहला नंबरे भील, बीजा नंबर उपर गौड अन त्रीजा नंबर उपर संथाल अन में तमने ये पन वात करेली आजनाज लेक्चर मा अगल ते मोटा भागे संथाल जन जाती जे चे इकया विस्तार मा संकलाएली तो जार खंड साथे हाँ, अपना जे द्रोपदी मुर्मू मेदम चे एनो जनम ओडिस्तारा मयूर्भन जिल्ला मा तियो, पन संथालो जार खंड साथे मोटा भागे संकलाएला छे त्रीजी साथी मोटी जन जाती, प्रोटो अस्ट्रेलोड प्रजाती निया जाती शे मूल निवाज क्या, तो जार खंड नू संथाल पर गणा, एसीवाई जार खंड मध्यप्रदेश, बिहार, आसाम, अने पच्छी मंगाल मा वसवाट करे शे एनी पोतानी जाती शे संथाली मारंग बुरू अने बोंगा, एमना देवता चे, क्रुशी अने वन्य पैदास साथेया कौम संक्ला एली शे टोडा एनो वसवाट, तो नील गीरी नी टेकरियों मा डक्षिन भारत मा टोडा जन जाती वसवाट करे शे अवे नील गीरी नी टेकरी नो विस्तार आपड़े जोई एने, तो तमील नाडू प्लस केरण राज्य नो विस्तार, क्यम साई 2 राज्य कारण के नील गीरी नी परवत माडा नो विस्तार आप 2 राज्य मा फेलाएलो शे अने आज ए टोडा जन जाती शे ने ये भेंसनी पुझा करे शे, कौनी पुझा करे शे, भेंसनी पुझा नू प्रचलन जोवा मले शे अने पशुपालन साथे संकलाएली शे, ने मुंड तरीके ओलखाती वसाहत मारे एनू पवित्र व्रुक्ष कईू छे, टुंड्रा तो ए टुंड्रा नामनू जे व्रुक्ष चे ने ए व्रुक्ष पन निलगीरी परवत माडा मा जोवा मले शे चालो क्लियर शेवे टोडा, हैने, कया विस्तार माँ वस्वाट करे टोडा, तो निलगीरी परवत माँ भ्यस्नी पुजानू प्रचलन, पची चैंचू, तो आंध्रपर्देश अने तेलंगाणामा, क्रुष्णा नदीना पटमा, भेरवने पोताना देवता माने शे, एन चुपालन अने वन्या, पैदास साथे, चैंचू जाती, खासी, आपने जेन गारो खासी अने जैंतिया कई एछी है, सामाजिक, सैक्षणिक, अने आर्थीक स्तरे, एमने प्रगती सांधी छे, जंगलो थी निकली, अने शेहरी करण नो, अवे धीरे धीरे भाग बने छे, म प्रत्रब के समाज नी अंदर, परिवार नी अंदर, जे स्त्री जाती छे, इस्त्री जाती नू वर्चस्व घणू सारू यह उशे, मेगाले ना खासी अने जैंतिया पहाडी पर, एनी भाषा मान खेर छे, अने यूबले नोगन थो, नोंग थो, एना देवता छे, कौन छ यूबले नांग थो, खासी जाती ना, और आव जन जाती, याद राखवू थोड़ू अगरू छे भाई, पन जीपी एसी साथे संकलाएला होई ये, तो याद राखवू पड़े, शब्दोने पकड़ी पकड़ी याद राखवाना, खाना खा थियरी ना थोथा याद अच्छे एक जन जाती यह भी चैक खासी जे मातलू सातम जोमारे मत्र फूसए नेला याद रते, ओकाशी मांतलू समचर मा Сейчас को गदा मजूरी नहीं कर्वाने और आई और आउ cudो में विस्तार चप्यूर साथ debates, मोडिनरा, शोटा प्रिषालवाने थे में पूरानी चुच् छोटा नागपूर्णों प्रदेश भाषा तो द्रवीड भाषा ने मलती आवे अने धर्मेश नाम ना स्थानिक देवताने पुजे चे आलोको समाज पित्रू सतात्मक चे लगभग आधी जन्जाती होई ने बै तो एक रुशी उपर ने वन्य पैदाशो उपर शिकार उपर अच पोतानू जीवन निर्वा करता होई शे थारू उत्तर प्रदेश ना तराई ना मेदान अने उत्राखंड मा वसवाट करे पुद्कार ना दिवशो मा इदिवाली जे छे ए दिवाली ने शोक परवतरी के उजवताता हाल मा हिंदू धर्मने माने छे अने तेहवारो उजवे छे आजीवी का कई छे तो माची मारी पशुपालन अने कुरूशी प्रवोती यादराग जो दिवाली ने शोक परवमा उजवतो आदी जन जाती समुदाई कयो एतल पेला ना समय मा उजवतो अत्यारे इंदू धर्मनेज माने छे अपड़ा तेहवा रोपन उजवे छे तो थारू जन जाती बिरहोरा तो जारखंड राज्यनी अंदर जो आ मळे बो़ा बोगा देवताने माने छे वन अने उपज सिकार साथे संकलाईल छे खाली जाती राज्य जाती राज्य आतलू याद राक्स होन तो पन तमारा मारा माक्स ब्वव आसान इथी कवर करी शक्सो मुंडा जन जाती कौन नथी जानतू याराने अधार सोने पंचोतेर नी अंदर नवेंबर मैनामा जन मेला ने ओगनी सोनी साले 25 वर्षनी उमरे जे छे ये देश माटे पोतानू बलिदाना पियेन चाली निकलेला भारत देशना वीर आदिवाश युवान क् नथी जानतू जने उल्गुलान नामनी चल्वलनी शरुवात करेली अने अंग्रे जोजे छनी राता पाणिये रोड आवेला येवा बिर्सा मुंडाने कौन नथी जानतू कयो विस्तार जार्खंड पच्छी मंगान अने ओरी सा एमनी भाषा चे मुंडारी देवता सिंग बोग गाह चे कुरुशी साथे संक्रायल एनो अगत्य नो तेहवार चे सरहुल कई एकज मिनिटो कई यो तेहवार चे वही सरहुल नामनो एनो अगत्य नो तेहवार चे मिना जन जाती मिना राजस्थान नी अंदर शब्द मूड तो मिन छे एनो अर्थ थाए चे माचली प्रथा केवी छे तो नाता प्रथा अन समाज पित्रू सतात्मक छे तमने एक वस्तु जानी ने बहु नवाई लाग से मूल शे ने मिना एव शब्द यूपी एस जल्ट होई ने अमना आयू पीदीएफ फाइल डाउनलोड करी अने उपर सर्च बॉक्स मा लग जो मिना जेतला आपड़ा गुजराती ओ पास नथी थ्या ने तला दो खालिया जाती मा थी यूपी एस सी मा दर वर्षे पास थाई मिना मिना कॉम्यूनिटी पले आदी जन जाती मा यहनो समावेस थाई शे नोड आउट पन मिना कॉम्यूनिटी भंतर शेत्रे खुब जागड़ शे खुब जागड़ जे एने मात यहना उपर माता सरस्वतीनीक रूपा होई ते यहनो होवी जो यह सारी वाद छे इतला यूतिवा एक्जामनी अंदर पासता एको कट जो जो तमें मैं जोएलू शे ओके बोडो तो आसाम मा वस्वाट करे शे कछारी गारो मैच डिमासा अने लालूंगा एना समू शे ने भाषा कई छे तो बोडो जे एनी भाषा चे तिबेट अने बर्मा भाषा नी एक शाखा जोई ने तो नथी लागती के आधिवासी समूदाई होया ओके पनियस ए विस्तार जे छे हिमालेयन नो विस्तार छे खारिया तो ओडिस्सा राज्यनों विस्तार ये पित्रू सतात्मक समाज छे इरूला तो तमिलनाडू टोडा याद करो निलगिरी पर्वतमाडा नक्ष पित्रमा टोडा जे पहसनी पूजा साथे संकलाएला टुंडू नमना जे छे ए देवताने मानता केतलाक विस्तार मा तेने कालबेलिया तरीके पन उलखवामाँ आवे अने भाशा काई छे अप ब्रंस तमिल अने भगवान विष्णूने मानतिया जाती छे इरूला जे भवान विष्णूने माने छे भोटिया पुछाएलो सवाल उत्राखंड हिमाचल परदेश अने सिक्किम खासकरीने हिमालेई नो जे विस्तार छे एना साथे संकलाएल रुदू प्रवास माटे जानी ता छे ओके जे छे ए उनालानो समय होई तो ए सियालानो समय होई तो ए प्रवास माटे जानी ती छे अने आजी विकासुचे वयनी व्यापार छे व्यापार पची बुक्सा तो मंगोलियन प्रजाती नी आजन जाती छे मंगोलियन एतले तो चीन प्लस रशिया नी वच्चे नो विस्तार जाना कुशानों होता जे कनिशक तो नी मंगोल जाती नों होतो अत्या लेक्या वस्वाद करें तो उत्राखंड मा तो कुमाव अने हिंदी आब बणने मिक्स्त्रीत भाषा बोले शे बुक्सा नागा तो नागा लेंड मावस्वाद करें शे पालो ए यहनू अस्त्रश है इपोते कुशल योद्धा ओ फो शे नागा मीस एतले के नागा अने असम भाषानू मिक्सरण बोलेशे बहु प्रकर योद्धा हो शे वो आ लोको यास पालोलईने युद्मा उत्रे तो आने पुछ वाबव अगरा शे बई नागा जन जाती ना लोको जौन सारी तो एने खस जन जाती पण क्या वाई ए पांडवोनी पुजा करेशे कौनी करेशे पांडवोनी अने मंदीर नी स्थापना करावेशे उत्राखन राज्यनी अंदर बहुपती अने बहुपतनी प्रथा जोवा मलेशे क्यांके ए लोको युव माने शे क्या अमें पांडवोना वन्श जोशी है जे मान्यता होई मान्यता होई माझ कोई प्रोब्लेम नथी अने होई तो बहुँ सारी वस्तू चे ओके यह कई जाती छे जोन सारी जाती चे एनी अंदर बहुपती और बहुपतनी नी प्रथा मतलम एक पुरुष घणी बदी पतनी ओपन राखी शके और एक स्त्री घणा बदापती पन राखी शक्या सेंटीनाल सेंटीनाल तो अंदामान निकोबार टापुना सेंटीनेल टापु पर वस्वाट करे शे मानौ दखल्थी अलग रहे शे आ एक जज जाती एवीशेक जो भूल थी पन तमेना टापु पर जतार्या त्यान त्या पुरा करना किसे तमने 2006 मा एमने बे माची मारोनी हतिया कैरी 2008 मा जोन एलन चाउनी पन एमने जे छे है एह हतिया करे ली शे पाचल एतला माटे आएवो कि आजे विस्तार्शन भारत सरकारद्वारा अतियार ना समय मा बेंड कराये लो शे ओके यस कि ए जाती एना रिते त्यापर बहु शांती थी जीवे शन तो एने जीवा दियो आपड़े एमा दखल अंदाजी देवी नथी केम कारण के बई एने नथी पसंद खोटा आपड़े तियां जाई एन मारी नाखे आपड़े एनी उपर हुमलो तो करो नथी कांके एनी वस्ती जे चे बहु लिमीट माँ चे के वी शे बहु आपडे चर्चा करें मनदीर स्थापत्य कड़ानी विभीन्न शैली जो आपड़े जोये लू छे जिसिराती नी अंदर नापड़े एरिते रीड पण करें लू चे तैसंद नागर शैली छे द्रवीड शैली छे वे सर शैली छे आ बधानी लाक्षन एकताओ केवी केवी छे, कोईक शेली मां मंदीर परिसर ने दिवाल नथी, कोईक शेली मां उँची दिवालो छे, कोईक शेली मां प्रदक्षिना पत खुलो छे, कोईक मां प्रदक्षिना पत उँची दिवालो ती घेरायेलो छे, कोईक शेली मां परिस लेक्चर मां जड़ा सई नथी कोईक मां जड़ा सई छे कोईकने प्रवेश्द्वारों छेज नहीं कोईकने गोपूरम छे समझाई शने आप बद्धीज माहिती आपड़े आजना लेक्चर मां लेवानी छे तो स्टार्ट करिए जो समग्र भारतनी वाद करिए समग्र भारतनी ज्यारे मंदीर स्थापत्य नी कोई शैली ओनोती औने कोई मंदीर स्थापत्य बंधाना नोता एवा समये भारतनी अंदर मंदीर स्थापत्य नी वास्तविक शरुवात करनार कोई हो अई तो ए गुप्त वंचना राजवी हो अता शरू आतना जे मंदीरों छे ये केवा बनता तो साइब एकज पत्थर ने कोत्री अने आ मंदीरों ने बनावा मा उता सपाट छत थोड़ी ओची उन्चाई पर बनावाता समय अनुसार शिखरो युक्त मंदीरों मतलब मंदीर ना शिखर वी शे तो तमने खाल चाने आवी रिते जे चे आवी रिते मंदीरनु शिखरोई शे ओके आवी रिते लियर शे यस तो सरुवा थै मंदीरना गर्भग्रुहनी चारे बाजू प्रदक्षिना पत्थ बनावाया है मंदीरों थोड़ी वदू उन्चाई पर उन्चाई ने आपने जे मंदीर जे उन्चाई पर रहे लू है शेने एने आपने जगती कई ये शुकाई ये शिए भई जगती एवा नाम थी ओड़किये चिए डन इस्वी सन्नी चठी सदी सुधी उत्तर तथा दक्षिन भारत मां मंदीर जिर्मान नी शैली लगभग समान जोवा मलती मतलब के जे चठी सदी नो जे गुप्तो ना अंती गुप्त वंच नो जे अंतीम समय गालों छे त्या सुधीनी अंदर दक्षिन भारत होई उत्तर भारत होई मध्य भारत होई पुरुवा भारत पच्छिम भारत बद्धे एक समान प्रकार ना मंदीरों निर्मान शेली वो हती नाई पड़ आगल जता मंदीर निर्मान नी वीवीध शेली वणों विकास थयुआ मान नागर शेली जवीड शेली अन्य वैसर शेली आत्रोण मुख्य शेली अवे आना अंतर्गत केतलीक शेली वो आवेश जेमके उत्तर भारत होई तो साइब उत्तर भारत गजरात राज्य आवे राज़स्थान आवे देश आवे ओरी साने भी तमें लई शको कश्मीर ने भी लई शको तो सौलंकी शेली खजुरा हो शेली ओरी सी शेली कश्मीरी शेली आब दीजे छे इनागर शेली नी उप शेली शे अवे द्रवेड शेली मा जाओ तो हॉय सण्सेली आवे नायक शेली आवे आबदी शेली ये दक्षिन भारत ना राज्जो नी एतले के द्रवेड शेली नी उपसेली ओ अने आवाइसर जेशने ए द्रवीड अने नागर बनने नू मिक्सरण चे जो ये आपड़े मंदीर स्थापत्य ना विवी भाग अईया पर शब्द लखेला चे गर्भग्रु मंडप अंतराल एसीवाई शब्द चे प्रदक्षिनापत जगती अने अवे आप बधाज सब्दों ने हूं तमारी सामें एकदम क्लियर रिते जो मुकू ओके तो आपड़े आ रिते करीश हो गई जो यहां समझो तमें हूं तमने मंदीर दोरी अने समझाओ ओके आद्ध जाज थोड़ू नीचे दोरू प्रदक्षिनापत प्रोड़ू ओके, यस, शाइब बेटलों बुर्दों टाइम लगाड़ों छो मंदीर दोर्वामा, हाँ, थोड़ोक लागे छे, कारण के मारे तमने क्लियरली रिते जे छे, ये आखु मंदीर दोरी अनदर्शावू छे, जेथी करीने, एक पण माक्स तमारों जवो जो ये नहीं, हवे अ इन्या पण कोन मेसे छे, तो शाइब अन्या पर भगवान पोते बिराज मान छे, मतलब के भगवान नी, मूर्ती बिराज मान छे, आ जग्याने, आपणे गरभ गुरूह कईये, अ जग्याने शू कईये छीए, भई गरभ गूरूह एवा नाम्ति ओड़ों के समचू, जै भगवान बेसे चे हवे भगवान ना मंदीर मूर्ती नी सामे आपड़े ज्यां उभार रहिये शिये प्राथना करिये शिये कि अमने जल्दी जल्दी पास कराई दे जो आ जग्या जे चे आ सभा खंड चे ओके अथवा तो सभा कख शकाईए आने मंडप तरीके होडखवा मा आवे జ़ाने आप सभार अने हॉलिए भाषाामा आने हॉलिपन कई शक्ये सोब्दीख भई हूलिए हमे ज्येश दोसाल्ता कर था मंडप अने गर्भग्रुह नी वच्चे रहेली जग्या मंडप ज्या एक भगवान होई आपड़े एनी सामय उपाओ वच्चे जेचे ये पुजारी बापानी ब्याठक नी व्यवस्था होई ओके ए विस्तार जेचे त्या थी गर्भग्रुह नी अंदर प्रवेस्थतो आल केहवा मावे कया नाम्थी उडखवा मावे अंतराल एवा नाम्थी उडखवा मावे अवे जया गर्भग्रुह नी जे पाचल नी दिवाल छाने आ गर्भग्रुह नी पाचल नी दिवाल आने मंडोवर तरीके उडखवा मावे क्या नाम थी उलखवा मावे मंडोवर एवा नाम थी आ आपने बद्धाने कबर से पड़ विद्ध्यार्तियों जानता न थी पई आने शीखर केवाई आने आम लग केवाई अथवा आम लग क्यो ओके आने आने कड़श केवाई आने शीखर केवाई कड़श एवा नाम थी उलखवा मावे अने आजे विस्तार शे आजे विस्तार आने प्रदक्षिनापत केवाई कया नाम थी उलखवा मावे प्रदक्षिनापत तमाम वस्तु आवी गे उपरती श्टार करो कड़श अमलक शिखराईग्यू गर्भग्रू आवीग्यू मंडोवर आवीग्यू प्रदक्षिनापत सभाकक्ष मंडपॉल अन्त्राल अने जगती आजे चे ए मंदीर स्थाप पत्य ना विवीद जे चे मंदीर नी अंदर चे स्रमाविष्ट बाबतों से एचे हवे आपने जो ये हमना क्लियरली तमने खबर पड़ी जे से जो गर्भगरू तो मंदीर मां मुख्य देवतानु स्थान जे मूर्ती स्थापवा मां आवेश है एने गर्भगरू क्यावाई मंडप तो चारे बाजू समान तरे गोठवा एल स्तंभोथी बनेलो हॉल जे मोटी संख्या मां उपासको स्थान लई शके तेने सभाकक्ष प गर्भगरू और मंदीर ना मुख्य हॉल ने जोडनारो भाग चैए प्रदक्षेना पत तो गर्भगरू हमी फरते प्रदक्षेना करवा मां ते बनावा एलो पत जगती तो मंदीर ने जमीन थी थोड़ी उन्चाई पर बनावा माहवेश है यगती यावाई जो खासकरी न दिवाल नू बाहार नी तरफ नो अलंक्रूद एटले के डिजाइन करेलो भाग क्लियर से फोटो अईया पर पण चे बट आ फोटो जे शे ए तमने समझवा मां थोड़ोग अगरो पड़ से इतला मांटे मैं तमने मारा रीते मंदीर दोरी ने समझाए ली तो दों थाइग्यू यस आफोटो अपर ओके शिखर पनावीग्यू कलश पनावीग्यू नेक्स्ट जैये तो नागर शैली नी आपड़े शरुवात करिये भई तो नागर शैली नी शरुवात क्या रहे थाई साब इस्वी सननी पाच मी सदीनो समय गालो अने कया विस्तार मा उ मुख्य शैली शे आना अंतर्गत केतलीक राज्यवार शैली ओनोँ विकास थाए लोँ से ओके आपड़े पेला नागर शैली नी कौमन लाख्षैनिक्ता हो जोई शू पची अलग अलग शैली नी पोतानी पन लाख्षैनिकत ता हो जाई शू उप शयली ओ कितली छे नागर शयली ना अंतरगत तो एक ओडिस सा शयली छे जहने कलिंग शयली पन क्यावाई केम करण के ओडिस सा राज्य नू जुनू नाम छे कलिंग खजुरा हो शयली छे जह चंदेल वन्सना राजपुतो ना समय मा विकास पामेली एतले आने चंदेल शयली छे जे गुजरात राज्य राजस्थान राज्य ना किमांगे तो आने मंडोसर शयली पन क्यावाई और काश्मीरक शयली छे जिसमीर राज्य नी शयली अन्चार उप शयली होई नागर शयली अंतरगत जो यह नागर शैली नी विशेश ताओ तो मंदीर ने जमीन थी थोड़ी उंचाई धरावता मंच पर बनावा माँ आवेश है एनों मतलब यह उत्यों के आपने आगल जे जगती नी वात कैरी के जगती खासकरी ने कया मंदीरों मां जोवा मले भई उत्तर भारत ना मंधीरों मां जोवा मडे ओके एले नागर शैली ना मंदीरों जे चे ए जगती पर उभेला होई शे आने मंदीर मां जवा माटे सीडीयों नी व्यवस्था होई शे ओके ९ा आखु संटेंस 7 जी राखो तो एतली खबर होई जो यह के नाघर शैली ना मंदीर माँ जगती छे मोटी मात्रा माँ जो आम अने मंदीर निर्माण मा पंचा यतन शैली ने अनुसर्वा माय विचे सब्पंचा यतन शैली एक लेशू के जे मंदीर ने पांच गर्भगुरु होए जे मंदीर ने पाँच गर्भग्रू होई एमाँ एक जे छे एक मुख्य देवतानू स्थान होई अन्या नाना मंदीरो होई अन्या केवा होई भई नाना मंदीरो होई एक मुख्य गर्भग्रू छे मुख्य देवता अन्या नाना मंदीरो आन्या पंचा यतन शेली केवाई पांच गर्भग्रू सब्ता यतन शेली पनावे साथ गर्भग्रू एमाँ एक मुख्य देवता होई छन य देवता होई त्रया यतन शेली पनावे सप्ता गुजरात नी अंदर मोटे भागे 55 यत इतन शयली जुवा मले नागर शयली पड़ 55 यतन शयली ने अनुसरए गुजरात मां सप्ता यतन शयली नू पणे एक मंदीर शे द्रासन वेल खाते आवेलू शेया से ध्रासन वेल मुख्य देवताना मंदीर नी सामे सभागपक्ष एटले के हौल होई शे नदी देवियो पड़ विराजमान शे जेमके गंगा यमुना सरस्वती मातानी मुर्ती होई शे मंदीर ने प्रदक्षिना पत होई शे और नागर्शयली नी विशेस्ता शे मंदीर परिसर माँ जड़ाशय होतू नथी यास आबाबत ने याद रागचो जो क्लियरली कहुँचू नागर्शयली एना अंतरगत घणी बधी शेलियो नागर्शयली नी कौमन विशेस्ता नी आपने चच्चा करिये शिये एक कौमन विशेस्ता बधीज उप्षयली ओने लागू पड़ से पन ने उटका जरूरी नथी के लागू पड़े उट्तरभारत नी नागर्शयली ना मंदिरों छै ये मंदिरों ना परिशयमा जड़ा शै न थी । अइनिज उप शैली छै जे कौमन नामचे शोलंकी शैली तो स्लंकी की सैली ना मंदिरों मां जड़ा शै थै एस मुख्यमंदीर उपर परवत नी तोच समान शीखर होई शिखर नी तोच एक लंब गुडाकार युक्त रचनामा समाप्त थाई शे जैने शू कहवाई शे भई आम लक हमना आपणे जे छे यह पर डिजाइन दोरी ने मस्त आपणे आवी रिते जे छे ए विध्यार्थियों ने आगल दोरी ने समझायू ओके आरी तो आने शू कहवा मावे आने आम लक कहवा मावे आने शिखर कहवा मावे ओके आने आने कडश कहवा मावे अने आमलक नी उपर रहेली गोडाकार रचनाने शू कहवा मावे आने विध्यार्थियों नू काम खाली भनवानू जो हूँ जो यह खई वह फक्त भनवानू जो काम हूँ जो यह कदाच पॉसीबल न थ्यू होई तो अमे ये रितना न पण कही रूँ होई ओके बट भनाविय तो छिए ने भई तो भनोन यार तमार कोई बी रिते भनवा थी मतलब चन बीजो शू मतलब होई मंगल ग्रह उपर जेन भनाविय प्रुथुई उपर जेन भनाविय पनवा थी मतलब राखवानू बीजो नहीं राखवानू प्लीज मंदीर नी अंदर ना भाग मां दिवालो अने छत पर कथात्मक मूर्तियों बनावा मां आगल छे मंदीर परिस परिसर जे छे ये चारे बाजू दिवाल थी घहरा येलू होतू न थी मैं तमने लेक्चर नी श्टार शरू आत मां जे छे आपड़े आ सोर या टॉपिक ना हाग मंदीर ना परिशरों ने दिवालो छे कितलाक ने नठी तो नागर शयलीए नामंदीर शेंडियों परिषक परिषर परिषर इतले मैदान ये जे दिवालो नती फच्रावद शयली मां जोवा हैमले शेq नागर्शैली ना मंदीरों ने में मुख्य प्रवेश द्वारोपण नथी होता जो कोई मंदीर ने मंदीर नू जे परिसर शे ए परिसर दिवाल थी घेरायल छे तो एनकेव क्यावाई भई संधार मंदीर तरीके ओडखवा मां आवे अने जो कोई मंदीर नू परिसर नागर्शैली नी वाद थाई शे परिसर दिवाल थी घेरायल न थी तो एनकेव मंदीर केहवा मां आवे शे निरंधार मंदीर तरीके ओडखवा मां आवे शे ड़न नागर्शैली अंतर गत्म विक्सैली जे शैली ओशे एमां जो ये तो आगर आपने नाम तो जो इग्या आई यां प्रथम नाम आवे शे ओड़िशा सैली कई सैली शे ओड़िश्या शेली अ मंदीर ने जो शू लागे शे तमने मंदीर नो आकार तमने चोरश लागे शे और आए एक लाक्षानिक ताशर आशू चै लाक्षानिक ताच ओड़ी शी शैली ना मंदीरों नो आकार तौरस होई शै ओके आउज एक्जाब मां पूछाए सारक्षन शैल साम अने पूल्वी गंग वन्सना जे राजवी ओश है मतलब आव वन्सो ये ओड़ी सामा शाशन करे अने आ राजवी ओए उड़ी साशयली ने शरक्षन मतलब यहना समय घर मियान ओड़ी सासाईली नो खाषय वी वह व कसट रहां है सवी शैली तरीके पन ओड़क वा मां आवे सारन के उड़ी सा राज्य जय जे जे छे न साहईब आनु जूनू नाम च्छै क्लिंग प्रद साउधी बेश्ट एग्जाम पनार कॉनर क्नु सुर्यीय मंदिर बुबनेश्वर नू लिंगराज मंदीर नंग्टी नू जगन्नाथ मंदीर ए् साउधी exist exam सौथी बेस्ट एग्जाम्पल से लियर यास नेक्स्ट एनी मुख्य विशेष्था ओ जो ये जो आविग्यू मुख्य मंदीर के ऊओ होई शेवाई चौरस होई शे तथा मंडप ने जग मोहन तरीके ओड़क वामारे से जे गर्भग्रू हने अंत्रालनी सामे नो जे सभाक छे ए सभाक अक्ष ने ओडिशा शैली मां कया नाम्ति उडखवा मावे जग मोहन कहवाई शे एमाजे शीखर शे ए शीखर ने रेखा देवूल कहवाई शे ते उपर नी तरफ जता अंदर नी तरफ जुके शे औने तोचनो भागत के वो होई शे भई थोड़ो वक्राकार होई शे जो इहां पर जे छे आगल नी स्लाइड मां जो आटोचनो भाग जोओ तुम्हें ओके आवी रितना मंदर जतु जाए आवी रितना जुकतु जाई शे जुकतु जाई शे ओके वक्राकार सोरूपे आ मंदीर मा नुरूत्य मांटे एक अलग मंदप एकले के नत मंदप होई शे एना निर्मान मा ग्रैनाइट पत्थरों नो उप्योग थाई शे सामान्य रित्या मंदीरों चारे बाजू दिवाल थी घहराये ला होई शे मतलब जो मंदीर परिसर शे ये परिसर दिवाल थी तो आने के वू मंदीर परिशर के वाई संधार के वाई के निरंधार के वाई तो शाहिब आने संधार मंदीर परिशर के वाई मतलब उडिसा शैली ना जे मंदीरों से ये मंदीरों संधार मंदीरों मां सामेल थाई शके क्लियर शे यस खजुरा हो शैली तो तेरमी दसमी थी तेरमी सदी न समय गाडा मा जे बुंदेल खंड ना चंदेल राजपूतो नू त्यां साशन तू एलो को ये जे छे ये आ मंदीरों ने मंदीर शैली नो खास विकास करे लो शा अने नू बेस्ट एक्जामपल कोई जो हो तो खजुरा हो ना मंदीरों नो चे समुख छे एज आ शैली नू बेस्ट एक्जामपल चे एसी वै कंदरिया महादिव चे लक्षमन मंदीर शे गणेश मंदीर शे वगेरे पन खजुरा हो शैली ना उदारन चे विशेश्ता आगत्यनी शे मंदीर के उँ होई साइब तो पूर्वा मुखी अथवातो उत्तर मुखी मंदीर होई शे पूर्वा मुखी अथवातो उत्तर मुखी मा जो गुजरातना मंदीरों जियस आऊ से ने सौलंकी शैली ना पूर्वा मुखी जाऊ से मतलब के मंदीरों नू जे मूख शे पूर्वा दिशा तरफ अथवातो उ विशेस्ता चे या नागर शैलीनु कोई पण मंदीर हो यानी उप शैलीनु बध्धामा लगबग पंचा यतन शैली जाओ शे मंदीर नी अंदर नी अने बहार नी दिवालो पर मोटी मात्रामा बारीक क्वतर्णी कान थायू छे अने खासकरी ने जे वात्स्यायन रुसी आमा सुत्र ग्रंथ नी अंदर ना जे चित्रों छे ए चित्रों ने खजुरा हो मंदीर शैली नी अंदर चित्रित करवा मा आएवा छे एक्जामनी अंदर पुछाय शके विधान स्वरूपे बहु सारी वस्तु ए छे के कल्चर माथी मोटे भागे फैक्ट्यूल डेटा ओ आउता होई शे मोटे भागे कल्चर माथी फैक्ट्यूल डेटा ओज आउता होई शे ओके पन विधान वाडा सवालो पन आवे शे तो त्यारे आवा सवालो बनी शके मंदीर ना गर्भग्रूपर बनेल शिखर सउथी उचू होई शे गर्भग्रूप सुधी जवा माटे एक नानो मार्ग होई शे तो मंदप थी गर्भग्रूप माँ जवाई तमारे तो अंत्राल क्रोस करी ने जवा उपड़े आस्व भाविक छे ओके सीडी अंत्राल सीडी आउसे मंदप आउसे अंत्राल आउसे गर्भग्रू गर्भग्रूपर नी पाछण नी दिवाल होई तो यहने मंदोवर क्या वाई, नीचे नू तड़ियू छे न जगती क्या वाई, मंदीर थी उपर जाओ तो शिखर आवे, शिखर नी उपर आमलक, आमलक नी उपर कड़ा शावे हवे ये बधी बाबत मा अलग-अलग नाम आपेला होई, for example, तमे ओड़ी सी शैली मा होँ तो यह सिखर ने रेखा दे उलक्या वाई, मंदप ने जग मोहन क्या वाई, समझाई चे? यस, सौलंकी शैली, तो विस्तार, उत्तर, पच्छीम भाग, आपने इया पर जे सौलंकी वो नू शाशन हतु, हवे सौलंकी वो बे धर्मने मानता, हिंदू धर्मने पन मानता, सिद्रास सी सौलंकी अने कुमारपाण जेवा राजिवी वो जैन धर्मने पन मानता, जैन ध एतले तमने पुछाई शके एकजाम मां के सौलंकी शयली अंतरगत अन्य कया-कया धर्मनान मंदीरों नुँ निर्मान थयु तो जू हिंदू मंदीरों नी साथे जैन मंदीरों नुपन निर्मान जे छे या शयली मां थयु शे अन्यकया नाम्ती उलखवा मा आवे मंडूवर शैली जहमके मोधेरानो सुर्य मंदीर पाली तानाना मंदीर माउंट आबू पर देलवाडाना देरा सौमनाथ मंदीर आदिनाथ मंदीर वगेड है पना जे सौमनाथ मंदीर शैना भई एस सौमनाथ मंदीर आ सौलंकी शैली नीपन उपसेली मा बने लूँछा नागर शैली नी उपसेली सौलंकी शैली सौलंकी शैली नी उपसेली आउसे उत्तर पच्छी में चौलुक्य शैली अथ्वा तो पच्छी में चौलुक्य शैली क जो ये एनी विशेष्था मैं तमने आगल बात केरी जेम खजुरा हो सयली ना मंदीर उत्तर मुखी और पुर्व मुखी होई येम सॉलनंकी शयली ना मंदीर हो पुर्व मुखी होई शे मंदीर नी मुख्य विशेस्ता आये छे कि दिवाल पर उत्कुरुष्ट क्वाटर नी काम छे ना निर्मान मा संगे मर्मर एतले कि आरस रेतिया पत्थर अने काणा बैसाल्ट नो एतले कि अगनीकृत जे खड़क छे अनो उप्योग छे मंदीर परीशर मा सिटियो धरावत तड़ाव आवेलू छे जो आपडे आगळ बात केई री नागरसेली नी कौमन विशेस्ता मा आपड़े बात ये वी केई री कै नागरसेलीना मंदीर परीशरमा तड़ाव न थी ओक्रेविडिक शेलीàng आऊ उसे कि त्यां पर कूंड छे जहने कया नाम थी ओलखवा मावे सूर्य कुंड गर्भग्रू अंदर अने बाहार बन्ने बाजु मंदप्थी जोडा येलो होई छे मतलब बे मंदप होई छे मंदीर ना पगत्या पर अने चारे खुणे गौन देवताना मंदीरो स्थापित होई छे पगत्या उपर पंटमें आम जता होई आवे इतना पगय लागें जाओ बन्ने बाजु देवताना मंदीरो आउता होई छे मुख्य मंदीर ना आवे तिया सुधी लगबग देवताओना मंदीरो आउता होई छे पच्छी में चालूप क्या शाइली तो इस वालंगी वन्स नीच चेक फंकल शालंगी वन्स तो पच्छी म भारत ना जिस वालंगी वोजे दक्षीन शालंगी वहता एमने एमना समय माँ जी निर्मान पामेली ते स्थानिक शेली शे के भीछ है स्थानिक अई याँ पर सेनों मिक्सरन जो आमाले साइब नागर शैली अन्य वैसर शैली आप बने नुट जो एक्जाम मां तमने उप्छे के मोढ़ेरानु सूरिया मंदिर कई शैली नुचे तो सौलंकी शैली नुचे मंडोगर शैली नुचे नागर शैली जो सौलंकी शैली नी पण उप्षैली छे अन्य जेहां वैसर शैली छे न एक्षीन भारत ना चालुक्योना समय गाला मा प्रचली थैली एक शैली छे अना विशे डीटेल मा जैशू आपड़े अना विशे आपड़े डीटेल मा जैशू काश्मीरी शैली तो सुप्रसिध मंदीर शै मारतंड मंदीर अ मारतंड मंदीर जैशने भगवान सूर्याने समर्पीत एक मंदीर शै वही यास भगवान सूर्याने समर्पीत अगत्यानू मंदीर शै क्या आवे लू शै तो से जम्मू कश्मीर ना अनंतनाग विस्तार निय बेलू छे अने अईयां पर आठ्मी नुवमी सदी दर्मियान जेचे कारकोटा वन्स नूँ शाशक अने वन्स चेक आरकोटा वन्स यहनू शाशन अने एक राजा यहनु जे नू नाम चे ललीता दित्या मुक्तापिड द्वारा आ मंदीरनू निर्मान कराएलू बट अत्या या मंदीर जरजरी तालत मांचा के वियालत मांचा जरजरी ताहलत मांचा ओके विस्तार कश्मीर अनंतनाग आठ्मी सदी कारकोटा वन्स ललीता दित्या मुक्तापिड ललीता दित्या मुक्तापिड मंदीर मां आवेला स्तंभो ने गुठव वानी जे रचना चे यह मंदीर सरहदिक क्षेत्र मां मंदीर आवे लूँशै तो सुरक्षा ने त्यानमां राकी ना मंदीर नुं निर्मान था ये लूँशै शिखर पिरामीडा कार्णुशै अन्या मंदीर हालमा के वी अवस्थामाचा मैं कि दुए जर जरीट अवस्थामाचा मित्रो जी पी एस सी एची वर्स बेच विशे वाद करिये अत्यारे एडमीशन सरू छे 25 तारिक थी 31 तारिक सुधी डेमो लेक्चर छे टोटल चौँच जेतला डेमो जे छे आपड़े विध्यार्तियोंने प्रवैड करिये शी ए पहली जुन थी बेच रेगुलर शरू एक वर्स नी बेच लेवा मागो तो पन पचास टकाना डिस्काउंट साथे 34,000 वाड़ी बेच शतर जार मा माले शे बेवर्स मा डिएबिशन लेवा मागो तो 50,000 वाड़ी बेच तमने 25,000 मा माले शे आपड़ी पासे जे कोई पन फैकल्टी छे जी पीसी यूपीसी पास क परेल फैकल्टी शे डेली टेस्ट लेवा माँ शे टोपीक वाइस टेस्ट लेवा से विकली टेस्ट लेवा से वीथ तमने करन्ट अफेर्स ना लेक्चर ए मैगेजीन नी साथे मलवा पातर था से तमाम प्रकार नू मटरियल तमारा घर सुदी फ्री होम डिलिवरी करी दे मामा उसे जे फीस फरोचो एज चार्ज नी अंदर तो जे विध्यार्थी लाई बेच माँ एड्मिशन लेवा मागे ये आपेला नंबर पर संपर्क करी अने माहीती मिल वीशा कैसे कुई विध्यार्थी ने उठाई के साइब अमारे ओफलाइन माँ एड्मिशन झिद्ध्यार्थी माटे आउती साथ आथ नव दस तारिक है डेमो लेफ्चर शे आठ वंगे एडला वंगे आठ वंगे सवार नो टाइम शे डेमो लेफ्चरों बार तारिक थी बेच रेगूलर सरूताई चे जो कूल फीस्ट छे 5500 पन साथ तारिक पहला डेमो पहला जो तो में कनफर्म कराऊ तो तमने मले छे पात्रिस जार पां सो रूपया मां आ बेच जो 7 तारिक थी अग्यार तारिक सुधी मां है तो तो तमने आ बेच मले से 388-500 मां अने जो अग्यार तारिक पछी तो 455 फीस पूरी भरवी पर से क्लियर शे दोस्तो यस गांधी नगर ग्यान एकेड़मी अईया पर एड्रेस चेमनों आखू अने अईया पर ओफलाइन एकेड़मी ना नंबर आपेला चे फाइकल्टी कोण शे ए जो विद्यार्ती ने जानवे तो रेगुलरली डेमो लेक्चर आवेज छे ग्यान लाइव जीपी एसी जे यूट्यूब चैनल पर तमें अत्यारे वीडियो जोई रग्या चो त्याज डेमो आवेज चे सवारे आठी दस एक डेमो होई छे साड़ा जादाबार एक डेमों चे एकत्रीस तारीक चार डेमो लेक्चर आठी दस एस जाड़ा बार में थी चार चारती छो आरीते ओके चता भी कई दू रनवीजै राव सहेब चे ओके रन वीजै राव सहेब ना नेत्रूत्वनी अंदर प्रकासी दाइमा सहेब चे आकाश ब्रह दी सर छे विशाल सर छे अमी मेडम चे वैशाली बावा घेला मेडम चे हूं पो ते छू ओके तो आब दी फैकल्टीस चे जैने तमें सारी रिते जानाओ छो जे विध्यार्थी ओफ-लाइन बेच मां एडमिशन ले से ए विध्यार्थी ने ओनलाइन बेच फ्री मां मरवा प करी शको छो नेक्स्ट दक्षीन भारत नी मंदीर स्थापत्य कड़ा विशे चर्चा करिये जो शरुआत क्या थी भैई थाई भैई सात्मी सदी थी दक्षीन भारत मां डाइरेक्ट द्रवीड शैली नी शरुआत नोती थाई गई न्या एक पल्लव वंस जेचे चालतुतु दक्षीन भारत नी अंदर जो तमने एक्जामनी अंदर एवटुछे के जे दक्षीन भारत नो विस्तार छे ए दक्षीन भारत ना विस्तारमां साउ प्रतम मंदीर बंधावशनार कौन तो पल्लव राज्वी अkaणावसे पल्लव पिण जे द्रवीड शैली श विकास करना राजवीव कौन तो चौल राजवीव चम साहिब आम छे हाँ एम एतला माटे छे कि पल्ल वो ये जे मंदीर स्थापत्यानी जे मंदीरों बांधिवानी शरुवाद केरी ने पोता नी व्यक्तिगत शैली थी एने मंदीरों बैदा द्रवीड शैली तो एना पची थी विकास थाई महेंद्र वर्मने जे मंदीरों बंदाएवा ने महेंद्रों शैली थी बंदाएवा नर्शी वर्मने जे मंदीरों बंदाएवा नर्शी शैली थी बंदाएवा राजा जैसी है जे मंदर मंदीरों बंदाएवा जैसी शैली थी बंदाएवा समझाइशन है पोत पोता नी व्यक्तिगत शेली जमके हूं मंदिर बंधा हुँ तो मारी अलगती शेली जयेस शेली राखो भाय बंधा आवे तो यहनी अलगती शेली विपुल शेली राखो क्लियर शेए? ओके? यस शरूलात मंदिर स्थापत्य नी शरूलात दक्षिन भारतमा कौने कहीरी? पल्लव शाषको यह जये द्रवीड शेली नी पूरो गामी अती? मतलब हजू द्रवीड शेली नी शरूलात थाई नो ति द्रवीडो नी पहला नी आ शाइली अती? द्रवीर शैली ना निर्माण मा कोणो कोणो फाड़ो छे तो शाइ पल्लवो पन आवसे चोल, पांडिय, नायक, विजैनगर वंसना शाषपोनु योगदान छे पल्लव वंसना समय मा बनेला मंदिरो मा व्यक्तिगत शाषपोनी अलग अलग शैली वो जोवा मले छे अई यहां हजू एक बाबत लाखी दो, जो गोपूरम नो विकास कोणे कई रो, यह उपूछे दो पांडिया आवसे दक्षिर भारत मां मंदिर स्थापत्य नी शरुआत पल्लवो ये, द्रवीर शैली नी शरुआत चोलो ये, गोपूरमों नी शरुआत पांडियो ये जो ये, जिमके महेंद्र वर्मन जेश है, ना समय मा खड कोने कापी, और मंधिर नों निर्माण करातू, और मंधिर ओक़ाता नाम थी ओढ़क नंदिर मंधिर ओखाता, नागर शैली मा मंधिर मंध्लब सूथा, तो कि सहाँं गर्भगुरणी सामे है, एनने आपड़ी शै पोतानी शैली व्यक्ति गत सैली शैने एमां आखा मंदीर ने मंदप काई दी तो ओके जो जारे नागर शैली मां मंदीर मंदप नो अर्थ सभाक अक्स थाई एना उपाधियों के भी मले लिशे तो वीजीत्र चित्र एतले जिगनासू चैत्यकारी मंदीर निर्माता चित्रक पूली एतले के खलाकारोनी वच्छे वाग समान पूली एतले वाग थाय फुञी एतले वाग थाये नर्सी वर्मन अ्म से ममल्न उपनाम चाहे मामल्ल एतले एने मामल्ल पुरम पर कहवाई श्व महाबलीपुर्म नी स्थापना अथव महाबलीपुरम नी रचना निर्माण कुण करेलू छे तो पल्लव वंस्ना राजवी, नर्शी वर्मन प्रथमें एने रथ मंदीरों बंधाईवा जे कितला आता साथ अनि एतला माटे जेने सब्त प्यागोडा पण कहवाई छे रथ मंदीरों ने अत्यारे पाचज मोजूद छे क्यांके बे रथ मंदीरों समुद्रमा गरकाउ थाईगे आशे यह मोटू मंदीर जे छे ए धर्मराज युधिष्ठीर नू अने नानू मंदीर कोनू छे तो द्रूपदी जे माता छे एवनू राजसीह शेयली तो एपन पल्लव कालनी जे व्यक्तिगत शेयली शे रॉक कट आर्किटेक्चर रॉक नो मतलब थाईचे पत्थर कट एटले पत्थर ने काप वो पत्थर ने कापी एटले के खड़को ने कापी ने मंदीरों ना निर्मान था ता एमा महाबलीपूरम ना समुद्रत अटिय मंदीरों आर्कोट नों पन्नमलाई मंदीर तैलास नाथ मंदीर काची मां छे व्यकूठ नों पैरू मलनू जे मंदीर शे आबधा मंदीरों राजसीह शेयली ना मंदीरों शे ओके यस वन्टू लेवल मां आज डीटेल भाई कारण के छीपींए इसी वन्टू मां पर में जाओ ने तो तमारी जे चार्सों माक्ष new preliminary शेने एये कार्सों मां प्रिलीम माती परस माक्ष Drag methane सान्सक्रूतिक वार्श सोच है 6 तमें कदाचने सों GPSC Super Class 3 मां जाओ तो बसो नी प्रिलीम वोई तो यहामाँ थी 25 मांक्षनों वार्चो छो चे 20 मांक्षनों वार्चो चे साड़ा बार टकानों वेट जावे वेग मुख्यत वे आठ वीचा यावेन साड़ा बार टकानों वेट जावे साधर बर सुदाबर साँर बर साधर बर साधर बर साधर बर साधर बर साधर वार शाधर शाबन से टाहू शिभर दूजे धाया चाहित जो जो शोने है यées धिडियाaps फिरengo ऌ cachooמפяж कर से पार को इस हो चाहत प्रिलीमपस करें सब्धेस कोणके सब्जयक्त अमेरा कल्चर बेज वीशाई जेशे निजमना भम्म करीन सो माक्स रोकड़ा आप आवे सो नलाई सको तो काई नी एटीफाया जुबाजुतो माक्स तम कवर करी शको नीज शारा एवा नोलेज होए तमने आप सब्जेक नो तो सारू यहू नोलेज होए तो आतो बेज वीशाई ना जो आजो यह मतलब के मेंस माटे तमें एलीजीबल थाई जो आजो यह तो 400 माथी तमें बस वाजू बाजू तो एलीजीबल थाई जाओ काएक वन्टोनू पेपर हाव तो इजी नती जाओ तो ओके यस चार बाद दक्षिन भारत मां मंदीर निर्माण नी एक स्वतंत्र शैली नो विकास थयो जे कई शैली ना नाम्ती ओडखाई चे बई ए द्रवीद शैली एवा नाम्ती ओडखाई चे क्लियर शै यास चालो जोई ये याद राखो जम नागर शैली मा खजुरा हो शैली अती ओड़ी सी शैली हती सोलंकी मंडोवर शैली कश्मीरी शैली हती सोलंकी नी अंतरगत पच्छी मी चालो क्या शैली हती एम द्रवीड शैली साथे स्थानिक शैली नोपन विकास थे जमके होई सर शैली विजय नगर नायक शैली अन्य वैसर शैली ओके आजे वैसर शैली शेन है ये तो काई देसर मिक्स रण चे कौनू कौनू तो नागर प्लस द्रवीड नूँ नागर प्लस द्रवीड नूँ मिक्स रण चे वैसर शैली चे चे मामल्ल पुरम नी वात करिये तो सातमी सदी मा पल्लव वन्सना शाशको हेठर नूँ तेक बंदर आधारित नगर अतू मामल्ल कौनू उपना मतू आपड़े आगल वात करिया मामल्ल पुरम एतले महाबली पूरम तो मामल्ल कौनू उपना मतू से नर्शी वर्मन प्रथम ओके अनि एना उपनामने आधारे एने मामल्ल पूरम पण कहवा मावे आ नगर नू नाम नर्शी वर्मन प्रथम ना उपनाम मामल्ल पर्थी रखायू हतु अईया जे छे एनी विशेशताय जोवानी छे एक तो तट मंदीर बवगत्यनू छे जहने युनाइटेड जे नेश महाबलीपूरम ना तट मंदीरो आ मंदीरो नर्शी वर्मन बिजाना समयमा ग्रैनाइट पत्थरों माथी द्रवीड शैलीमा बनावाया जे युनेशको नी वैश्विक वार्षानी यादीमा स्थान धरावे छे बिजू महाबलीपूरम मा आवेला रथमंदीरो तो एक आपी ने बनावायेला मंदीरो छे जेना नाम पांच पांडवो और सिता माताना नाम पर्थी रखायेला छे वराह गुफा तो आपण महाबलीपूरम मा छे तेने आदी वराह गुफा पन कहवाई ये सिवाई अहीं या महीश मर्दीनी मंदप और कुष्ण मंदप पनावे अर्जून तफ अथवा तो भगीरत तफ अर्जून तफ अथवा भगीरत तफ तो एक खड़क पर करवा मा आवेल कोतर नी काम छे जे मा देवी देवता पशू पक्षी नी आकरूती कंडा राहे चे साइबा क्वेशन कई रितना एक्जाम मा आवे तो नीचे नामा थी कया स्थापत्यनों समावेश ममलल पूरम स्थापत्यमा थतो नथी खबर होवी जो ये कसे वराह गूफा पणावे रथ मन्दीरों पणा आवे भगीरत तप अरजून तप जेचे ये नू समावेश पर्ठ थाय तट मंदीरोंओस समावेश पन ममल XLหนचापत्यमा ज थाय मतला ब सरक्षन चौल वन्सना राजवियो या पेलू छे अन विस्तार कयो छे बैई दक्षीन भारत नो विस्तार यानी लाक्षन इकता जोई जो शैली कई अनूसरे छे बैई पंचायतन शैली नागरों मां कई अती तफावत करता जो उंकराव तो जाओ चालो तमने तफावत नागर शैली मां जे आवसे एन आपने तफावत लावीशू द्रविड शैली साथे मंदीर परिशर मां पाणी ना कूंड होई छे नागर शैली मां नथी होता बट नागरों नी उप शैली जे चे नागर शैली नी उप शैली कई सोलंकी शैली ना मंदीर परिशर मां पाणी ना कूंड होई छे पड़ मूल नागर शैली मां होता नथी द्रविड शैली मां होई छे जे नो उप्योग धार्मीक कार्यों करवा मांटे थाई छे नागर शैली ना मंदीर मां आविशेस्ता न थी चालो एक तफावत आव पूछाए वाध्यानों सवाल पर आज नो लेक्चर जे अखे आखो जे मेरोथोन लेक्चर जे चे इंडियन कल्चर नो आ लेक्चर तमारा माटे दस्थी पंदर माक्ष नो छे अन कदाज कोई क्लास थ्री नी परिक्षामा तमें जद्धारों ने तो ताह तो लगब गईयां नज पूछा से एक कोई टेंशन नथी ओके मंदीर नी चारे बाजू उची दिवालों होई शे याद करो नागर शैलीना मंदीरों मां उची दिवालों होती नथी काए मंदीर परिशर ने दिवालोद नथी दर्वाजाओद नथी पन जो हाँ भागिये कोईकने हो आई तो ऐने संधार मंदीरों क्यों वाए नो होई तो निरंधार क्यों क्लियर मंदीर नी चारे तरफ एक विशाठ प्रदक्षीना पत होई शे जे उची चार दिवालों हुथी गेरायल होई शे अपना नागर्शेली मां साइ प्रदक्षिना पत तो होई पड़ ए प्रदक्षिना पत उची दिवाल थी घेरायलो होतो नथी अने मंदीर ना प्रवेश माटे उचा सिह द्वार बनेला होई शे जैनेशु के वाई गुपूरम नागरमा होई ना साइ प्रवेश द्वार रज नथी होता लियर गर्ब ग्रुह ना प्रवेश द्वार पर सजावट माटे द्वार पाल यक्ष मिथुननी मुर्तियों स्थापित करायली होई आ शैलीना मंदीरों पिरामीड आकार ना शिखरों वडांक धरावता नहीं परंतु उपरनी तरफ एकदम सिधा जेवार सिखरों होई छे अनियाने कया नामती ओलकवा माँ आवे विमान हाँ एक्जाम मा पुछी शके विमान जेवार सिखरों जेछ अथवा तो विमान सिखरों निचे नामाती कई शैलीनी लाक्षन इकता छे ओप्षन आई पो होई नागर शैली शैली आवेशे द्रविड शैलीना मंदिरों मां थक्त मुख्य मंदीर नी उपर सिखर होई शे गौन मं होई अप्णे कहुञ शै तो आपने पॉच्छे ये उपर शिखर हुई फिखर होई एकज मंदीर परसिखर होई एकज मंदीरू पर शीखर होई शा, ओके, आ प्रकारना मंदीरू, एक रिते नानू शहर के प्रासाद, प्रासाद एतले महल, प्रासाद एतले महल बनी गया आता, जे माँ पुरो हितो माटे आवासिय भवन उप्रांत अनेक स्थापत यावेला चे, बेस्त एक्जांपल जो द्रवीड शहिलीनू, तो तांजोर नू शीव मंदीर, जे राजा राज प्रथम में बनावेलू छे, गंगे चोलपुरवनू शीव मंदीर, जे राजेंद्र प्रथम द्वारा निर्मान पामेलू छे, बदा विद्ध्या थोए गोखत कॉमेंट करीन जनाई दे जुन पे कंप्लेट फावेतों शे ने, कंप्लेट थाई शे ने, कोई टेंचन जेऊ नहीं ने, नेक्स्ट जहिए, तो चोल वन्स, दक्षिन भारत नी कडा अने संस्क्रूती नो सुवर्ण यूग, अग्यार मी सताब्दीना पुर्वार्द मा, चोल राजा, जे राज राज प्रथ अने राजेंद्र प्रथम जेवाजे राजवी हो छे, एने चोल सामराज जने सिखर पर पौँचाएडू, मतलब सम्रूदी सता अने जे स्थापत्य कला होई, चित्र कला होई, मूर्ती कला होई, ये तमाम बाबतों नी अंदर शे, पापा लेक्चर मांच वोते रहे, ये ह सो यह वो विकास करेलो, अने एमा बे राजवी हो नो फाड़ो गत्यानों से, बापा नो खोन आयो एकले उपाड़ो पीडो, ओके, आ समय गाणा मां, द्रवीड शेली मां, मंदीर निर्मान चर्मोत कर्ष पर पौँच्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च् मंदीरों ने विमान शेली ना मंदीरों क्यावाई, मंदीरों नी सामे स्तम्भो पर उभेला विशाल कक्ष मैन्या, जे मंडपम तरीके ओलखाता, आ भवनों नो उप्योग तहवार उत्सव नृत्य समारों माटे थतो, मंदीर नी चारे बाजु विशाल प्रदक्षिना प मंदप तो आपड़ी नागर शेली मां पन अता, पन आपड़ी नागर शेली मां जे मंदपो हता ने वई, ए मंदपो तंभो वाला नो ता, ओपन मंदप छे, दिवाल पर उबेला छे, थांभली ओ जोवा मलती, नती दक्षिन भारत ना मंदीरों नी अंदर, द्रविन शेल पर जे सुप्रसीद्ध ब्रुहदेश्वर मंदीर, जैने राज राजेश्वर मंदीर पन कहवाई शे, ए मंदीर बंधायों, आ शेव मत थी, एकले भगवान शीव साथे संकलायेलू मंदीर शे, तेमा देवी देवता, एसी वाई राजा राणी नी पन प्रतीमा ओ छे, आ अने प्रवेश द्वार पर द्वार पारदी पन मूर्ती शे, आ मंदीर नू निर्मान कोणे करावेलू छे, तो शेव राज राज प्रत्थमे, कया जग्या ये तो तमिल नाडू राज्यय नो अत्यार नो तांजोर जिल्लो कावेरी नदीनो किनारो ब्रुद्देश्वर म महादिव पन के हवा मावे शे, ओके अन शेयु मत्थी सबंदीता मंदीर शे, आ मंदीर नी दिवालो पर असंख्य शिल्पो कंडार आता, जे माँ सीव ना अवतारो, काली नागना मस्तक पर नुत्य करता, बाल कृष्णनी मूर्ती, राजानी सम्रुद्धी अने किर्ती न एनो पन विकास थयो, जे माँ तामबाना के कासाना सिल्पो जोवा मले, अने आ समय नी जे कासानी भगवान शीव नी जे नतराजनी मूर्ती शे, ये भारतिय धातु कडानो उत्तम नमूनो छे, एक्जामनी अंदर पुछाई गयेलो पन सवाल छे, अने आ नतराजनी जे मूर्ती भगवान शीव नी दूरेली आवती, नुर्त्य करता होई भगवान शीवेव, अमनाईय आवशे, ओके, चोल काल मा भीत चित्रो नू विशेश महत्वा शे, तीरू मयम अने ममुंदर नी गुफाव, काची कैलासनाथ मंदीर, वाइकुठ, पैरु मनना मंदीरो, ज्यां भीत चित्रो छे, एसीवा इस्थापत्य कला, मुर्ती कला, अने चित्र कला नो स्रैष्ठ समनवै थयो होवा नेकारने, आ चोल यूग जेचे, एने दक्षीन भारत नो सुवर्ण यूग मानवा महावेशे, जो भारत नो सुवर्ण यूग तमने पूछा ने, तो ग चोल मुर्ती कला जोई है, तो जहाँ भगवान सीव जेचे, एन अट राजनी मुर्ती छे, अवे उं तमने जेतलू कव, एकलव तमने मुर्ती माजोहिले जो, एक तो भगवान ना वाड ने जो, ओके, भगवान नो जे उँचका एलो जे हाथ चे, आ उँचका एलो हाथ, उचका एला हाथ ने जो पगवानना हाथ मां जे डमरू छे ए डमरा ने जो पगवानना शरीर उपर जे सर्प विटला एलो छे ए सर्प ने जो यहां जो रवा सर्प विटला एलो छे पगवाननों उचकाई गये लो जे पग छे ए पग ने जो जो शोना बदू हाँ आजे फर्तु जे राउंड छे है यहने प्रभामंड़ क्या वाई शू क्या वाई प्रभामंड़ तो प्रभामंड़ ने जो अब दीज वस्तु जोई हवे आप बद्दीज वस्तु कईक ने कईक प्रतीत करावे शे आप बद्दीज बाबत नो कहवानों कईक ने कईक अलग मतलब शे ओके एक एज मिनीट हाँ आई याँ पर अगनी शे सूच है अगनी शे तो अगनी ने जुओ क्लियर शे हाँ हवे कई बाकी नथी हवे जो ये आ कासा माथी बनेली नत्राजनी मूर्ती शे आनी डीटेल मां आपने जहिए तो जो शीवनी जे आ मूर्ती शे ने ये बे स्वरूप मां चे एक रोद्र तांडव और एक आनंद तांडव मतांडव नुत्य रोद्र स्वरूप मां चे जे डमरूत में जो यूने ए संसार ना सर्जन नू प्रतीक चे जे भगवान चीवनू डमरू जो यू आपड़े से नू प्रतीक चे तो यह मां थी संसार नू सर्जन थाई शे जे अगनी जोयो आपड़े ए विनाशनू प्रतीक चे भगवाननो उठ तोपग ए मोक्षनो मार्ग दर्शावे चे अन्य हवामा लेहराती जे जटावो शे ए गंगानदी ना प्रवाहनू प्रतीक गंगान दी ना प्रवाहनू प्रतीक अन्य भगवान ना शरीर पर वित्रडा एलो जे सर्प छैने ये सर्प कुंडलीक शक्ती नू प्रतीक छै कई शक्ती भई कुंडलीक शक्ती जे क्या होई शे तो मानस नी जे रीधनी हड्डी ओमा शक्ती रहेली होई शे आपनी जे रीधनी हड्डी ओमा शक्ती रहेली होई शे आपनी जे रीधनी हड्डी ओमा शक्ती रहेली होई शे आपनी जे रीधनी हड्डी ओमा कुंडलीक शक शीव नी आ मूर्ती जे छे अर्धनारी स्वरूप मां छे अने मूर्ती नी चारे बाजु फर्तूसु छे भई प्रभामंड़ छे प्रभामंड़ छे वैसर शैली जो ये तो ये नागर अने द्रवीण शैली नू मिक्सरण छे कया राजवी होए एने सरक्षना पेलू तो चालुक्या राजवी होए सातमी सदी मा अने अन्य नाम एने करनाटकी शैली पन क्या वाई का इंक्या आजे चालुक्या साशको जे छे ये कया राज्ये ना विस्तार मा शाशन करता भई करनाटक मा क्या करता करनाटक मा अने अनो व्याप विंध्य प्रवत माला थी लई अने क्रुष्णा नदी सुधी फैला येलो छे है विंध्य थी लई अने क्रुष्णा नदी सुधी लियर योगदान आपनार शाषको जो ये वैसर मा तो बादामी अने कल्याणी ना चालुक्य मान्य खेतना राष्टको टो वारंगलना काक्तिय शाषको अने देवगिरी ना यादवो आलो को ये वैसर मा योगदाना पेलू शाष्णा अने वैसर शेली ना मंदीरों लाडखा मंदीर जे एहोल मां चाहे दोड़ा बसपा मंदीर बादामी नू मंदीर दुर्गा मंदीर अने मैगूती नू जाइन मंदीर मंक्य विसेस्ता शोचे साइब तो मंदीर ना मुख्य बे अंग्स एक वि मान अने एक मंडप विमान एटले केकन outcome मंदिरों अने मंडप जे चे तो आपने ख्याल चे मंडप से मंडप टली तक हो पर्ता स्तंभो परता केल लााँ चे roz potato मंदीरों औरो जोप तापन द्रवीड शैली मा स्तंबो जोवा मले तो वैसर मा पन जोवा मले मंदीरों मा शिखरों नी उन्चाई ओची तथा प्रदक्षिना पत खुला चे दरवाजा स्तंब अने चत पर बार्धीक कोतर्नी काम करवा मा आवतु मंदीरों मा जतील कोतर्नी काम सिडिदार शिखरों अने मुर्ती द्रवीड शैली नो प्रभाव जोवा मले बेनू मिक्सरण चे ने शैनू मिक्सरण चे साइब नागर अने द्रवीड अने मंदीरों मा चौरस आधार अने वक्राकार शिखरों एमा नागर शैली नो प्रभाव जोवा मले बनने शैली जोवा मले शे जीपीएससी एची वर्ष बेच नी वित्रों वाद करिये जो एक वर्ष नी बेच लेवा मागो शो तमे तो 34,000 फीमा 50 टकाना डिसकाउंट स साथे 70,000 मा मले शें 50,000 रूपया वाली जे बेच छे मतलब बेवर्ष नी वेलिडिटी वाली यानी 50,000 फीमा 50 टका डिसकाउंट साथे तमने 25,000 मा बेच प्राप्त थाई शें ओके हाँ 25 तारीक थी 31 तारीक सुधी डेमो शें पहली जुन थी बेच नी रेग्यूलर शरू धुआत करवा मा आवे शें तमाम प्रकार नुँ मत्रीयल, तमाम प्रकार नी टेस्ट, तमाम प्रकार ना ई-मेगेजिन तमने यहां थी मलवा पात्र रहे से जे विद्यार्थी ओफलाइन बेच माँ एडमिशन लेवा मागे गांधी नगर माँ आवी अने ग्यान एकेदमी मां रुबरू भणवा मागे शे ने 7-8-9-10 तारिके डेमो लेक्चर चे सवारे 8 वागे 7-8-9-10 एतले आवती जून महिनानी बेच बार तारिक थी शरू लाइन बेच माँ एडमिशन लेवा ना छे याने लाइव बेच पन फ्री ओप चार्ज मां मलवा पात्रा छे फीस केतली छे 45,500 पन डेमो पहला जो तमें कंफम कराओ छो तो तमारी फीस रेसे 35,500 साथ तारिक थी 11 तारिक सुधी मां फीस बर्सो तो 38,500 अने 11 तारिक पची फीस बर्सो तो 45,500 जो लाइ माँ एडमिशन लेवा मागो तो अईया थी संपर्क करी शको ओफलाइन माँ एडमिशन लेवा मागो तो अईया थी संपर्क करी शको क्लिया अगे जो ये विजयन गर्षाइली तो विजयन गर्शां भलत शामराज्यणि राजदानि कहीं chỉ सया भई हम्सी अहीना स्थाशको ये द्रवीड स्थापत्य शैली ना एक स्थानीक स्वरूप नो विकास केरों अन्या स्थानीक स्वरूप एटले कई विजैनगर शैली अईया पर बिजापूर नी इंडो इस्थापत्य कलामो पन प्रभाव जोवा मले सैब आनो प्रभाव जोवा मले एननू एक रिजन एछे कानके विजैनगर सामराज जेचे ने एननो अंत ताली कोटाना युद थी आवेचे ताली कोटानू युद एटले राक्षसी तंगड अंत ताली कोटाना युद पची विजैनगर उपर जेचे इकोनू साशनावी जाई छे तो विजापूर ना मुस्लीम साशकोनू साशनावी जाई एतले आ विजैनगर सैलीमा बनने मिक्सरण जोवा मले शे उदारन लोटस महेल जेमा मीनार अने गुंबज नो पन प्रियो युग थे लोशर एनी विशेशता तो परिशरमा मंदीर सहीत अन्य प्रवुतियों माटे ना पन भवनों अता विजैनगर सैलीना खास भवनों जोई तो अमान्न मठ अने कलियान मंड़ आ मंदीर सिवाई ना जे छे ए अन्य भवनों छे अन्य मंदीर नो केंद्रीय एक कलियान मंडब तरीके ओलखा थो मंदीर नी वच्चो वच जे सभाकक्ष छे जे हौल छे एक या नाम थी ओलखाई कलियान मंडब मंदीर नी दिवालों क्वत्रणी काम अन्य भुमीतिक आक्रूती होथी सजावाती चारे बाजो गोपूरम बनावा मा आउता बहुवज अगत्यनों क्वेशन ओके एक ओखत अल्रेडी एक्जाम मा पूछाए गेलों छे द्रविर शैली ना मंदीरों नी अंदर गोपूरम हता ये तो एनी लाक्षनिकता छे जे पन चारे बाजो गोपूरम हता ये वी लाक् विजय नगर मा वधारे उंचा अने क्वत्तरणी युक्त भव्य अलंक्रूत गोपूरम बनावानी शरुवात थाई जेने राई गोपूरम तरीके ओडखवा मा आवे चे आवे तमने नौर्मल सवाल पूछी ले ओके हाँ के द्रविर स्थापत्य शैली अंतर्गत आवेल विजय नगर ने अंधर राई गोपूरम आपने गोपूरम देवी देवताओ नी विशाल मूर्ती ओथी अलंक्रूत गोपूत गोपूरम विठल स्वामी मंदीर अने हजारा राम मंदीर विछल स्वामी मंदीर और राम मंदीर बहुँ इजीली तम ने याद रही जाए विज़ेहिन अगर सामराज जशे और विज़ेहिन अगर शहीली ना जे मंदीर वह शहीद आज़ तो वी हूँ विज़ें वी वी विछल स्वामी नौ heritage man नायक शैली नायक शैली छे आने अन्य मदूराई शैली तरीके पन ओलखवा माँ आवेश तो पची मिनाक्षी मंदीर जे मदूराई माँ आवेलू छे इकई शैली माँ होई नायक शैली माँ स्री रंगम मंदीर अन्य चिदंबरम मंदीर ए नायक शैली ना एक्जामपल छे एनी विशेश्ता तो द्रवीड शैली नी बद्धीज विशेश्ताव उप्रांत एक मुख्य विशेश्ता छे मंदीर परिसर अन्य गर्भगरुह नी चारे बाजू कौरीडोर नू निर्मान थयू जेने प्राकारम तरीके ओलखवा माँ आवेश प्राकारम सुचे तो गर्भगरुह नी फरते कौरीडोर थाई ओके हाँ एने प्राकारम ए प्राकारम ए नायक शेली एतले के मदुराई शेली नूँ एक विशिश्ट लक्षन छे मंदीर ना विभिन्न भागो ने एक विजास साथे जोडवा माटे छत धरावता प्रदक्षिना पत अने दरीक जग्याए बारीक कोतरनी काम शब्दोनेज पकडवाना भई आमाथी काई तमने आखा नाखा बेठे बेठा मुद्दा ना पूछे कोई दिवस राई गोपूरम पूछे प्राकारम पूछे मन जडास अतुक नो तुई पूछे स्तंबो ताके नो ता ये पूछे प्रदक्षिना पत बंद चेक खुल्ला चे येव पूछे शिखरोक येवा चे येव पूछे आवुज पूछे बीजु कईन पूछे मंदीर परिशर मां एक विशाल सरोवर जे सवर्ण कमण सरोवर तरीके ओड़ खातु आ शैली मां गोपूरम नी कड़ा उतक्रुष्ट स्तरे पहुँची अन्य मंदीर निर्माण मां सवथी उचा गोपूरम जो कोई हो आई तो ये है नायक शैली मां छे बैं नायक एतले क अधूराई शैली मदूराई शैली ओके हां अने इतला माटेज विश्वनु साउथी मोटू गोपूरम जे छे साउथी मोटू गोपूरम ए मिनाक्षी मंदीर मदूराई नूशा अवे तमें काई याद नराखोन खाली एतलू साइब याद राके लियोंने के विश्वनु साउथी मोटू गोपूरम जे छे ए मिनाक्षी मंदीर नूशे जे मदूराई मां आवेलू छे तो तमने एपन खबर पड़ी जै के मदूराई एक शैली छे अने मदूराई शैली इतले नायक शैली तो गोपूरमनो सौथी वधारे विकास चो कोई शैली मा था यो होए तो यह मदूराई शैली मा था यहलो शे ओके आहां अने प्रकारम प्रकारे जे छे यमा कोरीडोर बनावा मा आव ता पर राइगो पूरम पाच्छा एवीजै नगर शैली मा आवे होईशल शेली तो करनातक ना मैसूर श्चेत्र मा द्वार समुद्र ना होईशल वन्ची यादव ओए अग्यार्थी चौद मी सदी दर्म्यान साशन केरू तेमा हेली बेड, बेलूर, स्तुरूंगेरी जेवास थळो ये मंदीरोणू निर्मान थाईू मंदीर जतील दिजाइन धरा होता, तारा ना आकार्मा एटलेक, तारा किया योजनामा बना वा मा वता, आया याद राग जो होईशल सेली जेच्ँ होईशल सेली नीवो अगत्या नी आ विशेसता चे मंदीर तारा आकार्मा बनता मुलायम रेतिया पत्थर नो उप्योग थतो अने मंदीरों उची जगती पर बनावा मा आउता हवे जो आपने जगती नी जारे वात केरी ने नागर शैली मा त्यारे हो तु कि नागर शैली ना मंदीरों मोटा भागे जगती पर बनता पन द्रवीड शैली मा आवी विशेस्ता जोवा मनती नै बट यस द्रवीड शैली ना अंतरगत आउती होईसल शैली ना मंदीरों जगती उपर बनता जगती उपर बनता होके भाई हाँ मंदीर नी दिवाल पर महभारत रामायन भागवत कथा आधारित को तरणी कान थयू छे मुर्ति उनोपन उप्योग करायो दरेक होल पर शिखरों बनावा माएवा दिवालों अने सीडियों जेचे जिंग जेंग पेटन मा आती साइब जिंग जेंग पेटन इतले आप जेंग जेंग पेटन क्या वाए जेंग बेल्लूर मा आवेल हू चन्नाकेशव मंदीर अने हली बेड मा आवेल हू ओई सलेश्वर मंदीर कर यू छे है हूई सलेश्वर मंदीर विप मेरी टू पानी मा गाई लू रूपेज भाए ओके एकज मिनिट आव यस चालो मित्रो ओके हाँ तो जी पी एस सी हाँ बरो बर्शे बरो यस चालो भारतिय हस्त कड़ा कापड उपर नी हस्त कड़ा होई लाकडा उपर नी हस्त कड़ा होई काच उपर नी कड़ा रमकडा उपर नी कड़ा आवी घणा बधा प्रकार नी हस्त कड़ा नोजे टोपीक छे ए जी पी एस सी माट ए घणो अगत्य नोशे जोई ये मा तो पहला जी पी एस सी एचिवर जे मा तमें अत्यारे लेक्चर जोई रहियाँ चो एमा जावेचे सवारे आठ थी 10, 16, 16, 16 बार जे विद्यार्थी ओफ्लाइनमा एड्मिशन लेवा मागे शे ज्यानलाई मां अन्य जीपी एसी नी बेच मां ओफ्लाइनमा एड्मिशन लेवा मागता होई इवा विद्यार्थी माते 7, 8, 9, 10 तारिक है सवारे 8 वाग्ये डेमो लेक्चर शे अने 12 तारिक थी बेच रेग्यूलर शरू थाई फीश्चे पिस्ताली स्पान्सो बड़ तमने मले शे यस ओका डंडड़ हाजी बड़ फीश्चे पिस्ताली स्पान्सो बड़ जो डेमो पहला कंफ़म कराओ चो तो तमने मले शे 3,500 वामा 10,000 डिस्काउंट रोकड़े रोकड़ू मले शे ओके हा सात तारिक थी अग्यार तारिक यतले के डेमो ना समय दर्म्यान जो तमने एड्मिशन कंफ़म कराओ चो ओफ्लाइन नी अंदर तो 38,500 रूपया मा यतले के 7,000 डिस्काउंट मले अन जो ग्यार तारिक पची तमें फीस पे करवाना चो तो पूरे पूरी 45,500 रूपया फीस पे करवी पड़ से जे विद्यार्थी ओफ्लाइन बेच में एड्मिशन ले से एन लाई बेच फ्रीमा मलवा पात्र चाहे ओफ्ला ए सामान्य रिते हाथो ना कौशल्य द्वारा तैयार करवा मा आउती रचनातमक वस्तुओ बनावानी कड़ा छे हस्तकड़ा एटले सु तमारा हाथ वले तमें जे कोई पन कड़ाने आकारा पोछो तेने हस्तकड़ा क्यावाई आ धुनिक समय मा तो कितलेक मशीन और उपक परोणोंनी मदथ्थी बने छे ओके भारत ना घणा राज्यो पोतानी आगवी कड़ा माटे जानी ता छे अन्य प्राचिन भारत जे छे ए हस्तकड़ा बाबते खुबेज समरुद्ध तो एक समय भारत रेश्यम मार्ग थी पोतानी जे वस्तुओ छे यूरोपना डेशोँ आफरीका पच्चिमी अशिया जेवाददेशों मां निकास करतो आज ये रेश्यम मार्ग चाने ये रेश्यम मार्गनों एदले के जे मार्ग ती खास करीने रेश्यम व्यापारत तो एनो मोट्टा भाग नो विकास चे नी कुशान वंस सथे संक्लाएलो चै अन् जो कोई स्पेशल राजवी ने लेवा जईया आपड़े तो कनिशक ये खासो विकास करेलो रेशम मार्ग नौ भारती हस्तकळा मां कई-कई कड़ा छे बई माती नी हस्तकळा काईमी हस्तकळा अन धूली एटले के रंगोली हस्तकळा एमा सव प्रथम जो ये माती नी हस्तकळा तो माती नी वस्तु मनुष्य ना प्रारंभिक शिल्पो नुँ एक प्राचीन नमुनो मानवा मा आवे छे, प्राचीन समय मा ज्यारे कोई धातू नोती, ज्यारे काच नोतू, चामडू, येवी कोई खबर नोती पड़ती, त्यारे मानसे माती माती शिल्पो बनावानी वाद करेली छे तो एमा सव प्रथम शिल्प हो तो माती ना एमा सव प्रथम पुरावो पाकिस्तान मा जे महेरगड छे ये महेरगड खाते थी आपने मलाए छे मनुष्यना जीवन ना प्रारंब साथे माती ना उप्योग नो प्रण प्रारंब थयो माती काम मा समयान तरे परिवर्तन है वा जे थी माती ना वासनों ने हस्त शिल्पना गीतो एवा नाम्ती ओडखवामा आवे छे एना बे प्रकार छे एक पकवेली माती नी हस्त कड़ा छे एक चिनाई माती नी हस्त कड़ा पकवेली माती मा पण बे प्रकार आवसे एक साधी पकवेली माती नी हस्त कड़ा एक चित्रात्मक पकवेली माती नी हस्त कड़ा मतलक पकवेली माती पन उपर जे छे एक चित्रो वगेरेक एक दूरेला होई चीनाई माटी माँ पन बेचे साधी चीनाई माटी अने चित्रात्मक चीनाई माटी जो ये साधी पक्वेली माटी नी हस्थकला तो उप्योग चाक अने सांच प्राचीन समय गाळा माँ जे छे या साधी पक्वेली माटी चाक अने सांच आवात पद्धति ओथी बनाववामा आवती भारत मा सिसाने पोलीश करिया वगर ना वासन ने पण उत्तम मानवामा आवेश सौथी वधारे आवाजो साधी पक्वेली माती ना वासनों आपने मलता होई गुजरात ना कचमा उत्तर प्रदेस ना कानपूर्मा अने राजस्थान ना अलवर माथी मुटी मात्रा माँ साली पक्वेली माती ना आपने वासनों प्राप्त थाएला छे आना थी आगड चित्रात्मक पक्वेली माती मां जो आपने जोईए तो लाल अने काला रंगना वासनों जोवा मले छे एनू प्रथम स्तर लाल छे अने जे चमकदार स्तर छे एकेवा कलर थी एने चमकावेलू छे काला कलर थी यस चित्रात्मक पक्वेली माती ना अउशेशो दक्षेन भारत मां जे पुंडू चेरी शे ओके एनी पासे आवेलू अरिक मेडू नामनू स्थल कईू स्थल छे अरिक मेडू नामनू स्थल त्यां थी आपनने आ अउशेशो प्राप्त थया छे एसीवाई गुप्तकाल अने इंडो इसलामिक परंपराना आगमन साथे चलकती माटीन आवासनों जोवातों मरता था प्राचिन समय गाला थी पण आ समय गाला थी पची जे छे ये वधू मात्रामा आवासनों जोवा मलाए छे गुप्तकाल ने इंडो इसलामिक परंपरामा साधी चिनाई माटेनी हस्तकडा तो मुख्य केंद्रों मां गुजरात आसाम पच्छी मंगाल अने उत्तर परदेश मुख्य छे एमां कया साधनों नो समावेस थाई तो आपने जेनेश टाइल्स कईये छे जे आपने जमीन उ पर अथवा तो दिवालू पर टाइल्स लगाडिये छी ए टोईले बातरूम ना फर्ष पर होई छे पछी वासनों मां तो कप पर काबी जे छे ओके हाँ कप छे आवा घणा बधा चीनाई माटीना वासनों चाप इवानों कप फ्यमस छे बद्धाने खबर जोई छे आ चीन अधयना स्थोड छे चीनाई माटीनी हस्तकला माथी सुन्दर अलंकरुत करेला चित्रों भी संगारेला पत्रों बनावा मां आवेच्छे जная है चीनाय माती ऑछे है ये चीनाय माटी पने चीत्रत्मक माईश मतलब के वासनों नी उपर जे छे इच चीत्रों दोर्वा मां जैपूर जैचे ने जैपूर मां आवेल नील वासनों एतले के ब्ल्यू पोटरी ए चित्रात्मक हस्तकडानों उतक्रुष्ट नमूनों शे आ बाबत ने खास याद रागजो घणीबधी अगत्यानी शे बाबत ने खास याद रागजो कापड नी हस्तकडा तो वैस्वीक्स तरे भारतनी कापड हस्तकडा एक आगवी ओडख धरावे शे केम कारण के भारत नों जे कापड नों इतिहास चे ये इतिहास घणो समरुद्ध शे पातण ना पटोलाने याद करो ढाकानी मलमलने याद करो मदूराईनी साडी होई कांची पुरमनी साडी होई ओके आब द जे कापड उद्योगना जे महत्वना कैंद्रो शे ये वर्षो थी समग्र विश्वनी अंदर पोतानी ओलक स्थापित करीने बेठा चे एमां एक शब्द छे आरिय वस्त्रा आनों अर्थ सू थाई छे तो कुद्रती स्त्रोतो थकी कापड उत्पादन औने कापड हस्तकड आने तैयार करवी कुद्रती स्त्रोते टले शन होई कपास होई आजे लिलन कोटन जे छे एमां थी कापड तैयार करवू अने एक आपड जे छे एक आपड उपर कला कारी गरी करवी अने आरिय वस्त्रा तरीके ओडखवा मां आवे छे राज्यों मां विविद भोगोलिक परिस्तिती अने आबो होवानी विविद ताने कारणे जुदा जुदा कापड नो उत्पादन थाई छे जे मां दक्षिन ना मैसूर नी सिल्कसाडी कश्मीर नी पच्छीम नी शाल पश्मीनी शाल आनू नाम चे पश्मीनी शाल जो के वाई शाल बवज प्रसीद्ध चे वाई बवज प्रसीद्ध चे गुजरात नी बांथनी पच्छीम बंगाल नी जमदानी साडी अने ओरिसानी चंदेरी साडी आज ये चे ज्वेते विस्तार नी प्रसीद्ध पामेल कापड कड ऑई पश्मीनी साल नरेंदर मोदी साहिब जय चेए करक करेक पेरे चे चेए अंगे यहुँ सोशल मीडिया मां जोई उच्छे वास्तविक्ता में पश्मीनी साल पेरे चे के नई ये तो साहिबने अने अने स्टाफने खबर होया आपड़े कोई आपवा ने प्रावधान नती कापड हस्तकडा ने बे भागमा विभाजित करी शकाई एक चापकाम औने रंगकाम बिजुचे भरत कडा आने गुथन काम तो चापकाम औने रंगकाम माझे ये तो कापड उपर चापकाम औने रंगकाम करी नवी कापड नी हस्तकडानु निर्मान करवा मावे शे खासकरीने जे लाकडाना ब्लोक छे एना उपर मुद्रित कापड उपर जुदी-जुदी भात पाडवा मावती वह चे लाकडानु ઉર્વલોક एતલે અ્રલી એક ૫ારમેट વઈશે અના પરડ જે પાથરવા મૂક્વા મૂઓવવે आनि एना पर अलग अलग रंगो जे छे अथवा तो चापनी जे छई छापनी थी घसी अन चापने कापड पर बेशाड़वाँ आवे शे डामडाव मां हजी पन आवी जे दुखानों छे दुखानों मौजुद छे आपड़े जे माताओ बेहनों बदी ओशीका इंधोनी आवी बदी जे भरत गुथण नुँ काम करती यहने प्याला चापपा मां आउता अने पच यहनी डिजाइन डिजाइन उपर भरत गुथण क आवे छे अने आ रीतिये जे तैयार थेलू कापड़ोए छे एन शू कहवा मा आवे बई लहरिया लहरिया ना प्रसिद्ध स्थड़ो जो यह तो राजस्थान मां आवेल जैपूर अने जोधपूर अने जोधपूर पची छे टाइएंड डाई तो राजस्थान अने गुजरात अने राजस्थान नी बांधणी ने अलग अलग प्रकारें रंगवा मा आवे छे जे कई कड़ा थी रंगवा मा आवे तो टाइएंड डाई डाई लियरू नेक्स्ट कलमकारी तो घाटा वनस्पती रंगो ने कपड़ा पर हाथ वड़े चापवा मा आवे छे जे आंध्रपरदेश गुजरात अने ओरी सामा फ्रेमस छे खासकरी ने गुजरात नी अंदर जे मातानी पछेडी नामनू जे भरत्मु थन छे बहु फ्रेमस छे मातान अने हाल मां जो बारतिक कला माते कोई प्रसिद थोड हो समग्र बध्धा राज्यो मां लग्वग बारतिक कला चाले छे पड़ पटोला बद्ध्येज बनता होई sih पड्ढ़ पाटणना पड़ेश बंता होई पड़रे नामने अलग जाखी ओड़क होई एम बार्तिक कला समग्र भारत मां फेला एली शे पण एमां मध्य परदेश औने पच्छीम बंगार जे छे इबार्तिक कला ना खासा प्रसिद्ध स्थड़ो शे उद्भव याद राग जो ओके आने सेनी साथे संक्ड़ा एली शे तो कापड ने रंग काम करवा साथे भरत कला अने गुन्थन कला मां जो ये तो कापड पर सोई ना उप्योग थी उपसावेली भात एतले भरत कला एमां सोना नो पन उप्योग थाई चांदी रेशम तथा कपास ना दोरानो उप्योग थाई शके याद राग जो आपड़े जंडरली जे चे आपड़ा घर माजे इमाता बेहने उप्योग करता होई एक पास ना दोरानो उप्योग करता inosता होई जहे एमां सोना ना तार पन यूस थाई चांदी रेशम पन यूस थाई शके प्रकार ना चे तो फूल कारी आरी भरत, आबला भरत, चिकन कारी अने पिपली भरत ओके आ प्रकार नहां आबला भरत छेनी अम्रेली भावनगर सौराष्ट्र नो विस्तार जे छे न त्या आबला भरत मोट्टे बागे फेमस छे प्रसीत छे फुल कारी तो भरत भरेला रंगीन कपड़ा ना टुकड़ा पर भरत काम करी फूल पाडवानी एक कड़ा छे अनो अर्थ थाई छे फूल बनावू अनो कई पद्धती छे रफ पद्धती साहिब आ कई पद्धती छे तमने ख्याल होई तो आपड़े कोई कपड़ू परती फाटी जाई तो आपड़ेन रफू करी देए शू करी देए रफू आजे रफू करीए छे अने एक कज साथे एक जग्या पर घणी बदी सीला यह अमारी देए छे यह भाग जे छे यह दो राथी उपसी जाई शे तो बस आज पद्धती थी फूलडा बनावा माह आ पद्धती क्या वाई पंजाब हरियाना अने दिल्ली नी अंदर आपद्धती फेमस चे जाईपूर यह जरीकाम माटे प्रसिद्ध चे और तणसाई जे छे एक प्रकार नी भरत गुंथन मां गोठोमण नी कड़ा चे तणसाई एपन भरत गुंथन नीच कड़ा चे चिकन कारी भरत काम, चिकन कारी क्या वाई छे लखनोनी कपडा बनावानी संस्कुरूती छे है तेमा फुल औन सुन्दर भात माटे सफेद दोरानो उप्योग थाई छे सुत्राव कापड न उप्योग थाई छे पोलिष्तर कापड न उप्योग थाई छे एत्तु याद राखी जो चिकन कारी भरत काम जे छे एक कया शहर नूँ प्रसिद्ध चे भई लखनो कश्मीर तो कसीदा भरत काम नी कारी गरी माटे जाणी तो छे सामान यरी ते कसीदा भरत काम एक काश्मीरी शॉल पर करवा माँ आगे छे जैमा फूल वेली ना आकारोना रेखांकन अने रेशमनी साडी नो उप्योग करवा मावे छे आवा प्रश्णों साइब मने क्या टाइम पर आम पूछाई शके कई पद्धतिती पूछाई शके मोट्टा भागे चाने कड़ाओ माती जे प्रश्ण तमने पूछाई से जोड का आधारित पूछावानी शक्यताओ वद्धारे श्यौड का आधारित पूछावानी शक्यताओ पुष्कड मात्रा मां शे सिंगल प्रश्ण बहु ओछा मात्रा माँ उसे हिम्रू शाल तो मध्यकाल मां मुसलीम शाशकों ना दरबार मां ते खुबज लोक प्री आती इस शाल मां शाही वस्त्र और हिम्रू सामगरी नो उप्योग थतो महाराष्ट ना ओरंगा बाद मां हिम्रू शाल बनती वड़ी कई जग्या पर बनती महाराष्ट ना ओरंगा बाद नी अंदर हिम्रू शाल ने बनावा मां आउती हिमाचल प्रदेश तो चम्बा रुपाल मां चम्पा पहाडी चित्रकलानी असर जोवा मलेशे भगवान क्रश्ण नी कथाओने वर्णवा आ रुमा लो सुक्ष्म भरत कामनी साथे लिला पिला अन केशरी रंगो मां तैयार करवा मां आउता मध्यप्रदेश तो महेश्वरी साडी कई साडी भई महेश्वरी साडी फैमस चे मध्यप्रदेश नी महेश्वरी साडी सुतर अने रेशम ना दूरावनू मिक्सरन करवा मां आवेशे सौनेरी जरीना भरत काम थी अलंकीत थैलिया साडी बन्ने बाजू पहरी शकाईश महेश्वरी साडी क्या नीशेवई मध्यप्रदेश नी करना तक तो कापड़ पर कस्तूरी मां आडी वक्राकार शिलाई द्वारा सुन्दर डिजाइन भरत काम करवा मां आवे हाथ कारीगर नी बनावट चालूक्य काल थी चाली आवती होवानू मनाई चालूक्य काल एदले कयो काल तो शाइब जेने वेशर शैली ने प्राध्यान नी आपेलू ओके तो करणाटक मांटे नी जे छे है ए आ खळा खास याद राग जो प्रधान मंत्री काउशल विकास योजना हे ठण जमू कश्मीर नी अंदर एक नामदा हस्त कला छे जें पाटनी पटोला नी कला छे ने संखेडा नी फरनीचर नी कला छे हम जमू कश्मीर नी कापड तो द्योक्षेत्रीक नामदा हस्त कला छे आम्तो नामदा हस्त कला जे छे छे हुए लगबक खतम थवा पर अई भी छे पन येंना पुनर जीवित करवा माटे सपें बेहजार 21 ना वर्षे जेचे पाईलट प्रोजेक्ट नी शरुवात करवा माएवी आ नामदा हस्तकला एक घंताना उन माथी बनावा येलों गाली चो छे इस नामदा हस्तकला माथी शू बने चाहे बहई कहिटाना उन माथी गाली चो बनावा मा आवे शे अने जेनो उद्भव अकबर ना शाषन दर्म्यान थाये लो शे खास याद राके ले जो नामदा हस्त कळा प्रधान मंत्री काउशल या विकास योजना जमू कश्मीर नूछे आ कहताना उन मा थी गाली चो बनावाई अकबर ना समय आनी शरुवात ती धातू कड़ा जोईये तो सव प्रथम उप्योगी धातू होई तो इतामबू जेनो उप्योग क्यारे शरु थे ओतो इस्वीशन पुर्वे 5000 वर्ष पहला सव प्रथम वकट मानवे जो कोई धातूनो उप्योग कई रो होई तो ये तामबार नो जूप्योग करौ तो लोखंड बोखंड काई मेलू नो तू तीन नो उप्योग क्या रे सरू किरो सेब इस वीशन पूर्वे त्रण हजार वर्ष पहला अन कासू तो ये तीन अन तामबा ने मिक्सरीत करी अन कासू बनावा माई उजो आरिते याद राग जो अईया पर तामबू लखो अईया पर ज, प, ती, का लखो तामबा मा तमें जसत भेड़वो तो पित्तड बने तामबा मा तीन भेड़वो तो शू बने भई कासू बने शा कासानू उत्पादन तो उत्तर परदेस ना इटावा अने सितारपूर तेमज वारानसी तथा मुर्दाबाद मा थाई शे अने धातू शिल्प माटे अगत्यना जो समग्र भारत मा कोई स्थल होई तो वारानसी मुंबै भूज चैननाई अने पंजाब अ धातू शिल्प माटेना अगत्यना शहरो श मा वारानसी नी धातू शिल्प कलाने भगोलिक दर्शन ना रूप माँ 2016 मां मान्यता आप्पा माईवी छा मतलब समग्र भारत नी अंदर धातु शिल्प कडाक्षेत्रे सौथी अगत्यनु जानितु कोई स्थल जो होई तो एक कईू छेवई वारानसी छा वारानसी एनि बे महत्वनी पद्धती छा एक चैंजिंग पद्धती एक रिपाउस पद् मतलब तीर बाजुथी कोई पड जे छेए ठोसक पद्धती द्वारा उपरनी तरफ एक कडरी गरीगरी ने उप्साव आ मा माव्या आवें छो अब्बेय पद्धती एक चैंजिंग औने एक रिपाउज राजस्थान ना घणा विस्तार मा मिना कारीगरी कळा लोग प्रिय अशे अब्बुषण ना प्रकार साथे मिना कारी विस्तार मा घणा घणा प्रकारुमा मा मिना कारी होता लोग जैपूर आभूशन ना प्रकार तो एक जड़ाव आभूशन साइबा जड़ाव एटले जड़ेला आभूशन वो येवा येवा नहीं सोना चांदी के हीरा मोती जेवी जे किमती धातू हो शे एना उपर पत्थरों जड़ी ने तैयार करवा मावे आपड़े तमने ख्याल होए तो वीटी नी अंदर जे छे ऑविबदी धातू आपड़े एड़ करता हो ये फॉर एक्जामपल आवीटी छे तो वीटी नी अंदर हीरा यूस्त करेला चे सु करेला चे हीरा डाइमंड यूस्त करेला चे तो आजड़ाव आभूशन क्या वाई मन का अभूशन तो किमती धातु ओ पत्थर ना मन का उथी बनता अभूशन छे अने एंतिक प्रकार ना तो राजा महराजा ना समई ना जे जुना अभूशनों छे एने एंतिक अभूशन क्या वाई अभूशन ना प्रकार केतला छे भई तण प्रकार छे चांदी ना अभूशन तो खास करीडे फिलिग्री टेकनोलोजी द्वारा बने छे अना फिलिग्री टेकनोलोजी नी अंदर चांदी ना तार नो उप्योग थाई छे जन्रली जे आपणे बनता ओई एछे एटले आपणे जे चांदी ना अभूशनों बनावता ओई एछी है ये कोई टेकनोलोजी थी नथी बनता पन चांदी ना प्रसिद्ध आभूशनों फिलिग्री टेकनोलोजी द्वारा बनावामा आवे ना फिलिग्री टेकनोलोजी ये ओडिस्टाा राज्याना कटक विश्तार नी खासी फैमस छे अन केटली फैमस छे के यह ने जियोग्राफिकल इन्डिशेश एंटले के जी आइटेग आपवामा आवआवयोच है पन क्यानु करीम नगर्ना फिलिग्री कारिय ने जी आइटेग आपवामा आवयोच छे फ अने जे शत्पत ब्रह्मन नाम नो जे ब्रह्मन ग्रंथ छे एमा थी पण उल्लेक मलचे कांच के कच्च नाम थी कांच ना प्राचीन पुरावावो राजयस्थान नु आहर अने हस्ती ना पूर्माथी आपन ने प्राप्त थाई शे याद राखवा जे बस्तु काच नो सव प्रथम उल्लेक आपन ने क्या थी मलचे तो महा भारत मा थी मलचे शत्पत ब्रह्मन ग्रंथ मा थी पण मलचे कांच अथवा कच स्वरूपे प्राचीन केंद्रो जो हो येना प्रसिद्ध तो राजस्थान नु आहर अनहस्ती ना सवर्ण मिनाकारी करवा माटे कोई साहनितु स्थलतो प्रभातगड कुंदन कला माटे जैपूर अने नाथद्वार अनु पित्तल पर जो मिनाकारी गरी करतु होई तो राजस्थान नु जैपूर अने अलवर जैपूर ने अलुवर आ केंद्रों ने याद राकी ले जो पकड़ी नवे चर्म हस्त कड़ा तो पहलाना समय मा वाग हरण अनि उटना चामडा नो उप्योग थतो तो जे आपने मोजडियों बनावता होई पट्टा बनावता होई मशक बनावता होई टोपी बनावता होई तल्वार राखवाना मयान बनावा मावे आब दुजे छे पची यहमा कैक ने कैकू पर जे भरत गुंथन थायेलू होई तो आजे चर्म हस्त कड़ा चे यहमा सव बिकानेर नी जे मनोती कड़ा चे यहमा उन्ट्नाचामडान उपव्योग करवा आवे शहे औने नहां मनोती कड़ाने पुस्तकला पन क्यहवायी छे ⁅ं0 जो चाम़ा उध्योग माटे राजस्थान अति प्रसिद्ध छे ⁨, राजस्थान मापन आ प्राचीन कड़ाश उत्तम नक्षी काम द्वारा लाकडाना फरनीचर बनावा माँ आवे जेमके हिमाचल प्रदेश ना बे शहरों एक भरमोर अने एक चत्रारी शहर एक कास्ठ कड़ाना उत्तम नमुनाव मले कश्मीर फरनीचर बनावा माटे महत्वनु के अंदर छे त्यारे जे छे एक खासकरी ने अखरोट ना व्रुक्ष वीशे आपड़े चर्चा करेली और यूट्यूब नो डेमो लेक्चर नो तो आपड़ों तंतु वाध्य हतु आपड़े लेक्चर नी शरुवात नी अंदर जे वाध्यों चलावेला छे ए वाध्यों माँ जे तं करीन जणावानू छे कि ए तंतु वाध्य नी अंदर एक तंतु वाध्य येव ओतु कि जे माँ अखरोट ना लाकडा माथी बनेली लाकडी नो उप्योग थातु चालो ओके अन्य देवदार ना लाकडा नो उप्योग थाए चे कश्मीर फरनीचर मा गुजरात माँ वैश वोई तो सूरतनू चिन्टामणी देरासर औने अमदावादनू शांतीनाथ देरासर ओके तो मित्रो अईया पर आपड़े आपड़ा मैरोथान लेक्चर ने थी एंड करिये शिये घणा बधा टोपीको आपड़े कवर करेला चे मंदिर स्थापत्य नी विविद शैलिवो आपड़े कवर कई री शे ओके हस्तकडाव ध्योग ने आपड़े कवर कई रो शे साथे साथे आपड़े जे चे ए आपड़ा वाध्यो जे चे तंतु वाध्यो चे सुशीर वाध्यो चे अवनाध्य वाध्यो चे ध्यन वाध्यो चे ए वाध्यो ने कवर कई रा चे भारत ऐसिति ये संगीत साथे संक्ला आयेला घरान कहणा आवह ने पंट यें पर कवर कीईना आप Правा से बद्ध होपह नहीं अपड़» में आजनल साथा अपड़ल 6 चैला संस्कुरूतिक वार्षा साथे संक्ण counseling दाशा ऑका resumes आप सर्वे मित्रों ए खुब जो सारी रिते निहाइलों चै ए बदल खुब खुब आभार जे विद्यार थी जीपी एसी वन्टू लेवल नी प्रिपरेशन करवा मागता होई चाहे लाइव मां घरे बेसी और प्रिपरेशन करवा मागता होई तो अमें तमारा मोबाईल मां अवा माटे तयार स्याव जो तमे गांधी नगर मावी और ओफलाइन एकडेमी मां एसी तयारी करवा मागता होई तो अमें ओफलाइन मां आवी अनितमने भणावा माटे तयार स्याव गलियर श है यास चालो हवे मने रजा आपो जैहिंद जै भारत भारत माता की जाए आप साइब कर दो नहीं है